हेलो सभी को नमस्ते, good evening to all of you. कैसे हो? उम्मीद करता हूँ शानदार होगे। मैं sunil boora आप सभी का इस प्यारे से प्लेटफॉर्म स्टडी मंत्रा पर स्वागत करता हूँ। जो बच्चे पहली बार आए हैं उनका रिक्वे-, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें और डाउनलोड करें स्टडी मंत्रा ऐप। डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक है, जहाँ पर आप वनडे एग्जाम की बेहतरीन तैयारी कर सकते हो, जिसके लिए हम जाने जाते हैं। और जब भी क्लास ऑफ हो, जो बच्चा बाद में देखे तो रिक्वेस्ट है जो क्लास का रिव्यू ज़रूर देखे जाए, क्लास कैसी रही, कितना डाटा आपने कंज्यूम किया, आपको डाटा क्लास में याद हुआ या ना हुआ, वो सारी चीज़ें आप बता के जाओगे। बाद में क्लास देखो या पहले देखो, इतना आपसे उम्मीद करता हूँ, ठीक है ना। क्योंकि आपके लिए कंटेंट तैयार करना थोड़ा सा तो अप्रिसिएशन हमारे लिए बनता है कि लाइक एंड शेयर करते रहो, कि कमेंट करके कि सर सेशन जैसा भी रहा बता के जाओ, हमें भी अप्रिसिएशन मिलता है और खुशी भी मिलती है, ठीक है ना। तो जोड़ दो सभी बच्चों को, फिर क्लास शुरू करते हैं। और क्लास में ये कतई मत सोचना कि haryana current affairs होगी, haryana current affairs तो होगी ही होगी, साथ में नेशनल जो हमारी जीके है उसको भी मैं जोड़ता जाऊंगा। दूसरी बात, जो हरियाणा जीके का डाटा करंट का है उससे मैं स्टैटिक haryana current affairs भी डाटा जोड़ते जाऊंगा। आपको मजा आएगा पढ़ने में, इस बात से निश्चित रहे। पोखरी खेड़ी मोहित लांबा नमस्ते बेटा, निशा यादव नमस्ते। आपको पहली बार मजा आएगा कि ऐसे भी पढ़ा जाता है। जय हिंद भाई अमन, अमन, राजली, नितिन भी सब भी आज ग्रुपों में शेयर मार दो खूब धड़ाधड़ धड़ाधड़, ठीक है। मैं रीजनिंग के भी मैराथन हो जाएगी। सुनील भाकर नमस्ते भाई, नितिन विटपरा नमस्ते। आज है ना मचा दो धूम। पिंकी फोगाट गुड इवनिंग। तो पीछे बैच दिख रहे हैं, मैं जैसा मुझे बताया गया कि सर इनकी ऐड कर देना, एसएससी ग्रुप डी का ये चार सौ निन्यानवे वाला आजकल स्टडी मंत्रा का सबसे ज़्यादा बिक रहा है, ठीक है, <laughs> ये वाला तो मुझे जैसा बताया गया मैंने बता दिया, मैं मेरा काम है पढ़ाने का, ठीक है। चलो शुरू करें। महादेव नमस्ते भाई, राम राम। आज हजार लाइव पहुंचाने ये तुम्हारी जिम्मेवारी मेरी नहीं है, ठीक है। नरेंद्र सुरान गुड इवनिंग। क्योंकि मैं सिर्फ पढ़ाऊंगा, उस तरफ देखूंगा, डाटा लिखूंगा, आपके डाउट पूछूंगा, बस। बाबा मस्तनाथ की जन्मभूमि से राम राम भाई। अस्तल भोर नमस्ते भाई रोहतक वालों। नेशनल जीके भी लपेट तुम, तुम देखते जाओगे, जो बच्चा पहली बार देख रहा ना उसको लगेगा कि ये क्या हो रहा है, हमने तो बस ये पढ़ा था कि सबसे बड़ा जिला सिरसा बयालीस सौ सतहत्तर है।
आपको सिरसा के साथ जोड़ के सारा विश्व में घुमा देंगे और बताओ, ठीक है। हाँ, और जो बच्चे पहली बार आए हैं ऐप को डाउनलोड करके अपने वनडे एग्जाम की बेहतरीन तैयारी हमारे साथ करते हैं, ठीक है। करें शुरू। गुड इवनिंग भाई Sonu, love you. Recording class लगाऊंगी, डिलीट कर देना बाद में, ये जो रिकॉर्डिंग देखे ना लाइव क्लास के बाद डिलीट कर देना, ठीक है। इनको पता तो चले कि लाइव की मेहनत कितनी होती है, बाद में तो सारे नहीं देख लेंगे। विक्रम भाई लव you, मतलब वालों की तरफ से नमस्ते, रोहित नमस्ते। पीडीएफ इसकी मिलेगी ऐप टेलीग्राम पे, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहां पर हम बहुत सारे, और जिसको लगता है ना कि सर ये दस हजार क्वेश्चंस, फरीदाबाद से राम राम भाई, कितने बजे हैं? छह बज के छह मिनट हुए हैं। जब तक क्लास हो भी नोट करते जाना, दस हजार क्वेश्चन ना हो, बोलता बताता जाऊंगा, पांच हजार हो गए, छह हजार हो गए, और कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, नथिंग is important. जो सौ क्वेश्चन पेपर में आते वही इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। दुनिया में कोई चीज इंपॉर्टेंट नहीं होती, जो जीवन में आती, धर्म पत्नी बनती, वो इंपॉर्टेंट होती है। उससे पहले बहुत आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, चाहे वो लड़की के जीवन में आए, मोस्ट इंपॉर्टेंट वही होता है जो पेपर में आए, जो जीवन में आए, ठीक है। चलो अब शेयर ठोक दो फटाफट, ठीक है ना। हाँ, दो सौ तिरतालीस में चरखी दादरी से राम राम भाई। मॉक टेस्ट ऐप पे लाइव टेस्ट सीरीज में मिलेंगे, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जो बच्चे बाद में देखे उम्मीद करूंगा वो भी कमेंट करेंगे कि सेशन कैसा रहा जब क्लास ऑफ हो जाए, ठीक है। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आप पे ये रहा, नहीं मैं आराम से करवाऊंगा आज, आप नोट करते जाओगे, don't worry, ठीक है ना। आज आप नोट करोगे, इस बात से निश्चित रहिए। बताइए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 शिक्षा मंत्रालय निर्देशानुसार हम इसमें पूरी गजब की चीजें पढ़ेंगे। बताओ फटाफट। समालखा से राम राम भाई, राधे राधे, नमस्ते। राष्ट्रीय नहीं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, एनसीपी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं इसको आप? एनसीपी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो आई थी 2020 में। सर ये क्या थी? आपको याद होगा टीजीटी के स्टेट में आया था कि सर न्यू एजुकेशन पॉलिसी क्या है, और एक ऑप्शन था पांच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार। अब इस नई शिक्षा नीति का मतलब क्या होगा? इसका आंसर है क्या? इसका आंसर राइट आंसर डी, साढ़े पांच साल से कम, साढ़े पांच साल से कम इसका राइट आंसर है डी। कई बच्चे बोलेंगे सर आंसर नहीं लगाया, तो लो लगा दिया है, डी इसका राइट आंसर। आइए इसके बारे में बात करते हैं। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है वर्तमान में एट प्रेजेंट? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। समझ में आया? हरियाणा में एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? कंवरपाल गुर्जर जी हैं।
और ये जगाधरी से विधायक हैं, आपको याद होना चाहिए, जगाधरी यमुनानगर में, जहां पर उन्नीस सौ बावन में रेलवे वर्कशॉप खुला था। अब नई शिक्षा नीति और शिक्षा मंत्रालय के निर्देशानुसार स्कूलों में इस बार कितने बार, इसमें क्या होगा, कौन सी क्लास से व्यावसायिक शिक्षा प्रारंभ कर दी जाएगी। व्यावसायिक मतलब उनको स्किलिंग के आधार पर, जैसे आपने सुना होगा ना कि दसवीं के बाद आईटीआई होता है, आईटीआई है ना, आईआईटी तो अलग हो गया। व्यावसायिक का मतलब उनको दसवीं के कौन सी कक्षा के बाद यहां पर क्या हो जाएगा, स्किलिंग, व्यावसायिक शिक्षा शुरू हो जाएगी। जो हम दसवीं क्लास में करते थे कि दसवीं के बाद आईटीआई शुरू हो जाएगी, यहां पर कौन सी क्लास में ही आईटीआई शुरू हो जाएगी, फटाफट बताइए। उसको व्यावसायिक शिक्षा बोलते हैं, ठीक है ना, उसको क्या बोलते हैं, व्यावसायिक शिक्षा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार हरियाणा में व्यावसायिक शिक्षा कौन सी क्लास में शुरू हो जाएगी, फटाफट बताइए। गलत, तो राइट आंसर will भी होगा छठी क्लास में ही। कौन सी क्लास में? छठी क्लास से ही व्यावसायिक शिक्षा शुरू हो जाएगी कि छठी क्लास का आईटीआई वाला धुरंधर बन जाएगा। गलत, आठवीं नहीं अंकित, छठी क्लास से, ठीक है। तो नई शिक्षा नीति क्या बताती है? नई शिक्षा नीति ये बताती है कि सर इसमें कौन सा मार्कर अच्छा लगेगा बताना एक बार। यही सही चल रहा था ना, हाँ, ब्लैक ही ठीक चल रहा है। तो नई शिक्षा नीति 2020 क्या बताती है, इसका जो लक्ष्य रखा गया है, लक्ष्य भारत सरकार, दोनों में अंतर है बेटा। भारत सरकार के द्वारा लक्ष्य क्या रखा गया है 2030, कि 2030 तक हम इसको अपना लेंगे। और नई शिक्षा अपनीति अपनाने वाला देश का पहला राज्य बताना फटाफट, अपनाने वाला पहला राज्य फटाफट बताओ, और पहला विश्वविद्यालय बताओ जिसने इसको अपनाया है, क्योंकि दोनों क्वेश्चनों में फर्क है। ये भारत सरकार के द्वारा 2030 का लक्ष्य रखा गया, परंतु हरियाणा सरकार के द्वारा इसका लक्ष्य 2025 रखा गया है। क्या रखा गया है? हरियाणा सरकार के द्वारा इसका लक्ष्य क्या रखा गया बेटा? 2025 रखा गया है, क्योंकि हम थोड़े से एडवांस हैं, क्योंकि हम साधन संपन्न राज्य हैं। <coughs> बताओ, उत्तराखंड, नो नो गलत, राइट आंसर किसी का भी गलत नहीं है, ओ, किसी का भी ठीक नहीं है। उत्तराखंड कैसे होगा? हमारा जो पहला विश्वविद्यालय है वो है महेंद्रगढ़ वाला, महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ कहाँ? जंतपाली गांव में। इसका नाम क्या है? केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़, केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़ 2009 में स्टेबलाइज हुआ था। और इसके जो वाइस चांसलर हैं, इसके vice chancellor doctor B R Kamboj हैं। कौन है इसके VC? Doctor B R Kamboj, doctor V R Kamboj, B R Kamboj. नहीं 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 नहीं, टंकेश्वर साहब हैं, टंकेश्वर बीस टंकेश्वर, और इनको बेस्ट वीसी का अवार्ड भी मिल चुका है 2022 में, ठीक है ना, बेस्ट वीसी महेंद्रगढ़ जंतपाली। अब यहां पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात करते कि किस राज्य ने अपनाया था, तो राज्य कौन सा आएगा? राज्य नहीं बताया आपने, तमिलनाडु, सारे गलत बता रहे हैं। तो आपके लिए चैलेंज है कि आपको बताना है। ये एनालिटिक्स वाला थोड़ा सा ऊपर कर देना, मुझे दिखता रहे, ये स्क्रीन छोटी कर दो, ये एनालिटिक्स का मतलब, हाँ ये स्क्रीन थोड़ी नीचे ले आओ, बस बस ठीक है, हाँ चलो आ जाओ। अब यहां पर क्या बात आएगी, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, पूछता जाऊंगा। The right answer will be Karnataka, not be Himachal, not be Kerala, Karnataka. अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं हरियाणा में यूनिवर्सिटी कितनी है, कोई बताएगा? स्टेट यूनिवर्सिटी मैंने बोल दिया ना, हरियाणा जीके की जो बुक आपके पास हो, मर्जी हो उठा लेना और मर्जी हो डाटा मैच कर लेना, दस बुक साथ रख लेना और डाटा कॉपी में लिख लेना, फिर आपको पता लग जाएगा। मैंने पूछा हरियाणा में स्टेट यूनिवर्सिटी कितनी है, मैं ऑप्शन देता हूं ए चौबीस, ऐसे समझ लेना कि पेपर दे रहे हो, इस बात से निश्चित रहना, बाईस और सी इज द पच्चीस। स्टेट यूनिवर्सिटी, तीनों में फर्क समझना, ध्यान रखना इस बात का। अंकित मिर्जापुरिया, ये अंकित मिर्जापुरिया जैसे कोई सॉन्ग हो, कोई मतलब सॉन्ग गाने वाला हो, यो यो अंकित मिर्जापुर, सक्सेस लाइफ, नमस्ते बेटा, decent, Ram Ram. All these option are घने गलत, चौबीस तो जमा ही गलत, पच्चीस उससे भी गलत। Right answer will be state university. थोड़ा सा डिफरेंस समझो, स्टेट यूनिवर्सिटी में क्यों कह रहा हूं। यूनिवर्सिटी कितने प्रकार की होती है? मनदीप शर्मा गुड शाबाश बेटा, राइट आंसर इक्कीस। यूनिवर्सिटी के तीन टाइप होते हैं, आप फिर बोलोगे कि सर कहां फंसा दिए। हाँ, यूनिवर्सिटी के तीन टाइप होते हैं। कौन कौन से तीन टाइप? एक होती है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, एक होती है स्टेट यूनिवर्सिटी और एक होती है deemed university. State university government की होती है, उस पे किसका होता है? स्टेट गवर्नमेंट का हक होता है, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी पे सेंटर का हक होता है, और डीम्ड यूनिवर्सिटी प्राइवेट होती है। हेलो, तीन यूनिवर्सिटी होती है। तो हमारी स्टेट यूनिवर्सिटी, जैसे हमारी उन्नीस सौ छप्पन में केयूके को खोला, ये स्टेट यूनिवर्सिटी है बेटा पहली, तो इनकी संख्या इक्कीस है, और डीम्ड यूनिवर्सिटी की संख्या चौबीस है, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी की संख्या सिर्फ एक है, महेंद्रगढ़ दो हज़ार नौ जंतपाली। और डीम्ड यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी होती है। आंसर भी कैसे पूछेगा वो? वो पूछेगा कि भारत हरियाणा की पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी कौन सी है? आप लगा के आओगे उन्नीस सौ छप्पन के यू के, नहीं, के यू के गलत है, के यू के स्टेट यूनिवर्सिटी है, सरकारी यूनिवर्सिटी है। समझ में आया? आंसर इक्कीस समझ में आया? इक्कीस चौबीस एक समझ में आया नहीं आया? इक्कीस आ जाओ। अब देखो डीम्ड यूनिवर्सिटी क्या होती है। डीम्ड यूनिवर्सिटी होती है प्राइवेट यूनिवर्सिटी जिसका पैसा, जैसे पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी बताना कौन सी है, राज्य की पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी, फटाफट बताइए। अब कौन कौन सी है वो भी मैं बताऊंगा ना, टेंशन क्यों ले रहे हो? जब इतनी विश्वास करके मेरे से शेयर करते तो ऐसा मजा नहीं आएगा। हजार लाइव नहीं हुए ना, फिर फायदा क्या है? गुड इवनिंग पिंकी फोगाट, नितिन बिटफड़ा, नमस्ते बेटा। आज मुझे लगना चाहिए कि मैं स्क्रीन पर लाइट पड़ रही है, स्क्रीन पर लाइट तो इसलिए ना थोड़ा गोरा सा दिखे, क्रिस गेल की तरह काला काला ना दिखे। अब नहीं पड़ेगी ना, देखो अब नहीं पड़ती, वो तो इसलिए है। तो पहली स्टेट यूनिवर्सिटी कौन सी है? एमएमयू है, Maharishi Markandeshwar university. The right answer will be दो हज़ार नौ, Mullana, Maharishi Markand. Central university कौन सी होती बेटा? जिसको हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय। अरे केंद्रीय विश्वविद्यालय का मतलब होता है कि वो टॉप की यूनिवर्सिटी होगी, वो राज्य की यूनिवर्सिटी नहीं होगी, उसमें केंद्र सरकार पैसा लगेगा, केंद्र सरकार। अब देखो, आपने सुना होगा हाई कोर्ट, आपने सुना होगा सुप्रीम कोर्ट। हाई कोर्ट का जज पैंसठ साल, सुप्रीम कोर्ट का जज पैंसठ साल। तो इसी तरीके से स्टेट यूनिवर्सिटी का जो चांसलर होता है उसकी उम्र की भी सीमा होती है, और जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी उसकी ज्यादा है। तो हमारे जो डॉक्टर टंकेश्वर जी थे, इनकी उम्र हो चुकी थी एज ए वाइस चांसलर, इनका अब क्या होना था, रिटायरमेंट होनी थी। बट सरकार ने क्या किया, दो साल और बढ़ा दी। कहां भेज दिए? सेंट्रल यूनिवर्सिटी महेंद्रगढ़ भेज दिए। ठीक है ना, क्या कर दिया इन्होंने, सेंट्रल यूनिवर्सिटी महेंद्रगढ़ भेज दिए। वहां पर दो या तीन साल इनका और एक्सटेंड हो गया इनका कार्यकाल। समझ में आया? तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी केंद्र सरकार देखती है, हरियाणा में सिर्फ एक ही है, महेंद्रगढ़ में जंतपाली में दो हज़ार नौ, जिसको बोलेंगे स्टेट यूनिवर्सिटी, केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़ जंतपाली, जिसके वाइस चांसलर कौन है? डॉक्टर टंकेश्वर जी है, जिनको बेस्ट वाइस का चांसलर का अवार्ड भी मिल चुका है। किसी को डाउट इस क्वेश्चन में? किसी को डाउट? बारमेड नमस्ते बेटा, नमस्ते। किसी को डाउट? हरियाणा का पहला कॉलेज उन्नीस सौ छब्बीस, कौन सा कॉलेज? नेकीराम शर्मा कॉलेज। भारत का पहला कॉलेज अठारह सौ पंद्रह केरला में। भारत की पहला विश्वविद्यालय नालंदा तक्षशिला के बाद एट प्रेजेंट।
बताओ बताओ ना, किसी को कुछ पूछना इस क्वेश्चन में, नई शिक्षा नीति में। हरियाणा के पहले शिक्षा मंत्री, भारत के पहले शिक्षा मंत्री, भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे? अबुल कलाम आजाद थे। कौन थे? अबुल कलाम आजाद। शिक्षा मंत्रालय का नाम चल रहा है ना, वही अबुल कलाम आजाद तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे। अब इन्होंने पूछा हरियाणा के पहले शिक्षा मंत्री, मजा आएगा क्लास में आपको, आप यकीन करोगे। और बताओ, वन लाइनर जीके से पीछा छूट जाएगा आपका। बताओ, हरियाणा के पहले शिक्षा मंत्री, कोई बफरिंग नहीं हो रही टोटली, आज कैसे बफरिंग हो जाएगी? हरियाणा के पहले शिक्षा मंत्री बताओ फटाफट। वर्तमान में तो कंवरपाल सिंह जी हैं, ठीक है, हाँ वो भी पढ़ेंगे हम, टेंशन मत लो। चलो तो राइट आंसर आ जाएगा साढ़े पांच साल, ठीक है, बंसीलाल आंसर होगा, गुड शाबाश। बढ़े आगे, बंसीलाल राइट आंसर होगा। तो यहां से कुछ बच्चों के लिए कुछ क्वेश्चन आए थे, छह वर्ष से कम बच्चों के लिए साढ़े तीन साल। ये क्यों किया साढ़े पांच साल से कम? ये क्यों किया है कि शिक्षा मंत्रालय के कि छोटे छोटे बच्चों को स्कूल भेज देते हो दूध पीने की उम्र में, अच्छा पढ़ा लिखा हो, उसका ना मानसिक विकास हो पाता, उसका ब्रेन अच्छे से विकसित नहीं हो पाता, न्यूरॉन्स उसके एक्टिवेट नहीं होते तब तक, और स्कूल में हो जाता है हेलो पापा hello mummy good morning evening करता है, और हजारों की फीस लूट ली जाती है। साढ़े पांच साल का हट्टा कट्टा बच्चा जब स्कूल में जाएगा <coughs> तो कितने मजे से जाएगा बताइए, बचपन तो नहीं जाएगा ना उसका। चलो अगला क्वेश्चन कर लोगे। शिक्षा में से किसी को डाउट, एजुकेशन में से किसी को डाउट? जी ट्वेंटी खत्म, जी ट्वेंटी अगला कौन? ब्राजील में होगा। शिक्षा पे ध्यान होगा। केरला टॉप पर है तिरानवे पॉइंट सोलह, बिहार नीचे है तिरसठ, हरियाणा साक्षरता में पंद्रहवें नंबर पर, यूटी में बाईसवें नंबर, स्टेट और यूटी में पचहत्तर पॉइंट पांच हमारी साक्षरता दर है, भारत की चौहत्तर पॉइंट जीरो चार है। जब देश आजाद हुआ था तब देश इसकी साक्षरता चौदह प्रतिशत थी। एक नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को जब हरियाणा बना तब साक्षरता बीस प्रतिशत थी। एनी डाउट? चलो दो हज़ार नौ में बेटा ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी खुली थी सोनीपत में। अगला क्वेश्चन, गणतंत्र दिवस 2030 में हरियाणा की झांकी की थीम क्या रही थी? मैं ये नहीं उठा के ले आया पुराना कि इस गांव में ये हो गया, मस्त मस्त क्वेश्चन उठा के लेके आया हूं, विश्वास रखना। मस्त मस्त का मतलब जिस तरीके के पहले क्वेश्चन देखे जाते हैं, ठीक है ना। फलाने गांव में गोभी लगा दी, फलानी लगा दी, वो क्वेश्चन नहीं लेके आया मैं। अच्छे क्वेश्चंस जिनका महत्व भी है, बताइए। सी अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव को ये बता रहा है अंत्योदय हरियाणा। ध्यान से देख लो इस क्वेश्चन को, शायद सिटी में भी आया हो और मैंने करवाया भी है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव इज द राइट आंसर। आ जाओ, पहली बार कब मनाया गए? ठीक है, सी इसका राइट आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। गणतंत्र दिवस कौन सा बनाया गया है? चौहत्तरवां। एनी डाउट? यही पूछ लेगा दिल्ली पुलिस में कि कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? चौहत्तरवां मनाया गया है 2023 में। हरियाणा की झांकी, हरियाणा के सीएम ने कहा झंडा फहराया, राज्यपाल ने कहा झंडा फहराया। पता नहीं क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा। आ जाओ, तो पहली बार कब बनाया गया अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव? बताइए फटाफट। पहली बार अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कब बनाया गया? तो राइट आंसर कब होगा? उन्नीस सौ सतासी नहीं होगा, इसने अंतर्राष्ट्रीय पूछा है। गीता महोत्सव तो उन्नीस सौ सतासी में बनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय बनाया गया था 2019 में। अंतर्राष्ट्रीय वर्ड, अंतर्राष्ट्रीय वर्ड जोड़ने से ही खत्म हो जाता है। वो जो आप उन्नीस सौ सतासी बता रहे हो वो गीता महोत्सव है, वो लोकल शुरुआत हुई थी देवीलाल के सरकार में गीता महोत्सव, वो अलग चीज है और ये अलग चीज है। समझ में आया? तो 2023, 2023 का गीता महोत्सव कहां मनाया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया में मनाया जाएगा। कहां मनाया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया में। और 2022 का कहां था? क्योंकि पिछला भी याद रखना है, कनाडा। और पहली बार 2016 में कहां मनाया गया था? मॉरिशस में मनाया गया था। कहां मनाया गया था? मॉरिशस में मनाया गया था। एनी डाउट? 2019, ध्यान रखना इस बात का। एनी डाउट? सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहे, बेमानी मत करें। देखो अब अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव है क्या, या पिछली झांकी की थीम क्या थी? पिछली 2022 की झांकी की थीम क्या थी? फटाफट बताओ, क्योंकि बेटा हमें ना एक चीज पे डिपेंड नहीं रहना है कि 2023 नौकरी लेनी है तो सब कुछ ही याद करना पड़ेगा। ठीक है सर, साइंस मंत्रा से ग्रुप डी के क्वेश्चन आ जाएंगे। मेरी बहन मैं तो कोई गारंटी नहीं लेता और उसमें 15,000 क्वेश्चन होंगे। मैं तो आज भी 10,000 क्वेश्चन करवा के जाऊंगा और उनमें से एक की भी गारंटी नहीं लेता। और बता, मैं एजुकेटर हूं, एजुकेटर गारंटी नहीं लिया करते, वो कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। उनका काम फूड बेच, कोर्स नहीं बेचना होता। खेलों में नंबर वन, ध्यान रखना इस बात का, समझ में आया? खेलों में नंबर वन, ध्यान रखना इस बात का। एनी डाउट? तो आइए इसके बारे में बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के बारे में, हरियाणा खेल भूमि के बारे में पूरी डिटेल से चर्चा करते हैं। गीता महोत्सव क्यों मनाया? गीता महोत्सव क्या जरूरत पड़ी थी इसकी? क्यों जरूरत पड़ी थी गीता महोत्सव की?
क्या जरूरत पड़ी थी इसकी गीता महोत्सव बनाने की? क्योंकि मोदी जी जैसे अब बना रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव अपनी संस्कृति को फैलाने के लिए जरूरत पड़ी थी। जहां पर गीता वर्ड आ जाए, पड़ोस की गीता याद मत करना, इसमें हमेशा गीता का उपदेश याद करना। समझ में आया? इसमें हमेशा गीता उपदेश याद करना। और अंतर्राष्ट्रीय जहां इंटरनेशनल आ जाए कि सर इंटरनेशनल गीता उपदेश, तो 2019 करके आना है। गीता उपदेश आ जाए तो उन्नीस सौ सतासी करके आना है, ध्यान रखना इस बात का। यहाँ ये जो गीता उपदेश था, आप सभी को पता है ज्योतिसर से इसका संबंध है, और ज्योतिसर के पास ही बाण गंगा है, और बाण गंगा है तो गंगा से मुझे ध्यान आया, हरियाणा में एक गाय पैदा हुई है जिसने 24 घंटे में बहत्तर लीटर दूध दिया है, उस गाय का नाम गंगा रखा है। याद आपको? गंगा से मुझे ध्यान आया, हरियाणा में एक गाय है गंगा, जिसने 24 घंटे में साढ़े बहत्तर लीटर दूध दिया है। अब बताओ भाई, इतने रुपए का तो कोर्स भी नहीं आता आजकल, तो इतने सस्ते कोर्स आ रहे हैं, इतना लीटर दूध दे दिया इसने। गंगा गाय ने 24 लीटर पर, क्या बोला, 24 लीटर दूध दिया है, और उसका गंगा उसका नाम गलत है, यही तो पूछ रहा था। गंगा एक गाय बनाई गई है जो क्लोन करके तैयार की गई है, किसके द्वारा? एनडीआरआई के द्वारा। समझ में आया? उस गाय का नाम कुछ और है, मजे लेते रहो, पढ़ते रहो, ठीक है। पीडीएफ नहीं मिलेगी। उस गाय का नाम है रानी। आए आगे बताते हैं। गंगा का क्लोन तैयार किया गया, बताऊंगा, टेंशन मत लो। 2000 सारी हरियाणा। तो ज्योतिसर है, यहां पर बाणगंगा है, यहां पर गीता का उपदेश किसने दिया? कृष्ण ने दिया सर। किसको दिया सर? चार सौ निन्यानवे रुपए में अर्जुन को दिया सर। तो अर्जुन बोले तो सर 45 मिनट में सिर्फ दुनिया का महान उपदेश यहां पर, यहां पर श्री कृष्ण को क्या बोला गया? हे केशव। केशव क्यों बोलते थे इसको बताना, हे केशव। तो उसकी जो नंबरिंग पूछे तो पिचासी बार करके आना है, कभी कभी आ जाए। तो अर्जुन को क्या बोला? हे पार्थ, क्योंकि इसकी माता को प्रथा बोलता था ना, तो इसको बोला गया अड़तीस बार। तो ये कहां दिया गया गीता का उपदेश बेटा? बरगद के वृक्ष के नीचे दिया गया। और इस बरगद के वृक्ष को क्या कर दिया है? हमारी राजकीय संपदा घोषित कर दिया है गीता के उपदेश को। समझ में सिर्फ पैंतालीस मिनट में बता दिया कि बेटा कोई गारंटी नहीं होती, पढ़ लो। टीजीटी मैथ का यहां मिलेगा नीचे। एनडीआरआई की फुल फॉर्म होती है national dairy research institutes. National dairy research institute 1923 में खोला गया था बेंगलोर में। This NDRI known as imperial college of animal husbandry. After then 1935 एंड 1955 से ट्रांसफर्ड करनाल। पूरी डिटेल भी बताऊंगा एनडीआरआई के बारे में, क्वेश्चन जब आएगा, निश्चित रहना कंटेंट के बारे में, ठीक है। चलो फिर आया गीता पुस्तकालय। तो गीता पुस्तकालय हरियाणा में कहां पर है बताना फटाफट। गीता पुस्तकालय हरियाणा में कहां पर है? जो नया बच्चा है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको मजा ना आए आपकी जर्नी में बहुत मदद करेंगे। गीता पुस्तकालय हरियाणा में कहां पर फटाफट बताओ। गीता के सभी श्लोक हरियाणा के किस मंदिर पर, मैं स्टैटिक जीके भी खूब करवाऊंगा आपको, टेंशन मत लो, साथ साथ याद हो जाए। गीता के सभी श्लोक हरियाणा के किस मंदिर पर अंकित हैं? सभी श्लोक किस मंदिर पर हैं? तो गीता के बारे में कुछ भी आए तो एक साथ ही लपेट दो, हिसाब करना है साथ साथ क्वेश्चन का, जो आए थप्पड़ मारो। कहने का मतलब कि कोई दुश्मन हो ना, ले भाई अपना हिसाब कर आ, आगे से और। अब गीता दिख गया, गीता का हिसाब कर लो कि सारे श्लोक कहाँ है? बिरला मंदिर में है सर, बिरला मंदिर सर ये हरियाणा का सबसे बड़ा मंदिर है, 1955 में बनाया गया था जुगल किशोर बिरला के द्वारा। एनी डाउट? हरियाणा का सबसे बड़ा मंदिर बिरला मंदिर। गीता पुस्तकालय सर 1921 में बनाया गया कुरुक्षेत्रा में सर। किसके द्वारा बनाया गया सर? एमपी में कोई रियासत थी रीवा, वो उनके राजा के, रीवा के राजा द्वारा इसको बनाया गया था सर। एनी डाउट गीता के बारे में? शेयर करके आओ दस दस ग्रुप में, यही गुरु दक्षिणा होगी। हजार लाइक पहुंचाओ आज, ऐसी नहीं है, हजार लाइक हो गए तो फिर देखना भिवानी में मिल जाएंगे मॉक टेस्ट, कहीं से ले लो बेटा, ऐप से डाउनलोड कर लो। एनी डाउट? चले आगे बढ़े। तो ये ध्यान रखना, गणतंत्र दिवस की झांकी क्या थी? अंतरराष्ट्रीय गीता महोत्सव 2022 की थी खेलों में नंबर 1। इस क्वेश्चन को भूलना मत, समझ में आया? और गणतंत्र दिवस 2022-23 पर किस राज्य की झांकी प्रथम स्थान पर आई थी? बताओ फटाफट। मैंने क्वेश्चन पूछा कि गणतंत्र दिवस 2023 पर भारत के किस राज्य की झांकी प्रथम आई थी? राज्य पूछा मैंने, यूपी की आई थी बेटा, ध्यान रखना इस बात का। फिर आएगा उन्नीस सौ बावन नहीं आएगा बिरला मंदिर, मान लिया करो, पता नहीं बहस क्यों करते हो आप, मुझे नहीं आता मैं मना कर देता हूं, मैं ये नहीं कहता मैं बेस्ट हूं, मैं तो गुड भी नहीं हूं अभी तक, मैं बेस्ट बनने की दौड़ में जिंदगी गुजारना चाहता हूं। बिरला मंदिर 1955 है, जुगल किशोर बिरला, लाल बलुआ पत्थरों से बना है, ये लाल भी आ जाएगा, लाल किले पीले बथुआ जो भी आए, लाल बलुआ पत्थरों से बना है। एचएससी 1955 मानते, उन्नीस सौ बावन नहीं मानती, वरना मुझे रहता मैं लिखवा देता, मेरा क्या जाता। कर लोगे? चलो आप बताएं, मानते नहीं हो, नहीं ना मानते, आजो चलो बड़े आगे। भाई तू कहाँ जाएगा? आज तो पीपीटी सही है, बफरिंग भी नहीं हो रही। आ जाओ मेरी प्यारी हरियाणा प्लीज, आ गई है, बताओ फटाफट।
अरे परचेज नहीं करनी पैंतीस सौ क्वेश्चन, हम बेच हर चीज बेच थोड़े बेचते हैं, टेलीग्राम में डाल देंगे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, और इससे पहले भी डाल चुके हैं। 2022 में यूपी की और 2023 में यूके उत्तराखंड की, दोनों याद रखना आपको। अब आ जाओ हरियाणा पुलिस, बहुत तुमका सपना होगा हरियाणा पुलिस के बारे में, बहुत चीजें आप जानना चाहते होगे, है ना। चौदह पक्का। क्या फर्क है राष्ट्रपति पदक में और पुलिस पदक में? मानस खंड, हाँ हाँ, 2023 उत्तराखंड यूके और 2022 यूपी। सर मैं स्ट्रेस में रहूं, दवाओं में क्यों, मैं फिर डॉक्टर जुनेजा हूं कविता। अरे जी मैं स्ट्रेस रह, मैं दवाई खाऊं, मैं खुद खा लूं कई बार, पर डॉक्टर जुनेजा हूं कई, टीचर हूं, पढ़ाना मेरा काम है। चलो जी मैं स्ट्रेस में रहूं, दवाई बेबे दिखाया ले अच्छा डॉक्टर था, ये कोई क्वेश्चन है? तब मेरे तो मजे आवे इन चीजों में। टीम बता दी हरियाणा की अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। चलो जी मेरा स्ट्रेस रहा है, ग्रुप डी का नहीं पैटा स्ट्रेस के देखिए तो के, के जाओगा। मेडिटेशन कर, योगा कर, ग्रुप डी का बैच खरीद, आधा मेडिटेशन तो वहीं ठीक कर देंगे हम, हंसा हंसा के। है मेरी बहन आ जाओ, देखो हरियाणा पुलिस आ जाओ, कब बनी बताई, कोई बताएगा? राइट आंसर फोर्टीन। इसको देता है? राष्ट्रपति और पुलिस पदक से सम्मानित किए गए चौदह पुलिस वाले। आ जाओ, हरियाणा पुलिस कब बनी? एचपी बोलते हैं इसको, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। समझ में आया? लोगों क्या हमारा सेवा सुरक्षा सहयोग, सेवा भी करती है, फिर सहयोग भी करती है और फिर आपकी सुरक्षा भी करती है। समझ में आया? पहली रेंज हरियाणा की, जैसे पहली पुलिस रेंज, ये क्वेश्चन पहली पुलिस रेंज खरीदनी पड़ेगी फिर आपको बुक खाम खा। एक पहली कौन सी थी? हिसार थी। समझ में आया? तो जो पुलिस का, हरियाणा पुलिस या किसी भी स्टेट पुलिस का जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है, सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी, बताना कौन सा होता है? सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी किसी भी राज्य की स्टेट पुलिस का, बताओ फटाफट क्या नाम होता है उसका? राज्य के सबसे बड़े पुलिस अधिकारी का नाम क्या होता है? The right answer भी DGP, director general of police. आप पूछोगे सर नए डीजीपी बने हैं, ध्यान रखना इस बात का, नए डीजीपी हरियाणा सरकार शत्रुजीत कपूर जी बने हैं भाई। कौन बने हैं? शत्रुजीत कपूर, ध्यान रखना इस बात का। नए डीजीपी पीके अग्रवाल का, पीके प्रशांत किशोर अग्रवाल जी का रिटायरमेंट हो चुका है, मतलब वो अब उनकी जगह कौन आगे हैं? शत्रुजीत कपूर जी आगे। नोट कर लेना ये बात, ये पुराना डाटा ही याद रखो। शत्रुजीत कपूर नए डीजीपी आगे हैं।
कर लोगे? अब आ जाओ सर ये डीजी हरियाणा पुलिस के बारे में सर, सेवा सुरक्षा सहयोग। एक बात बताओ, हरियाणा पुलिस को नया लोगो कब मिला? नया लोगो कब मिला बताओ फटाफट क्वेश्चन, तब तक मैं और कुछ लिख देता हूं। हरियाणा पुलिस को नया लोगो कब मिला? इसके हमें हरियाणा पुलिस में बनते गए लगभग हमारे यहाँ अगर पुलिस रेंज पूछे कितनी है तो आपको पता होना चाहिए कि सर पुलिस रेंज यहाँ पर पांच है। यहाँ का आप पे पूछे पुलिस कमिश्नरी कितनी हरियाणा पुलिस में, तो आंसर होना चाहिए फोर। फोर्थ कमिश्नरी कौन सी खुली है सर? सोनीपत को बनाया गया है। फिर क्वेश्चन पूछेगा सोनीपत को नई कमिश्नरी कब बनाया गया, तो राइट आंसर 25 दिसंबर 2022 करके आना है। 25 दिसंबर 2022 नई पुलिस कमिश्नरी बनी है। तो हरियाणा पुलिस का नया लोगो कब मिला है? 14 फरवरी 2022 को मधुबन में। किसने दिया? देश के गृह मंत्री, वर्तमान जो हमारे होम मिनिस्टर है अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह ने इनको नया लोगो दिया था। नया नया लोगों में क्या है? नया लोगों में गीता का उपदेश है, ध्यान रखना। इसका है गीता का श्लोक है कोई, इत्राम भोक्रम गारंटियम बच्चम, कुछ ऐसा गीता का कोई श्लोक है, समझ में आया? हाँ। हरियाणा पुलिस एक्ट आया था बेटा 2007 में, हरियाणा पुलिस एक्ट 2007। चलो कर लोगे, आगे बढ़ते हैं। तो ये जो बात है पुलिस रेंज, पुलिस कमिश्नरी, दुर्गा शक्ति, दुर्गा ये डायल 112, ये सारी किससे बिलोंग करती हैं? पुलिस से बिलोंग करती हैं। समझ में आया? और हरियाणा पुलिस की बावन सौ भर्तियां और दो सौ ढाई सौ सब इंस्पेक्टर तैयार है। ठीक है, अपनी तैयारी रखो, उम्मीद करें कि आप भगवान आपकी सुन ले। ठीक है, पुलिस के लिए सीटी जो होना जरूरी है, जिस तरीके से कोथड़ी में पतासे जरूरी है, इसी तरीके से हरियाणा में अब नौकरी लेने के लिए सी और डी ग्रेड के लिए सीटी जरूरी है। कोथड़ी बिना पतासे अधूरी है और हरियाणा में बिना सीटी अधूरी है। समझ गया कोथली और पतासों का संबंध? तो पहले ही ये बात मैं एक दो साल से बोल रहा था कि सीटी पास कर लो, नहीं मानी भाई। डिस्काउंट हम इतनी बेहतरीन फैकल्टी, हमारी पूरी टीम इतने सस्ते में प्रोवाइड हो रहे हैं। ये हरियाणा जी के आप स्टडी आईक्यू पे जाओगे भाई sunil boora sir, बयालीस सौ अड़तालीस सौ रुपए की मिलती है। तो मैं यहाँ सस्ती, इतने सस्ते में दे रहे राहुल, आप नहीं मानोगे। चलो आ जाओ। तो पुलिस के बारे में देखते हैं कि हरियाणा पुलिस, बता दूं पूरी डिटेल से कि जो क्वेश्चन बन सकते हो हरियाणा पुलिस के बारे में कि पुलिस थाने कितने हैं। एक बात पूछा था परसों सीएम साहब ने एक आईपीएस ऑफिसर को डांटा था, याद है आपको? याद है किस लिए डांटा था? याद है? एक हांसी एसपी को उसने क्या पूछा था, एक क्वेश्चन पूछा था जो मुझे ध्यान आया। उसने पूछा कि बिजली पानी, बिजली पानी थाने, जैसे हरियाणा में बिजली पानी थाने कितने हैं?
ये अब एक बात बताओ, जो आईपीएस ऑफिसर उसको क्या मतलब, उस, इसको क्या पता भाई, वो जिले का एसपी है, वो उसके अंडर नहीं आता। बट आईपीएस सर पता नहीं क्यों घबरा गए, कना मना कर देते कि सर हमारी नहीं आता। माही चौहान कहाँ डाटा, माही मेरे बाबू ने खाना खाया, इन चीजों से फुर्सत मिले तब तो पता चले कि सी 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 एम साहब जनसंवाद कर रहे हैं हिसार डिस्ट्रिक्ट में। तो हरियाणा में बिजली पुलिस थाने बेटा आठ हैं, ठीक है मेरी बहन माही। और पुलिस थाने टोटल कितने थे? दो सौ नवासी थे पुराना डाटा में, चौंतीस महिला पुलिस थाने थे, ठीक है ना। महिला थाना आपको पता ही होगा कि सर उनतीस अगस्त दो हज़ार पंद्रह को सर खोला गया था मानसा, उसमें से सर है ना पंचकुला से शुरुआत की गई थी सर, फिर गुलाबी थाने आए सर, फिर दुर्गा शक्ति आई, फिर बारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को सर डायल एक सौ बारह आया, इमरजेंसी ई आर बी आई सर, प्रत्येक थाने को दो दो दी गई सर, छह सौ चालीस टोटल ई आर बी दी गई सर। मनोहर लाल पंचकुला, मनोहर लाल सीएम साहब ने उनका उद्घाटन किया। मजा आएगा, कंटेंट लिखते जाओ, दस हजार क्वेश्चन हो जाए तब बता देना, ठीक है। और ईआरबी में हमने जो रैंक हासिल की है वो है सेकंड पूरे भारत में। ये डेली क्लास होती है, मनीष पुनिया ऐप डाउनलोड कर यार, कमाल करते हो। हरियाणा पुलिस में एक तरफे सिलेक्शन दे रखे हमने, ठीक है मेरी बहन, मेरा कोई बाबू नहीं तो अच्छी बात है, इसलिए तो धमकाता हूं तुम्हें, वरना चिपनी चुकड़ी चुकड़ी बात मुझे भी आती है। सोनिया लिखते जाना और क्वेश्चन बताना, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हुए। चलो आगे बढ़े, चलो कुछ पूछना है हरियाणा पुलिस के बारे में? हाँ, बटालियन पूछ सकता है, हरियाणा पुलिस में बटालियन कितनी होती है? हरियाणा पुलिस में बटालियन कितनी है बताना। तो बटालियन पूछे तो छह करके आने। अब पहले पांच थी, छठी कौन सी बनी है? गुड़गांव में बनी है। और गुड़गांव में कौन सी बनी है? दुर्गा। और ये दुर्गा हरियाणा की पहली महिला बटालियन है। क्या ये हरियाणा की पहली महिला बटालियन है? जो मेरी राइटिंग पे सवाल उठाते हैं ना उनको देख लो, जानबूझ के लिखता हूं, देख ले ले। हरियाणा की पहली महिला बटालियन दुर्गा कहां स्थापित की है ये? तो हमारी जो दो चार पांच दो, दो बटालियन नंबर दो, बटालियन नंबर चार और बटालियन नंबर पांच हमारी कहां है? करनाल मधुबन में। बटालियन नंबर तीन हमारी हिसार में और बटालियन नंबर एक हमारी अंबाला में और बटालियन नंबर सिक्स का है गुरुग्राम में। ध्यान रखना इस बात, ये क्वेश्चन पूछे जाएगा। सर जी कितने लिखे जाएंगे, आप एक सेकंड में बोल जाते हो। चलो आराम से, कितने बच्चे चाहते हैं कि मैं आराम से लिखवाऊं?
ऐसे नहीं सर मैं ग्रेजुएशन ईयर में हूं, ये बाद में। प्रभात बोल रहा है सर हरियाणा में सैनिक स्कूल कितने? बेटा तीन हैं, कुंजपुरा करनाल, रेवाड़ी, झज्जर। चौथे वाला प्रस्तावित है बेटा पंचकुला में। और पूरे भारत में 26 है और 26 में से तीन हम लेके बैठे। और बता बेटा, पूछता रहो, टेंशन मत लो। कुंजपुरा उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। और बताओ, एनी डाउट? चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। हरियाणा के बख्शीराम, या चुका क्वेश्चन आपका, सिटी में भी आया होगा, बख्शीराम को किस क्षेत्र में मिला है पद्मश्री। देखो तब तक बताते जाओ, मैं जाऊंगा। भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार है वो भारत रत्न है, नागरिक सम्मान। उससे नीचे आता है बेटा, कई बार पूछ ले, कई बच्चे नए हो ना पता हो, पद्म विभूषण है उससे नीचे सम्मान में, उससे नीचे होता है पद्म भूषण, ठीक है, और उससे नीचे होता है पद्मश्री। ये इनकी सीरीज बनी होती है और ये सारे के सारे बेटा उन्नीस सौ चौवन में इसकी शुरुआत हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में। तो बख्शीराम को किस क्षेत्र में 2023? पहली बात तो क्वेश्चन पूछेगा कि 2023 में हरियाणा के कितने आदमियों को पद्मश्री से नवाजा गया है, बताओ फटाफट। हरियाणा के कितने या कितने हरियाणवियों को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया? क्वेश्चन नंबर एक। फिर पूछेगा कि वो जो है वो कौन है, कौन है तो कौन से फील्ड से है, बताओ बताओ। तो कितनों को मिला? दो को मिला, एक डॉक्टर सुकामाचार्य और एक सामने हमारे डॉक्टर बख्शीराम जी है। तो इनको किस किस फील्ड में मिला है? तो इनको साहित्य, सिनेमा, कला, इनको मिला है साइंस एंड इंजीनियरिंग में। ये एच यूनिवर्सिटी में साइंस में भी रहे हैं बख्शीराम जी, ठीक है। इन्होंने एक साइंटिस्ट के रूप में काम किया है और इन साइंस एंड इंजीनियरिंग, इसका राइट आंसर होगा बी। Any doubt? Sukamacharya Rohtak से है लेकिन उनका जन्म झज्जर से है, ठीक है, वो बताऊंगा मैं डिटेल से, पहले ये करते जाओ। चलो आ जाओ। देखो 2023 पद्मश्री, ये जो पीछे गया, कहां गया वो? वो तो गया। तो हरियाणा, क्या किसी हरियाणवी को आज तक भारत रत्न मिला है? बेटा डिस्काउंट रिकॉर्डेड बैच ले लो चार सौ निन्यानवे, अगर पैसे की दिक्कत है तो चार सौ निन्यानवे ले लो। मैंने पूछा क्या किसी हरियाणवी को आज तक भारत रत्न दिया गया है? बताओ फटाफट। एकमात्र भारत रत्न प्राप्त करता कौन है? या अब तक कितने लोगों को भारत रत्न मिल चुका है? तो कौन है? अरुणा असफ अली।
वो डैनी नहीं होता, अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली, अरुणा आसफ अली कब मिला? उन्नीस सौ सतानवे में। कहाँ है? पंचकुला की है। कहाँ की है? पंचकुला की, ध्यान रखना, समझ में आया? हाँ, वो अरुणा आसफ अली है, वो नहीं है डैनी वाले नहीं है, अशरफ अली, अशरफ अली, अशरफ अली, वो नहीं है, पंचकुला की है, ध्यान रखना इस बात का। सिर्फ एक इसको ये मिला था। अब ये कौन है? भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को ग्वालियर टैंक जो मुंबई से महिलाओं का नेतृत्व कर रही थी अरुणा आसफ अली, ध्यान रखना इस बात का। एनी डाउट? हाँ, इनका पंचकुला का, का में जन्म होता है 1908 में। आ जाओ, अब देखो हरियाणा सरकार 2023 में बहुत सारे अवार्ड देती है, हर साल देती है, जिनमें से भारत रत्न तो किसी को मिलता नहीं है। तो 2023 में हरियाणा को क्या-क्या अवार्ड मिले उनके बारे में आपको मैं पूरी डिटेल से अभी बताऊंगा, ठीक है। सबसे बड़ा जो खेल पुरस्कार है वो ध्यानचंद है। किसको मिला होगा ध्यानचंद अवार्ड? 2021 में इसका नाम बदला था, इससे पहले राजीव गांधी थे। इसके बाद सर द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिला है हरियाणा के किसी को। सर इससे पहले सर अर्जुन पुरस्कार भी हर किसी को मिलता है पूरे भारत में, उनमें से हरियाणा को कितना मिला है? पद्मश्री भी दिया जाता है सर। ये सारे अवार्ड भारत सरकार राष्ट्रपति के हाथों दिए जाते हैं। Any doubt you can ask. समझ में आया कि सर ध्यानचंद अवार्ड हरियाणा के कितने को मिला? तो ये इसका आंसर आएगा बेटा 4। द्रोणाचार्य किसने को मिला? सिर्फ एक को मिला। अर्जुन अवार्ड कितनों को मिला? 5 को मिला। और पद्मश्री कितनों को मिला? 2 को मिला। एनी डाउट? ले लो बेटा, बैच में 499 में आता क्या पहले बताओ, 1499 में भी कुछ नहीं आता, बताओ आता क्या आजकल? एजुकेशन इतनी सस्ती तो 20-30 हजार 10 हजार रुपए की कोचिंग हो, 5-10 देने हो तो फिर तो सोचे भी आदमी। बताओ रिमूव किसको कर दिया बताओ? ये 4 नाम याद होंगे, 4 याद होना चाहिए। 4152 में ध्यानचंद अवार्ड 2021 में इसका नाम बदला है, इसका नाम था राजीव गांधी 1991 विश्वनाथ आनंद को मिला था। इसमें 25 लाख रुपए की राशि और प्रशंसा पत्र दिया जाता है। पहला हरियाणवी 2009 में कौन था? विजेंद्र सिंह, जिसको यह दिया गया था। विजेंद्र सिंह वही है जो 1985 में भिवानी के कालूवास में जन्म होता है और 2008 के बीजिंग ओलंपिक में क्या लेके आता है? बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल लेके आता है। समझ में आया? भारत का पहला प्रोफेशनल बॉक्सर विजेंद्र सिंह। फिर भारत की पहली महिला कौन सी थी? 2010 साइना नेहवाल को मिलता है। किसको मिलता है? साइना नेहवाल, हरियाणा की। 2009 और 10 इकट्ठा मिलता है। फिर अब तक कितने हरियाणवियों को ध्यानचंद अवार्ड से नवाजा गया है बताओ, ये क्वेश्चन बताओ, अब तक कितने हरियाणवी खिलाड़ियों को ध्यानचंद अवार्ड से नवाजा गया है बताओ, बताओ क्वेश्चन बताओ फटाफट।
राजीव गांधी बोलते थे, लेकिन अगस्त 2021 में नाम इसका हमने ध्यानचंद अवार्ड कर दिया। आपको पता होगा ध्यानचंद हॉकी के जादूगर हुआ करते थे और उसी की याद में हम खेल दिवस मनाते हैं। और खेल दिवस कब का मनाया जाता है फटाफट बताओ। द्रोणाचार्य अवार्ड किसको मिला बताऊंगा, द्रोणाचार्य अवार्ड भी बताऊंगा। राज सिंह छिकारा को मिला है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पिचासी में की थी। इसकी पंद्रह लाख रुपए की राशि दी जाती है और ये मिला राज सिंह छिकारा को। और राज सिंह छिकारा सिटी मेंस में आ चुका है। अभी सिटी मेंस हुआ था ना, तो उसमें राज सिंह छिकारा सी ऑप्शन में था, चेक कर सकते हो, है ना। राज सिंह छिकारा उनतीस अगस्त को हमारा खेल दिवस मनाया जाता है। आइए तो हमारे जो ध्यान एक एक बता दूं सारे, आ जाओ। तो ये जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है बेटा, या you can say Dhyanchand award, ये अब तक तेरह खिलाड़ियों को मिल चुका है। कितने खिलाड़ियों को? हरियाणा के तेरह खिलाड़ियों को। आपने भारत रत्न नहीं बताया कितने भारतीयों को मिल चुका है अब तक, ये नहीं बताया कि भारत रत्न कितने लोगों को मिल चुका है। ओरिजिन बाद में कमेंट करना मेरे भाई, पढ़ाई से रिलेटेड कमेंट करो। हाथ जोड़ता हूं, मैं बहुत प्रिपेयर करके आता हूं क्लास को, बीच में सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड कमेंट करो। आंसर ना दूं तब बोलो, मैं बोल दूंगा कि मुझे नहीं आता। सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड कमेंट करो, सिर्फ पढ़ाई से, हाथ जोड़ता हूं प्लीज। अट्ठावन गलत है। तो तेरह खिलाड़ी हो चुके हैं, जिनमें से चार को कब मिला है? दो हज़ार बाईस वाला मिला है। समझ में आया? दो हज़ार बाईस में बारह भारतीयों को मिला था। उन बारह भारतीयों में से ये बहुत बड़े गर्व की बात है कि इतना बड़ा देश में से चार, बारह में से चार हरियाणा के हैं। समझ में आया? ये बहुत बड़े प्राउड की बात है कि चार हमारे खिलाड़ी हैं और वो चार हमारे सुपरस्टार कौन है? First of all Neeraj Chopra. Award goes to Neeraj Chopra. चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ सतानवे हमारे प्यारे से पानीपत, जिसका गठन दो बार होता है, खंडरा गांव में होता है। सर अब इसके बारे में डिटेल से बताओ। ये वही नीरज चोपड़ा है जिसने ओलंपिक के बत्तीसवें संस्करण में, सर बत्तीसवां कहां हुआ था? जापान टोक्यो में। कहां पर? जापान टोक्यो में। वहां पर क्या फेंका? भाला फेंका। कौन सा खेल है इसका? भाला फेंका। भाला फेंका तो कितना फेंका? सतासी पॉइंट अट्ठावन मीटर। तो कौन सा मेडल जीता? गोल्ड जीता। Any doubt? तो सात अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया जाता है। ठीक है। नीरज चोपड़ा क्या बोला? सर मैंने भाला फेंक दिया सात अगस्त को, और सात अगस्त को भाला फेंक दिया तो राइटिंग से कुछ नहीं होता भाई, राइटिंग तो किताबों में एक से एक है। विपिन, अगर राइटिंग कंटेंट है तो राइटिंग तो किताब में उससे भी मेरे से भी बेहतर लिखी गई है, तुम ना इन चीजों में उलझा करो।
विकास दिव्यकृति सर की मेरे से भी गंदी है राइटिंग, आवा जोधा सर की मेरे से भी गंदी है, खान सर की मेरे से मिलती जुलती है राइटिंग। तो किताबों में इससे भी साफ साफ लिखा है, पूरा प्रिंटेड। आ जाओ अब दोहा में नीरज चोपड़ा ने एक और कमाल किया, दोहा डायमंड लीग में गोल्ड जीता। कितने में दू, कितनी दूर फेंका भाई? तो इन चीजों में ना उलझा करो। राइटिंग वाइटिंग, राइटिंग होती है जब ऐसे लिखना हो। दोहा डायमंड लीग में गोल्ड जीता, कितनी दूर फेंका, कितनी दूर फेंका बताइयो? दोहा डायमंड लीग में यहां नीरज चोपड़ा वर्ल्ड के नंबर वन भाला फेंक वो हो गए, भाला नंबर वन खिलाड़ी नीरज चोपड़ा। कितने फेंका? मैं तो लिख के लेके आया हूं क्योंकि मुझे तो कंटेंट देना है। अट्ठासी पॉइंट अट्ठासी पॉइंट सड़सठ दोहा डायमंड लीग में कितना? अट्ठासी पॉइंट सड़सठ मीटर दूर भाला फेंका मेरे भाई ने, अपने भाई ने नीरज चोपड़ा ने। अट्ठासी पॉइंट सड़सठ, हेलो सतासी अगला है, ये अट्ठासी पॉइंट सड़सठ है, एक सौ पैंतालीस पॉइंट के साथ टॉप पर है, ध्यान रखना नीरज चोपड़ा। ऐसे ही थोड़ा छोरा कैरियर बनाओ यार, बाद में कुछ भी करना। नीरज चोपड़ा अपने कैरियर पे फोकस कर रहा है। कितने साल का हुआ मात्र? बीस साल का तो ही हुआ, सात छब्बीस साल का। अब इतना कमा लिया, इतना कमा लेगा, पहले कैरियर पे फोकस क्या करो, ऐसे महान लोगों से सीखा करो, ठीक है ना। चलो आओ और नीरज चोपड़ा के बारे में। नीरज चोपड़ा के नाम पर स्टेडियम भी बना है, कहां पर बना है? पुणे में, महाराष्ट्र पुणे में बनाया गया है। नीरज चोपड़ा को किस देश ने अपना पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? नीरज चोपड़ा ने, नीरज चोपड़ा को किस देश ने अपना पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, बताओ ना। और ये इतिहास में पहली बार हो रहा है कि कोई देश किसी विदेशी को ब्रांड एम्बेसडर बना रहा है। किस देश ने पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? क्योंकि वो घूमने गया था, वहां पसंद आ गया स्विट्जरलैंड। कौन से देश ने? स्विट्जरलैंड। और यही वही स्विट्जरलैंड है जिसकी दोहरी नागरिकता यूएसए की तरह है। कई बार दोहरी नागरिकता वाले देश पूछ लेता है, स्विट्जरलैंड और यूएसए। समझ में आया? तो पर्यटन दिवस हरियाणा में कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा पर्यटन विभाग बना, ठीक है। लेकिन पर्यटन दिवस कब मनाया गया? एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर। तो एक है ना, एक सितंबर को हरियाणा पर्यटन दिवस मनाया जाता है, हरियाणा पर्यटन दिवस।
एक सितंबर को। ये आया था क्वेश्चन किसी सिटी में, लिख लो, एक सितंबर हरियाणा पर्यटन दिवस। एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को हरियाणा पर्यटन दिवस बनाया गया। वो हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पर्यटन विभाग बनाया गया था। तो फिर इन्होंने बोला कि आ जाओ, कम हॉलीडे विद अस लोगो, what is your गोगो, हमें समझ में नहीं आया। चलो सेशन को लाइक एंड हजार लाइक होने चाहिए यार, ऐसे मत क्या करो। चलो सही चल रही क्लास। चलो तो वो चार नामों में कौन कौन हम भूल गए। चार लोगों को क्या मिला? ध्यानचंद अवार्ड मिला था, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। ध्यानचंद अवार्ड सर चार कौन कौन से? सर नीरज चोपड़ा हो चुका है, ठीक है, नीरज भाई हो गया। दूसरा रवि दहिया, रवि दहिया को मिला है, ध्यान रखना इस बात को। रवि दहिया कौन? सोनीपत से है सर, सोनीपत। जन्म कब सर? बाईस बारह दिसंबर उन्नीस सौ सतानवे सर। सोनीपत के कौन से गांव? नाहरी गांव से सर, नहरी गांव से सर रवि दहिया। ओलंपिक में सर, इसी ओलंपिक में कौन सा मेडल लेके आए? सत्तावन किलो कैटेगरी में, कौन से खेल में? कुश्ती में। ये बात पूछता है मेरे भाई, वो ये कैटेगरी पूछता है, ओलंपिक पूछता है, तो कौन सा लेके आया? सिल्वर मेडल लेके आया। समझ में आया? और सुशील कुमार के बाद ये दूसरा आदमी है, तो ट्रेनिंग का मजा आ रहा है, प्रमोद चौहान। प्रमोद सीपीओ में सब इंस्पेक्टर लग के मिठाई का डब्बा नहीं देके गया और ट्रेनिंग करने गया। बेटा सीमा हैदर जैसी पत्नी आएगी, याद रखना। गुलजारी लाल नंदा का हमारा जन्म नहीं है बेटा, गुलजारी लाल नंदा का हमारा जन्म नहीं है। गुलजारी लाल नंदा के तीन क्वेश्चन है हरियाणा में। गुलजारी लाल नंदा ने कुरुक्षेत्र को धर्मनगरी के रूप में स्थापित किया, वो दो बार कैथल से सांसद रहे। गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय दो हज़ार पाँच कुरुक्षेत्र, इससे बाहर कुछ नहीं, ठीक है। हाँ, दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री रहे, वो अलग बात है, हरियाणा में इससे बाहर कुछ नहीं। और बताओ, तो हो गया रवि दहिया। अब तीसरे वाला कौन था? सुमित आंतिल था। कौन था? सुमित आंतिल। ये गोल्ड जीत के लाया था पैरा ओलंपिक में, अब की बार गोल्ड पैरा में, पैरा ओलंपिक में, किसमें? भाला फेंक में। समझ में आया? ये भी सोनीपत से है। कहां से है? सोनीपत से है, ध्यान रखना इस बात का। चौथे वाला कौन है? मनीष नरवाल। ये मनीष नरवाल कहां का है? मनीष नरवाल ये झज्जर का है ना या फरीदाबाद का है? कौन से का है? शूटिंग का है। देख रहा हूं एक बार, सुमित आंतिल सोनीपत से बेटा।
सुमित सोनीपत, मनीष नरवाल झज्जर बेटा। तो ये कौन सा है सर? आपके प्रति प्यार है सर। अच्छा, किसी को ये बोलते रहो आपके प्रति प्यार है सर, मिठाई मिठाई खिलाओ ना, दूसरे ऐड करते जाए, सिलेक्शन दे स्टडी मंत्रा, कोई दूसरा ऐड करता रहे, कमाल करते हो। हम्म, एक भैंस थी और भैंस का दूध पड़ोसी लेके जावा करदा, तो यू भैंस वाला ने बोला पड़ोसी था, अरे दो महीने हो गए पीछे दे दे, मतलब मैंने तो दूध का क्रेडिट भैंस ने जावा, तारा मैं क्या करूंगा, तो भैंस ने दूंगा पीछे। हमारा अगला नो बना रही आजकल। अनफेवरेबल आए, हमने तो करवा रखे हैं, बताओ कौन सा, बताओ कौन सा है, कौन सा, बताओ कौन सा पीजीटी में कौन सा क्वेश्चन आया है, कर लोगे? तो ये हो गए चार। अब अर्जुन अवार्ड पांच को, ये पांच नाम याद रखना। अर्जुन अवार्ड मैं नहीं बताऊंगा। अर्जुन अवार्ड 1961, प्रशंसा पत्र 15 लाख रुपए चेक दिया जाता है, मोदी जी ही देते हैं 15 लाख रुपए। आप बोलते हो नहीं देते, 15 लाख रुपए मोदी जी नहीं दे रहे, तो 15 लाख अर्जुन अवार्डी को देते हैं। तो पहला अर्जुन अवार्डी हमारा कौन था? हरियाणवी उदयचंद से जी थे। और उदयचंद जी कहाँ के थे? फतेहाबाद के, गुलाबी नगरी, 1352 फिरोज शाह तुगलक। समझ में आया किस खेल से थे? कुश्ती से थे। समझ में आया? अब जो पर-, पांचों को मिला है 2022 में, 2022-23 ऐसे मेंशन होता है बेटा, तो पांचों में से कौन कौन से नाम है? रीता मोर है, अंशु आतिल है, मैं क्यों बताऊं, कुछ आप भी बताओ, तो पांचों नाम बताओ ना। बारिश रुकेगी, मैं बोलता हूं बारिश हो जाए मेरी क्लास में बच्चे आए, क्यों हमें नौकरी जरूरी है या मैच जरूरी है? पांच नाम है, सुमित आंती, ओ, सॉरी, अंशु मलिक जींद वाली, सरिता मोर, तरुण ढिल्लो, याद करो वो तरुण ढिल्लो जिसको अर्जुन अवार्ड मिला है वो किस जिले का है? तरुण ढिल्लो पैरा ओलंपिक में लेके आया है, पैरा में। तरुण ढिल्लो किस जिले का है? अंशु मलिक का तो पता है, सरिता मोर का भी पता है सोनीपत से है, अंशु मलिक का भी पता है जींद से है। तरुण ढिल्लो किस खेल से है? साक्षी, तरुण ढिल्लो, सरिता मोर, अंशु मलिक, पांच को मिला है। पैरा एथलीट है तरुण ढिल्लो, किस जिले का है बताओ यार, किस जिले का है? रोहतक गलत है अन्नू, अन्नू अभी तो ग्रुप डी भी नहीं अरे लग जाएगी किट्टू। चार सौ निन्यानवे में कोर्स लेते हुए मर रहे हो और कमेंट के लिए इतना कर देते हो।
पच्चीस में से पच्चीस क्या पढ़े ना तो पच्चीस आएंगे। कोई बोलता नहीं मैं पच्चीस दिलवा दूंगा, पच्चीस में से पच्चीस कभी नहीं आएंगे हरियाणा जीके में। बाईस तेईस बाईस, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो हर बार नए आते हैं, ठीक है। हाँ, कोशिश रहेगी कि आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराने की। झूठ बोल दे कि बटा के बटा, इससे बाहर कुछ नहीं, यहीं पढ़ो सब कुछ यहीं है, बाहर तो फद्दू आदमी है, तो हमसे तो होगा नहीं भाई, ठीक है ना। तो तरुण ढिल्लो हिसार के हैं भाई, ऐसा पॉसिबल ही नहीं होता पच्चीस में से पच्चीस मेरे भाई, मैथ में होता ही या बटे के बटे आ जाए कि कंटेंट बाहर ना हो। चलो कर लोगे, एनी डाउट? अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। कोई बोल रहा है क्या आपको पच्चीस के पच्चीस? तो भाई कोर्स बेचने के लिए तो मैं भी बोल दूंगा पच्चीस के पच्चीस। कौन सा क्वेश्चन था? आ जाओ बताओ। अमित पंघाल बेटा रोहतक के मायना गांव का, उनचास किलो कैटेगरी में दो हज़ार इक्कीस में बेस्ट बॉक्सिंग बॉक्सर रहा है अमित पंघाल। बताओ सरस्वती महोत्सव दो हज़ार तेईस का आयोजन कहां किया गया? पिहोवा, कलानौर, कालांवाली। ये सरस्वती महोत्सव कब से शुरू हुआ, इसके बारे में क्वेश्चंस आएंगे, बताइए। पिहोवा से विधायक संदीप सिंह खेल मंत्री थे, हटा दिया गया। कलानौर से शकुंतला खटाक है कांग्रेस से। कालांवाली से विधायक बताओ फटाफट, और सफीदों से विधायक बताओ फटाफट। हर पार्टी का बताना है, दिमाग में चीजें घुमाओ, ठीक है ना, दूसरे पे मत बताओ। सीमा बेटा, सीमा पुनिया, अमित पंघाल, साक्षी मलिक, अंशु मलिक, तरुण ढिल्लो। आप सुनते तो हो नहीं, तो पेहवा में बनाया गया था बेटा, ठीक है ना। और इसको पेहवा को क्या बोला जाता है? हरियाणा का गया बोला जाता है। ये स्टैटिक जीके है बेटा, हरियाणा का गया, समझ में आया? अब यहां पर एक क्या बोला जाता है, अभिलेख मिला था, कौन सी शताब्दी का मिला था और वो किस राजा का था? तो वो अभिलेख मिला था बेटा मिहिर भोज का। तो क्वेश्चन पूछेगा मिहिर भोज का अभिलेख कहां से मिला, तो वो बेटा कहां से मिला? पेहवा से मिला। कौन सी सदी का पूछे, उसी सदी से पता चला नौवीं सदी का था सर, नौवीं सदी का। उससे पता चला सर कि प्राचीन काल में घोड़ों व्यापार का केंद्र था, घोड़ों का व्यापार का। और पिहोवा में क्या होता बेटा, ये हमारे क्या होता है, पूर्वजों का पिंडदान, पूर्वजों के पिंडदान के लिए फेमस है, ठीक है। और दूसरे नंबर पर पांडु पिंडारा है, ठीक है ना। और यहां से विधायक एट प्रेजेंट कौन है? संदीप सिंह, जो निष्कासित कर दिए गए हैं खेल मंत्री। अब एक बात बताओ, अब खेल मंत्रालय किसके पास है? वर्तमान में जो हरियाणा सरकार का खेल मंत्रालय वो किसके पास है? सेंटर में अनुराग ठाकुर के पास है।
जाइए फटाफट। सरस्वती महोत्सव 2022 का कहाँ हुआ था? सीएम के पास है। गुड, शाबाश बेटा। खेल मंत्रालय किसके पास अब? सीएम साहब ने ले लिया है। ठीक है, चलो आ जाओ। और कोई क्वेश्चन इसमें हो तो सरस्वती महोत्सव 2022 पेहवा इसका राइट आंसर हो। ठीक है, हाँ, इसी से मिलता जुलता एक और आता है बेटा क्वेश्चन, वन महोत्सव हरियाणा पुलिस एसआई में आया था, बहत्तरवां संस्करण पूछ लिया था उन्होंने। उन्होंने पूछ लिया कि 2000 जो वो था 22 का, वो कौन सा था? तो 2023 का जो संस्करण होगा बेटा वो कौन सा होगा? तिहत्तरवां होगा ना। और ये कहाँ बनाया गया था? ऐसा क्वेश्चन आया बेटा मेरे, मैं नहीं कहता घर से। तो ये तिहत्तरवां बेटा कहाँ बनाया गया? कुरुक्षेत्र में बनाया गया, और प्लस यमुनानगर दोनों में बनाया गया, बिलास यमुनानगर में और कुरुक्षेत्र के पेहवा में 25 और 26 जनवरी को तिहत्तरवां वन महोत्सव मनाया गया था बेटा। ये आपसे पूछेगा। और तिहत्तरवां वन महोत्सव, और भारत सरकार वन महोत्सव जुलाई के फर्स्ट उसमें मिलाती है। अब मिलती है बेटा, एससी में छूट मिलती है। कर लोगे? हाँ चलो अगला। और कोई महोत्सव हो? अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव हो गया, सरस्वती महोत्सव हो गया, वन महोत्सव हो गया, और कौन सा महोत्सव है? हरियाणा का खेल मंत्री कौन? सीएम साहब हैं। ऊपर इतने बच्चे सीएम लिख रहे, ऊपर इतने सीएम लिख रहे, सोनिया सैनी मेरी बहन। सीएम का मतलब यहाँ चपला मोरी थोड़ा था, सीएम का मतलब चीफ मिनिस्टर है। फतेहाबाद में आता है चपला मोरी, फेमस है गांव, किस लिए फेमस है कमेंट करके बता फटाफट। आ जाओ। गणतंत्र दिवस 2023 के अवसर पर हरियाणा के मुख्यमंत्री ने किस स्थान पर झंडा फहराया? पीजीटी के आंसर भेज दो भाई, देख लेंगे। 2023 का बजट इसमें है, क्यों टेंशन ले रहे हो? और करंट अफेयर की क्लास का मतलब क्या है बताओ फटाफट। गणतंत्र दिवस कौन सा? चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस। हरियाणा की झांकी की थीम, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आया ना। हरियाणा के मुख्यमंत्री कैथल रतिया बहादुरगढ़ जगाधरी, राइट आंसर जगाधरी। जगाधरी, और जगाधरी बोले तो यमुनानगर, और यमुनानगर बोले तो उन्नीस सौ बावन रेलवे वर्कशॉप जगाधरी। रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव है। रेलवे के 18 जोन है, उन 18 में से दो जोन हरियाणा के हैं। एनी डाउट? पहली रेलगाड़ी अठारह सौ तिरपन मुंबई से थाने चौंतीस किलोमीटर दूर चली। हरियाणा में अठारह सौ तिहत्तर में चली थी रेलवे। हरियाणा में सीएनजी ट्रेन 2015 में चली थी।
रोहतक से रेवाड़ी, और 1873 में चली थी दिल्ली से रेवाड़ी। सबसे पुराना रेलवे जंक्शन रेवाड़ी का है, सबसे बिजी अंबाला का है। रेलवे के जनक कौन है? लॉर्ड डलहौजी है। एनी डाउट? आएंगे, राज्यपाल का भी कर देंगे, राज्यपाल ने थानेसर कर देंगे, राज्यपाल ने थानेसर किया था। आप पूछो, मुझे नहीं आएगा, मैं फोन करके वो पूछ लूंगा। और सीएम जगाधरी, बताओ क्या दिक्कत है इसमें? राज्यपाल लिख तो दिया। मुख्यमंत्री कौन? हमारे मनोहर लाल जी हैं भाई। कौन से नंबर के हैं? 14वें नंबर के। सीरीज पूछ सकता है। 10वें व्यक्ति के रूप में कब शपथ ली थी? 27 अक्टूबर 2019 को शपथ ली थी भाई, ध्यान रखना इस बात को। जन्म 5 मई 1954, कहां पर? रोहतक। कहां पर? निदाना गांव में। एनी डाउट कर लोगे? हाँ चलो अगला क्वेश्चन। तो कैथल में झंडा झुंडा नहीं फहरा, लेकिन एक बात और है, पहली बार हरियाणा सरकार के द्वारा एक घोषणा की गई थी सभी जिला परिषद के चेयरमैन भी झंडे फहराएंगे, ठीक है ना। पहली बार बोला था कि जिला परिषद के जितने भी मेंबर और चेयरमैन हैं वो झंडे फहराएंगे। और जिला परिषद हरियाणा में कितनी है? 22। ध्यान रखना इस बात का। Any doubt? Kaithal हमारा प्यारा सा शहर है, सबको पता है। कैथल कब बना? कैथल कब बना? सर मुझे नहीं पता। हनुमान की नगरी है कैथल, गुरुद्वारों का शहर बोला जाता है कैथल को। 13 अक्टूबर 1240 को रतिया, रजिया बेगम की हत्या हुई थी। गुरुद्वारों का शहर बोला जाता है, यह ध्यान रखना कैथल को। क्या बोला मैंने? गुरुद्वारों का शहर कैथल, हनुमान की नगरी कैथल, लवकुश की नगरी कैथल। 1 नवंबर 1989 को क्या बनाया गया था? रेवाड़ी, यमुनानगर, कैथल और पानीपत, ये 4 डिस्ट्रिक्ट 1 नवंबर 1989। देखना मैंने गलत तो नहीं बताया। रेवाड़ी, यमुनानगर, कैथल और पानीपत, है ना? कोई दिक्कत? कैथल, रेवाड़ी, यमुनानगर और ये पानीपत। हरियाणा की छोटी काशी बोला जाता है, क्यों? क्योंकि यहां पर युधिष्ठिर ने क्या किया था बेटा, ये ध्यान रखना किसके कहने पर, युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण के कहने पर क्या किए थे? 9 कुएं, कुएं तो देखे होगा, मेरा ढोल कुएं में लटका है। 9 कुएं का मतलब 9 कुंड, स्थापित किए थे यहां पर। समझ में आया? क्वेश्चन पूछे किसके कहने पर? श्री कृष्ण के। किसने? युधिष्ठिर ने। और इन नवकुंड घरों की वजह से किसी आदमी को अगर उपाधि मिलती है, बेटा पानीपत दोबारा बनाया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ नवासी में नहीं बनाया। तो क्वेश्चन पूछे कि इसको छोटी काशी क्यों बोला जाता है, तो छोटी काशी बोलने का रीजन यही है कि यहां पर नवकुंड है, ध्यान रखना, ठीक है। अब हरियाणा को, भिवानी को काशी क्यों कहा जाता है? देखो कैथल को छोटी काशी नवकुंड घरों की वजह से। अब वो जो हमारी भिवानी उसको काशी क्यों बोला जाता है? हरियाणा में सबसे ज्यादा मंदिर यही है भिवानी में, सबसे ज्यादा मंदिर, और सबसे प्राचीन मंदिर भी यही है। राज्य का सबसे प्राचीन मंदिर कहाँ है? तोशाम में। इस भगवान का है सर, विष्णु का है सर। और आजकल अचंबा मत करना, आने वाले समय में सीमा हैदर, सनी लियोन और वो कौन थी राखी सावंत, इनके भी मंदिर बनने लगेंगे। आगे थे ना वो जो आई थी सनी लियोन, किसका मंदिर बनाएंगे, क्योंकि भगत आजकल किसी के भी बन सकते हैं। रतिया से विधायक कौन है फटाफट बताओ। बहादुरगढ़, गेटवे ऑफ हरियाणा के नाम से जाना जाता है बहादुरगढ़, ठीक है। चलो आगे बढ़ते। मुख्यमंत्री कौन से आर्टिकल में आता है? ए, पॉलिटिक्स भी पढ़ाऊंगा, उर्फी जावेद का भी बन सकता है, क्योंकि जिस देश में अश्लीलता परोसी जाती हो और उन पर millions of millions of view आते हो, ज्यादा मंडेरो, ज्यादा मंडेरो का मतलब मुख्यमंत्री का आर्टिकल पूछा मैं, एक सौ एक जोड़ दो। देवेंद्र बबली नहीं है, देवेंद्र बबली टोहाना से विधायक है, पंचायत मंत्री। मुख्यमंत्री आर्टिकल्स अच्छी तरीके से जानते हो, मैं तो तब मानूंगा जब मेरा चीता कमेंट करेगा। रणजीत बेटा रानिया से है, रणजीत चौटाला रानिया से विधायक है, और रानिया सिरसा में है और रतिया फतेहाबाद में है। रानिया, रानिया का विद्रोह भी तो हुआ था, रानिया से है मेरे भाई, और रानिया सिरसा से है। और ये कौन है? जेल मंत्री हैं और बिजली मंत्री हैं। और बिजली आ गई तो मैं पता नहीं, आर्टिकल एक सौ चौसठ तिरसठ, ठीक है ना। तो कैसे करोगे? एक सौ तिरसठ, बावन में एक सौ एक जोड़ दो, कितना आया? एक सौ एक जोड़ने से तो एक सौ तिरपन आया है, झूठी। हरियाणा जी का पार्टी, क्या पता एक सौ नौ किसमें जोड़ना था।
पीएम में। पीएम वाला काम नीचे कौन करेगा? सीएम करेगा। प्रेसिडेंट राष्ट्रपति वाला नीचे काम कौन करेगा? गवर्नर करेगा। उसमें जोड़ना था तो झूठी। अब प्रेसिडेंट किसमें है? बावन में है। गवर्नर किसमें है? 101 जोड़ दे। प्रधानमंत्री किसमें है? ये करना था, झूठी मेरे को फंसा दिया। अब ऊपर वाले में चौहत्तर में नवासी जोड़ना है, कितना हो गया? यहां नवासी की ट्रिक बनेगी तो एक सौ तिरसठ आएगा। जो काम प्रधानमंत्री करे, ऊपर वाले में नवासी जोड़ते जाना, जोड़ते जाना, और नीचे वाले में एक सौ एक जोड़ देना। प्रधानमंत्री का कार्य, शक्ति, चुनाव, फलाना धिकड़ा, एक सौ एक वाली ट्रिक काम कर लेना, और प्रधानमंत्री वाला काम राष्ट्रपति हो सीएम जी करेंगे। सीएम ये ट्रिक लेके बैठेगी विनोद, मैं तो कहता नहीं, वैसे याद कर लो, मैंने कब कहा ट्रिक लेके बैठेगी, मैंने कब बोला है? मैंने तो बोला ही नहीं कि याद रखो, मैं तो कहता ही नहीं। अंतर मेजी आएगा, संसद उनासी में, राज्यसभा अस्सी में, लोकसभा इक्यासी में, बावन में राष्ट्रपति, तिरसठ में उपराष्ट्रपति, चौहत्तर में प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री आर्टिकल चौहत्तर फाइव में मंत्री परिषद, नाइन्टी थ्री में लोकसभा का अध्यक्ष, एक सौ दस में, एक सौ, एक सौ आठ में जो है, एक सौ दस में भी बता देंगे, है? एक सौ दस का नहीं पता या मेरे मजे ले रहा है प्रिंस शर्मा? मजे मत ले, शुरू मत कर, क्योंकि शुरू कर दिया ना फिर तेरे के लिए रोकना औखा हो जाएगा, क्योंकि मेरी स्पीड तीन सौ एमबीपीएस की है इंटरनेट वाली। बताओ, पोखरण जैसलमेर में आ जाओ घूमने सर। नहीं, कल तो पंचकूला घूम के आएंगे। पंचकूला आप पूछियो मत, उसने भी ऐसे ही पूछा था। एक सौ दस क्या होता होगा? वित्त विधेयक तो होता होगा। एक सौ आठ में तो संयुक्त अधिवेशन होता है, लोकसभा का अध्यक्ष नाइन्टी थ्री वो उसकी अध्यक्षता करता है, राष्ट्रपति बुलाता है। और आज तक तीन ही अधिवेशन हुए संयुक्त अधिवेशन। वित्त विधेयक होता है बेटा एक सौ दस में, धन विधेयक, जिसको लोकसभा अध्यक्ष ही पारित करता है और राज्यसभा में चौदह दिन के लिए भेज देता है। राज्यसभा वाले ना भी माने बोले जाओ तारीख कोई जरूरत नहीं। तो इसका राइट आंसर बरो, तिरंगा फहराया किलीमांजरो, सुनील जागलान फैलाएगा झंडा। अटॉर्नी जनरल छिहत्तर, मंदी बिल 110, संयुक्त अधिवेशन 8, 108 और 108 में आज तक सिर्फ 3 बार ही, एक बार तो दहेज 1961 में हुआ था, एक बार बैंकिंग में हुआ था और एक बार अभी हुआ था लेटेस्ट। Right answer Mohit Malik. अरे झंडा सुनील जागलान थोड़ा फहराएगा, 40 साल का है, पेट निकला हुआ है, कभी भले मोहित मलिक कहाँ का है ये? किलिमंजारो की लंबाई बताओ, ऊंचाई बताओ पहले तो। तुम्हें तो अब बोलेंगे सर हमें आता है। अट्ठानवे ये पिचानवे मीटर ऊंची है। और सुनील जागलान सरपंच है, सरपंच सफेद कपड़े पहन सके, किलिमंजारो पर कुकर बिक जाएगा। को गया आज तक को सरपंच? कई सरपंच इतने मोटे हो बिटोड़ा पे कौन चढ़ा जावा है। चलो ये तो फिर भी अच्छा था। चल तो किलिमंजारो पर हमारे मोहित मलिक जी गए थे भाई, ध्यान रखना इस बात का। और मोहित मलिक किस डिस्ट्रिक्ट से हैं? मोहित मलिक ऊपर लिख दिया सोनीपत का, फिर भी नहीं पूछ रहे। आ जाओ देखो एक एक नाम देखते हैं। सुनील जागलान जी का नाम एक इतिहास में लिखा गया हरियाणा के इतिहास में, ये जींद के हैं। और कोई जींद पे सवाल उठाए तो बीबीपुर गांव लिख देना, ये बीबीपुर गांव के सरपंच रहे हैं, ठीक है, क्या रहे हैं? सरपंच रहे हैं। और बहुत इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे, आईआईटी की तैयारी की थी, बहुत अच्छे मतलब पढ़ाई के वो हैं बीबीपुर गांव के। इन्होंने बेटा क्या दिया था? सेल्फी विद डॉटर का कॉन्सेप्ट दिया था। क्या दिया था? सेल्फी विद डॉटर। इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था बेटा, कब दिया? 9 जून 2015। और इनके पूरे गांव में बेटी के नाम से नेम प्लेट लगी थी, ठीक है ना। सेल्फी विद डॉटर 9 जून, ये पूछेगा सेल्फी विद डॉटर डे कब मनाया जाता है? 9 जून 2015 को इसकी शुरुआत की थी। और अब की बार 100वें संस्करण में, जो 100वां संस्करण था उसमें मन की बात में मोदी जी ने भी इसका जिक्र किया था। समझ में आया? मन की बात में भी इनका जिक्र किया था। दूसरा, पहले पॉलिटिशियन है नॉन पॉलिटिशियंस, नॉन पॉलिटिशियन आदमी है भारत के जो यूएनओ में संबोधित करके आ चुके हैं। समझ में आया? यूएनओ में। और इनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री मूवी भी बन चुकी, ध्यान रखना, 9 जून सेल्फी विद डॉटर। और सेल्फी विद डॉटर में हमारा एक देश भागीदारी पे भी आया है और उस भागीदारी देश का नाम है नेपाल। Any doubt? मैच शुरू करवा दो, मैच खत्म हो जाए मैं बात समझ में आया? हाँ, मैं इतनी तैयारी करके आया क्लास की और आज मैच हो जाए, गलत है ना। तो आ जाओ अब पर्वतरोही पे आ जाओ कि पर्वतरोही कौन होते हैं, कैसे चढ़ते हैं, कैसे पैसे। अगर किसी बच्चे का इंटरेस्ट हो कि सर मैं जाना चाहता हूं, ऐसा नहीं कि सुबह भरना है लो मारा, <laughs> कहने का मतलब कि स्पॉन्सरशिप करवा देंगे किसी एनजीओ से और थोड़ी बहुत हेल्प कर देंगे अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो। पहले नौकरी ले लो, नौकरी के बाद जाना। हाँ सवेरे आए जी दिए पीछे में जाऊंगे। <laughs> आया नहीं करना लास्ट ईयर। आ जाओ। तो you can say mountaineers क्या होते हैं, पर्वतरोही है। आज सवेरे सवेरे में मारा घर के मेरा मारा मिला के गया था तना रहते। <laughs> मेरे साथ हुआ ऐसा, इंस्टा इंस्टाग्राम की आई टेलीग्राम की आईडी पे मैसेज आया लोरिस बिश्नोई, और फोटो भी उसी की लगा रखी। हाँ कि वो सीटी मेंस का बच्चा था, उसने हेलो भेजा और मैं जैसे ही क्लास लगेगा मैं बोला मैंने हेलो बोला है। मैडम बोली तू पक्का ऊत है, कुछ बोले हुआ यूट्यूब पे ना, मैं ऐसा कुछ नहीं बोल के आया। मेरे घर के भी मतलब अरे तो कुछ बोले होगा कुछ ना कुछ, जहां तक हेलो आया हर तना दमका होगा। अन्नू तो दमका अन्नू को डर दी पुलिस मनो के वहां ऊपर भाईचारा भी यूनिवर्सिटी में कर थे। पर्वतरोही का मतलब, कहने का मतलब है कि पर्वतरोही सबसे पहली हमारी उनतीस अगस्त को एवरेस्ट दिवस मनाया जाता भाई, पहली बार उनतीस मई को आउट एवरेस्ट दिवस। क्यों? क्योंकि उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को पहली बार एडमंड हिलेरी गया था भाई। यहां कौन गया? एडमंड हिलेरी और वो तेनजिंग नोर्गे। फिर भारत की तरफ से कौन गया? तो भारत की तरफ से पहली बार एवरेस्ट पर कौन गई? बछेंद्री पाल गई थी भाई। कौन गई? बछेंद्री पाल। कब गई सर? उन्नीस सौ तिरासी में। समझ में आया? और फिर भारत की तरफ से पहली बार दिव्यांग कौन गया? दो हज़ार पंद्रह में अरुणिमा सिन्हा गई भाई। कौन गई? अरुणिमा सिन्हा गई। दोनों टांग नहीं थी, दोनों पैर नहीं थे बेचारी के। दोनों पैर ना होने के बावजूद भी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी, क्योंकि एक ये खिलाड़ी थी, नेशनल खिलाड़ी थी, रेल में जा रही थी, किसी मस्टंडो ने इसकी चैन खींचने की कोशिश की या इसके ऊपर गलत हरकत की, तो जैसे ही चैन खींच रहे तो नीचे गिर गई। तो दो ट्रैक थे, दूसरे ट्रैक पर रेलगाड़ी आ रही थी, तो दोनों पैर कट गए और सारी रात तड़पती रही। और क्या ऐसा मन में आया होगा, मन में ही तो सोचा होगा इसने, बछेंद्री साल से मिली, बछेंद्री पाल से मिली और बोली कि मुझे माउंट एवरेस्ट पर जाना है। बोली तेरे दोनों टांग तो नहीं है? बोली मुझे जाना है। उसका डेडिकेशन को देखकर बछेंद्री पाल बोली तुझे जाने की जरूरत नहीं है, अगर तूने दिल से दिमाग से सोच लिया तो तू चली गई। बछेंद्री, बछेंद्री संतोष यादव हरियाणा से गई थी, नहीं कि पूरे भारत से। पहले हम भारत का फैक्ट पढ़ेंगे नेशनल जीके का, आफ्टर then Haryana पे आएंगे। समझ में आया? बिना पैरों के चली गई, क्योंकि हमारे यहां फरीदाबाद के तिगांव गांव में जो हमारे कृत्रिम अंग बनते हैं, कहां बोला मैंने? फरीदाबाद के तिगांव गांव में, ठीक है ना। तिरासी चौरासी मैंने पहले लिखा बेटा, चौरासी मैंने लिखा नहीं होगा, समझ में आया? हरियाणा की बताऊंगा पूरी सारी, शिवांगी पाठक से लेकर अनीता कुंडू, संतोष यादव, जोनियावास सब बताऊंगा। पहले आराम से डेटा करो, समझ में आया? कहने का मतलब तुम सोच लेते हो छोटी सी हार में कि सर मेरे साथ जिंदगी में ये हो गया, ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसकी जिंदगी में समस्या ना हो, समझ में आया? तो समस्याओं का रोना बंद करके पढ़ाई करते रहा करो, नौकरी ले लोगे या जिंदगी में जो भी स्टार्टअप शुरू करोगे हो जाएगा। किसी की मां बीमार है तो किसी के घर पे गरीबी है, कोई अमीर है तो वो खुद बीमार है, किसी की कुछ है, किसी का कुछ है। ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसको जिंदगी में समस्या नहीं है, तो इसलिए हमें घबराया मत करो, ठीक है ना। हाँ, आ जाओ। अब हरियाणा की देखो, चैट बाद में कैसे पढ़ ले भाई, डाउट नहीं लेने, फिर तो मैं रट्टा मार मास्टर हो गया, ऐसे बोर्ड पे लिखता रहूंगा तो रट्टा मार मास्टर तो उसी को बोलते हैं, बच्चों के डाउट नहीं लूंगा तो फिर फायदा क्या। आ जाओ, तो हमारी पहली कौन गई? संतोष यादव जी गई भाई, संतोष यादव। क्या बोलोगे? पहली हरियाणवी। कमाल करते हो तुम्हें, आदत डाल लो जो टीचर कमेंट नहीं लेता, रट्टा मार है। पहली हरियाणवी, तो पहली हरियाणवी कौन? संतोष यादव। कहां से? रेवाड़ी से। कितनी बार गई? दो बार गई। अब दो बार गई है तो, और कहां की? रेवाड़ी की। कौन सा गांव? जोनियावास। तुम्हें यही तो दिक्कत है कमेंट लेने, मार्कर और कौन सा बदलूं, हरा करा पाला पीला कौन सा लूं? पीला भी दिख रहा है, चलो पीला ले लेते हैं। ये तो जोनियावास की दो बार कब गई? कमेंट करके बताओ फटाफट। दो बार जोनियावास उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे दो बार गई, डेट लिखो। धोला ले लो जी, धोला को नहीं दिखे जी, काला ही दिखे जी। समझ में आया? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे, तिरानवे नहीं है सर। आज फोटो तो आपकी भी आई हुई थी, रट्टा मार हुए। अच्छा बुक की, वो तो मैंने वैसे एचपीएससी हरियाणा जी के, क्या आया एचपीएससी हरियाणा जी के में? मैथ्स में बारिश आ गई है, है। ठीक है, पढ़ो, आ जाओ, लिखो फिर सारे नाम लिख लो एक साथ। संतोष यादव जी गई, ठीक है, अनीता कुंडू जी गई, शिवांगी पाठक गई, और हमारे वाले कहाँ जा रहे हैं? लड़के कहाँ जा रहे हैं? ठेके पे जा रहे हैं। समझ में आया? शिवांगी पाठक दो बार, अनीता कुंडू तीन बार, शिवांगी पाठक एक बार। समझ में आया? फिर एक लड़का और गया था आजकल, एक गंजा छोटा सा तीन साल का, ना, ये ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। हम्म, फिर एक और गया रोहतास खिलेरी, ये कहां गया? रोहतास, रोहतास खिलेरी, ये कहां गया? रोहतास खिलेरी हिसार के है भाई, मल्लापुर गांव से है। ये कहां गया? फटाफट बताया करो कि सर वहां गया। कौन सी चोटी पर गया? लोहात्से पर गया। अभी मई 2000 में, मई 2023 में अनीता कुंडू कौन सी चोटी फतेह करके आई है? अनीता कुंडू। सर जी क्वेश्चन क्लियर नहीं है, फिर बाद में कर लो। राहुल शर्मा फिर बाद में कर लेना यार, एक कमेंट करके 20 कमेंट कर रहे हो। अरे बीच में पढ़ने वाले बच्चों के कमेंट लेने जरूरी होते हैं। बताओ, हाल ही में अनीता कुंडू ने कौन सी चोटी को फतेह किया है? अनीता कुंडू कहां? हिसार के उकलाना के प्रीतपुर गांव की है। प्रीतपुर गांव की कौन सी चोटी को किया इसने? बताओ। हरियाणा पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं, इनको ओएसडी मोटिवेशन बनाया गया है अभी हाल ही में, ध्यान रखना इस बात का। इनको हरियाणा पुलिस स्किलिंग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। क्यों? ये, ये बोर्ड की, हाँ, कोई हरियाणा पुलिस स्किलिंग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया अनीता कुंडू को। और 3 बार क्वेश्चन पूछे, सबसे ज्यादा बार कहां की कौन गई, तो अनीता कुंडू गई। गलत है, ये मकालू पर्वत पर गई थी। क्या भी ठाली है ना तो ब्याह करवा रही, पढ़ना पड़ेगा इस तरह ब्याह करा ले, क्यों पर्वता पर अंडे जाए तुम। मकालू पर्वत पर गई थी, भी ध्यान रखना इस बात को। 17 मई को 8481 मीटर है, 17 मई 2023 को। और अंडे जो है ब्याह करवांदी को नहीं, पर क्वेश्चन दिख नहीं रहे और उन्हें सांप काट रखा है, क्वेश्चन नहीं दिखे, क्यों मजे ले हो यार, क्यों क्लास की डिस्टर्ब करो हो? फिर अपना ब्लॉक कर देंगे, फिर आप फोन करोगे। पहला बच्चा ये किसको नहीं आया? हाँ, ध्यान रखना इस बात को। ती-, दो बार नेपाल के रास्ते से, एक बार चीन के रास्ते से। और ये ध्यान रखना, ओएसडी मोटिवेशन बनाया है, हरियाणा पुलिस स्किलिंग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया इसको। और अनीता कुंडू नशा विरोध, नशा विरोधी जो कर-, कार्यक्रम है उनके लिए आजकल बहुत अच्छे काम कर रही है।
ठीक है ना। चलो एनी क्वेश्चंस? तो मोहित मलिक हमारा कहाँ गया? किलिमंजारो पर गया है। और शिवांगी पाठक सबसे छोटी उम्र में जाने वाली थी, ये महिला है जो शिवांगी पाठक, ये कहाँ की है? शिवांगी पाठक मात्र पांच पंद्रह साल की उम्र में, पंद्रह साल नौ महीने की थी, वहां चली गई, एवरेस्ट फतेह करके आ गई। तो कहाँ की है ये? हिसार की है बेटा। और एक अभी गया था चार साल का, वो फरीदाबाद का था, कौन था, दुष्यंत चौटाला से मिला भी था, उसका नाम पता नहीं, छोटा सा गंजा सा गया था। हाँ हाँ वो अरे बहुत अच्छी लड़की है यार, और बहुत गरीब घर से उठ के आई है नीता कुंडू। उन लड़कियों के लिए मिसाल है जो अपनी परिस्थितियों का रोना रोती है। पिताजी की मृत्यु हो गई थी, ठीक है ना, हाँ, और फिर जीवन में हेड कांस्टेबल भर्ती हुई, हेड कांस्टेबल, एएसआई, एसआई तीन बार वहाँ, और फिर समाज में योगदान, समझ में आया? बहुत काम करती है। तो वो जो लड़कियां थोड़े से परिस्थितियां अच्छी नहीं हुई, थोड़े से गुस्से पथने पड़ जाए, रोन लायक जी हैं। किस वर्ष तक हरियाणा को बाढ़ मुक्त, फ्लड फ्री हरियाणा टारगेट्स कब अचीव करने का लक्ष्य रखा हरियाणा सरकार के द्वारा, बताइए फटाफट। हाँ दिव्यांश था वो, दिव्यांश था गुड़गांव का, छोटा सा था, चार साल का, मैं पता नहीं। बाढ़ हरियाणा में सबसे ज्यादा बाढ़ कहाँ आती है, सबसे कम बाढ़ कहाँ आती है, भारत में सबसे ज्यादा बाढ़ कहाँ आती है? डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ पढ़ के पागल हो गए, कुछ आया है नहीं, अक्षर नहीं आया सर। सेशन को लाइक एंड शेयर कर दो, बेमानी ना करो। चलो तो राइट आंसर 2026। वैसे जो सरकार ने लक्ष्य बहुत बड़े बड़े रखे हैं, देखें पूरा होता नहीं है, ठीक है, आ जाओ। तो हरियाणा में सबसे बड़ी जो बाढ़ आई थी, जो वो फेमस थी कब? उन्नीस सौ पिचानवे को, है ना। तो बाढ़ के बारे में हरियाणा में दो ही तीन चार क्वेश्चन बनते, ज्यादा नहीं बनते, ठीक है। 2026 इसका राइट आंसर होगा। आ जाओ, हरियाणा में एक बाढ़ प्रशिक्षण केंद्र खुलेगा, कहां पर है? हरियाणा में बाढ़ प्रशिक्षण केंद्र खोला जाएगा, कहां पर खोला जाएगा बताओ। देखो हरियाणा में दो क्वेश्चन है। घग्गर नदी द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को क्या बोलते हैं? घग्गर द्वारा बनाए गए मैदान को नैली बोलते हैं, और प्रॉपर नैली का एरिया कैथल है बेटा, ध्यान रखना इस बात का। मारकंडा द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को क्या बोलते हैं बेटा? बेट बोलते हैं, और प्रॉपर एरिया अंबाला है, ध्यान रखना इस बात का। ये लिख लिया करो, क्योंकि जब पहली बार क्वेश्चन आएंगे तो वही दिखेंगे, क्योंकि हम तो रट्टा मारे हैं सर मारकंडा अस्सी किलोमीटर है, इसका प्राचीन नाम अरुणा है। ये आ लिए क्वेश्चंस। घग्गर दो सौ इक्यानवे किलोमीटर है सर, प्राचीन नाम इसका हाकड़ा संस्कृति है सर। ये पूछ लेगा नैली का एरिया कौन सा है, ये फलाना कौन सा है, मारकंडा कौन सा है, ढिकड़ा कौन सा है। हम तो रट्टा हमारे सर मारकंडा है सर, अस्सी किलोमीटर लंबी है सर, सरस्वती के पास सात पेहवा में अरुणाई गांव के पास सनीसा झील का निर्माण करती है। इससे काम नहीं चलेगा मेरे शेर, आजकल इससे काम नहीं चलेगा। कर लोगे? चलो देखो, तो ये बाढ़ कहां पर आती होगी? तो हरियाणा में सबसे ज्यादा बाढ़ कहां आती है? ये वाला हिस्सा है, ठीक है। तो हरियाणा में सबसे ज्यादा बाढ़ कहां आती है? यमुनानगर में आती है। कहां आती है? यमुनानगर में आती है, या अंबाला साइड आती है। बाढ़ वहीं आएगी जहां नहरें होंगी, नदी होंगी। हमारे यहाँ कहाँ आएंगी? अरे तो छोटा चढ़ने वाला उसमें रजवाया में पानी नहीं आंदा। आ जाओ, कर लोगे? चलो अगले क्वेश्चन। हरियाणा राज्योत्सव, ये वैसे क्वेश्चन मैंने खूब करवाया, ये ऑफिसर है वी एस कुंडू, राज्योत्सव है ना, डिजास्टर मैनेजमेंट वाला क्वेश्चन में आया था ना वी एस कुंडू, ये तो वैसे ही करवा। हरियाणा राज्योत्सव आयोग का, रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, तो कौन आया? वी एस कुंडू। हरियाणा राज्योत्सव आयोग के chairman IAS officer V S Kundu बनाया गया है, या डिजास्टर मैनेजमेंट में आपने, मैंने आपको पढ़ाया था। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहो यार, आज पांच हजार लाइक होने चाहिए, मजा आना चाहिए। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ करें। तो इस क्वेश्चन में कुछ और नहीं। बाकी चेयरमैन अगर आप चाहो तो मैं लिखवाऊं सारे, अगर आप बोलो तो मैं चेयरमैन लिखवाऊं, बता दो, क्योंकि मैं तो डाटा तैयार करके आया हूं। समझ में आया क्या करके आया हूं? डाटा तैयार करके आया हूं। हाँ, कहीं सोचो कि गुरुजी आप तो एम ही आ गए क्लास में ना, ना मेहनत करके आता हूं मैं क्लास में, एम ही टाइम पास करना होता। देखो हरको बैंक के चेयरमैन अरविंद यादव थे, अरविंद यादव को हटा के को दूसरा दे दिया पर्यटन विभाग। तो हरको बैंक के चेयरमैन किसको बनाया गया? हुकुम सिंह भाटी को बनाया गया। किसको बनाया गया? हुकुम सिंह भाटी को बनाया गया, ठीक है। हाँ, और हरियाणा पर्यटन विकास किसके, किसको दे दिया? हरियाणा पर्यटन विभाग ये किसको दे दिया? ये अरविंद यादव को दे दिया, अरविंद यादव को दे।
पशुधन बोर्ड, हरियाणा पशुधन बोर्ड का चेयरमैन किसे बनाया? ये मिर्जापुर का है, कुरुक्षेत्र में धर्मवीर मिर्जापुर, धर्मवीर मिर्जापुर कुरुक्षेत्र से, ठीक है। हाँ, और कृषि का हरियाणा महिला बोर्ड का, महिला आयोग का चेयरमैन रेणु भाटिया, महिला आयोग रेणु भाटिया देखी ना बॉय कटिंग वाली, इसने बहुत अच्छा बयान दिया था ओयो के बारे में। छठवें राज्य वित्त आयोग की स्थापना, वित्त आयोग का देखो किसको बनाया गया है, राज्य वित्त आयोग का चेयरमैन, ये लिख लो पहले, आगे फिर बताता हूं। देखो भाई एग्जाम ना होना हमारे हिस्से में थोड़ा है। हम्म? राज्य वित्त आयोग रेणु भाटिया, ठीक है। इसका चेयरमैन कौन है राज्य वित्त आयोग का? तो इसका है पी राघवेंद्र राव, राहेंद्र राव। ये जो बना था राज्य वित्त आयोग, छटाई चल रहा है अब तो वैसे तो 31 मई, 30 दिन सितंबर के, जून अप्रैल नवंबर के, तो 31 मई उन्नीस सौ चौरानवे को बनाया गया था बेटा। बीज विकास निगम का चेयरमैन किसको बनाया गया है? बीज विकास निगम, वैसे मैं इसकी एक वीडियो भी डाल दूंगा। तो सुमित राणा को बनाया गया, ये सुमित राणा जेजेपी से आता है, सुमित राणा। और बीज प्रमाणीकरण का मुख्यालय कहाँ है? पंचकूला में है। कहां पर है? पंचकूला में, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलो, और डाउट किसी को? बाकी आगे बहुत सारे क्वेश्चनों में आते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, ठीक है ना। सुमित राणा हट्टे कट्टे से जवान से हैं, जेजेपी में आते हैं, जेजेपी जननायक जनता पार्टी दिसंबर दो हजार अठारह दस विधायक लेके बैठी है, ठीक है, कर लोगे? चलो, कौन सा शहर भारत का सबसे सर्वाधिक प्रदूषित शहर रहा है? सिरसा, कैथल, फरीदाबाद। इसका आंसर मैंने ऐप पे भी बता रखा है, ना देखना ना कुछ करना, सीधा फरीदाबाद करके आना है। हाँ, बीज विकास निगम के चेयरमैन है बेटा सुमित राणा, दुष्यंत चौटाला के खास करीबी माने जाते हैं। अगर देखो सबसे दूषित शहर तो दिल्ली ही है, और दिल्ली के बाद फरीदाबाद है। सबसे ए I Q इतना लेवल ऊपर है, पता है। सी इसका राइट आंसर फरीदाबाद। और सबसे कम हमारा करनाल आता है, हरियाणा का पेरिस बोला जाता है जिसको, ठीक है ना। और सबसे कम प्रदूषित कौन है? इंदौर। सबसे कम कौन? इंदौर। आफ्टर then कौन? विशाखापट्टनम।
आफ्टर then कौन? मैसूर, कर्नाटक। ये याद किया करो, फरीदाबाद। फरीदाबाद में बेटा इसलिए है क्योंकि फरीदाबाद को हरियाणा की औद्योगिक नगरी है ना, सारी फैक्ट्री है यार। हरियाणा की औद्योगिक नगरी के नाम से इसको जाना जाता है। सारी फैक्ट्री है यहाँ, बताओ कौन कौन सी फैक्ट्री बताइए। जेसीबी यहाँ, राजदूत मोटरसाइकिल यहाँ बनते हैं, मारुति का यहाँ उन्नीस सौ ना, मारुति तो गुड़गांव है सॉरी, और ट्रैक्टर ट्रैक्टर सारे यहाँ बनते, ट्रैक्टर का सामान बनता है फरीदाबाद में, बताओ। और मेरा एनसीबी में हो गया अजय चहार, एनसीबी में हो गया तो मिठाई का डब्बा लेके आया करो यार, ऐसे कमेंट में दिल दुखता है, दिल दुखता है कि हमने जिसको पढ़ाया लिखाया इतना बड़ा किया, माँ बाप की तरह पाला पोसा, और वो मिठाई नहीं देके गए। आओ सड़क सुरक्षा खिलाड़ी कौन है वहां से? फरीदाबाद से राहुल तेवतिया, अजय रात्रा, सोनू निगम गायक। सड़क सुरक्षा सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? सड़क नितिन गडकरी के पास है, हरियाणा में किसके पास है मंत्रालय? चलो तो मंत्रालय भी लिख लो सारे एक बार। हाँ सर मेहनत क्या करो हमारे लिए, मंत्रालय भी लिख लो सारे। कोई मंत्रालय आ जाए पेपर में, मास्टर जी को दो गाली धड़ाधड़ धड़ाधड़ कहते शायर करो। मूलचंद शर्मा है पक्का, कहां से विधायक है मूलचंद शर्मा? दिल्ली पुलिस का बैच बेटा आपने क्यों नहीं लिया? दो चार दिन पहले सारे सस्ते बैच थे, मंत्रा फाइव जीरो कोड चल रहा था, आप कर दो हजार लाइव करवा देंगे। सुशील भाई था, सुशील राजपूत था ना, फिफ्टी परसेंट तब ले लेते, आठ सौ दो सौ रुपए के पाँच सौ पाँच सौ के बिकते रहे। केमिस्ट्री का चार हजार रुपए का, पीजीटी का तब तो लिया नहीं, अब बोलते हैं सर कम कर दो। रक्षाबंधन आई थी, जन्माष्टमी आई थी, और बीच में आते रहते हैं, तो बीस का राइट आंसर है, ठीक है। तो मंत्रालय लिखो। सीएम साहब के पास कौन कौन सा है? वित्त मंत्रालय है, अब खेल मंत्रालय भी इन्हीं के पास चला गया भाई। वित्त मंत्रालय, खेल मंत्रालय, नगर नियोजन वाला भी है, और भाषा संस्कृति पता नहीं क्या क्या लिए बैठा है सर, ये तो आप सारे ही लेके ऐसे थोड़े कुंडली मारते हैं सर। शिक्षा मंत्रालय तो हमें दे दो, भाषा संस्कृति प्रशिक्षण पिछड़ा वर्ग आयोग, अब भाई अब ले लेके बैठे इसकी कितने लिखवाऊं। डिप्टी दुष्यंत चौटाला, राजस्व आपदा प्रबंधन, आबकारी, नागरिकता, उपभोक्ता, सिविल पुनर्वास, लोक निर्माण, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, कराधान, आबकारी, उद्योग, उद्योग मंत्री पूछ सकता है। संदीप सर को हटा दिया है, संदीप जो हॉकी के थे उन पे मूवी बनी थी सुरमा, उनको लेग फ्लिपर के नाम से जाना जाता है और उनका खेल मंत्रालय सीएम साहब ने ले लिया है, संदीप को फ्री कर दिया है। एचपीएससी पीजीटी एग्जाम की हरियाणा जी के कोई नहीं करवाता। विक्की धत्तरवाल, धत्तरवाल साहब हमने एचपीएससी पीजीटी एग्जाम पहली बात तो हमने तैयारी नहीं करवाई, और हरियाणा जी की तो चलो फिर भी सबकी बराबरी होती है, भेज दो, ठीक है। हमें पता भी नहीं था कि पीजीटी के एचपीएससी के एग्जाम चल रहे हैं। इस एग्जाम की हम तैयारी ना भी करवाते तब भी पेपर का सोल्यूशन करवाने की भरपूर कोशिश करते हैं और सबसे पहले करवाते हैं। अगर नहीं पता होता, चाहे मुझे नहीं भी आते, मैं तब भी लाइव आता, और ये मुझे नहीं आते मैं बोल के जाता भाई आते नहीं बाद में करवाऊंगा, ठीक है ना। तो वो तो अब मुझे, हम करंट अफेयर की क्लास की तीन दिन से तैयारी कर रहे हैं, पीजीटी के एस्टेटों की तैयारी कर रहे हैं, धड़ाधड़ धड़ाधड़ कर रहे हैं। हरियाणा जीके का बैच ऐप पे जाओ, पेड कोर्स में इंक्वायरी नंबर सामने रखा है, जो आपको पढ़ाया है, जहां से बैच लिया है या नहीं लिया वहां से करो, रीजनिंग देखो। और मैं तो रोजी रोटी पे खड़ा हूँ। कल कॉमर्स का पेपर था ना, उसका पूरा सॉल्यूशन करवाने वाला था आज, मेरी टीम ने आंसर की भी भेज ली थी, बट मुझे एनर्जी बचानी थी, शाम को लगाऊंगा एनर्जी। रोजी रोटी पे खड़ा हूँ, हमने कॉमर्स का सोल्यूशन कर लिया था, हरियाणा जी के रीजनिंग मैथ सब करवाना है। रात को टीम ने बताया कि ऐसे ऐसे पेपर हुआ है, तो जहाँ से कोर्स लिए वहां से भी करवा लो कुछ, आ जाओ। तो सड़क सुरक्षा तो लिखो, तो कंवरपाल जी के पास क्या है, अनिल विज जी के पास क्या है? अनिल विज जी कहां से विधायक है? अंबाला कैंट से विधायक है, ध्यान रखना, क्योंकि अंबाला में भी वहां अंबाला रिजर्व सीट है उसकी, एमपी की सीट है। तो इनके पास कौन कौन सा है सभी को पता है। इनके पास गृह मंत्रालय है, गृह मंत्रालय के साथ और कौन सा, स्वास्थ्य और आयुष, ये आयुष डिपार्टमेंट अलग बना दिया, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। कंवरपाल के पास कौन सा है? कंवरपाल जिसके लिए आप बोल रहे हो शिक्षा, शिक्षा तो है इस पे, शिक्षा का तो आपने बेरा ही है। हाँ, वातावरण, You can say one मंत्री भी बोल सकते हो ना इसको, वातावरण के वन, वन्य जीव आ गया इसमें। मूलचंद शर्मा परिवहन मंत्री है, सेंटर में नितिन गडकरी है भाई, परिवहन मंत्री है, ठीक है। रणजीत सिंह कारागार ऊर्जा मंत्री है, जेल मंत्री है। जेपी दलाल कृषि मंत्री, कल्याण मंत्री, पशुपालन एवं डेयरी उत्साह कानून, लुहारू से विधायक है जेपी दलाल, और लुहारू हरियाणा की सबसे बड़ी विधानसभा सीट है। बनवारी लाल कौन है? सहकारिता मंत्री है, सहकारिता मंत्री है। नेट का बैच है पॉलिटिकल साइंस का, और वही पढ़ाते हैं हमारे जिनके खुद के पेपर क्लियर हों। अगले का नेट जेआरएफ है वो पढ़ा रहा है, हिंदी पढ़ा रही है, अगली का नेट जेआरएफ क्लियर है, एस्टेट क्लियर है। मेरा हरियाणा जीके में है जेआरएफ, केमिस्ट्री में नेट है, ठीक है। आजकल तो हरियाणा जीके का भी जेआरएफ होने लगा। आ जाओ, देवेंद्र बबली का याद रखना, क्योंकि आजकल विवादों में चल रहा है ना। देवेंद्र बबली, विवादों का मतलब पंचायत का डिपार्टमेंट, किसी को हरियाणा जीके को, तुम्हारा डर खत्म करना बस मुझे, पंचायत मंत्री है। एक क्वेश्चन पूछूं, प्यारा सा क्वेश्चन मुझे ध्यान में, कोई पॉइंट नहीं बनता हरियाणा पुलिस में किसी दल्ले को पैसे देने की जरूरत नहीं, दलाल को। अगर कलर ब्लाइंड है तो निकलोगे, वरना हरियाणा पुलिस में नॉर्मल मेडिकल होती है, लगेगा वही जो पढ़ेगा, अक्षर देख लो बस, ठीक है ना। हाँ, कोई जरूरत नहीं, कुछ नहीं होता, लेजर रख के आप मेडिकल करोगे। बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारे लड़के एट प्रेजेंट कर रहे हैं, और डाटा भी बता देता हूँ, ठीक है, कि कितने लड़के कहाँ ट्रेनिंग कर रहे हैं। झूठी वीडियो नहीं बनाता मैं, इसी वीडियो के साथ बीस तीस हजार व्यू भी ले सकता था। देखो हरियाणा में इतने वो हैं, सुबह मैंने मंगवा लिया था डाटा, सुनारिया जेल में कितने हैं, उसमें कितने, वो जेल में नहीं सॉरी <laughs> वहाँ ट्रेनिंग पे, और जेल में तो क्यों जाए भाई बेचारा। उनतालीस सौ कुछ बच्चे ओवरऑल ट्रेनिंग पे हैं, ठीक है ना। हाँ, पाँच हज़ार में से तो वेटिंग की खूब लगेगी, घबराना नहीं है। जिनमें से आपके बटालियन नंबर एचपी मधुबन करनाल में बटालियन एक में छः सौ आठ गए हैं, छः सौ चालीस दूसरी में गए हैं, चौथी में छः सौ चालीस गए, तीन में छः सौ साठ, गुड़गांव में एक सौ छत्तीस, फरीदाबाद में चार सौ सत्रह, पंचकूला में तीन सौ पचहत्तर, यमुनानगर एक सौ, मतलब टोटल आरसी भोंडसी में ग्यारह सौ आठ गए हैं। मतलब टोटल ओवरऑल में वीडियो बना दूंगा, कुछ नहीं है, बहुत वेटिंग लगेगी। चलो अगला क्वेश्चन, तो सड़क की बात करते हैं। हरियाणा में सड़क कौन से नंबर पर है? हरियाणा सड़क में बताना, सड़कों की लंबाई बताना हरियाणा में। तो सड़क सप्ताह, राइट आंसर बी। सड़कों की लंबाई कितनी है? छब्बीस हजार छह सौ पिचानवे किलोमीटर। एनी डाउट? और there are total number of national highway, national highway 34, लेकिन नया भी बना है। क्वेश्चन पूछे कि 35वां नेशनल हाईवे कौन सा बना है, तो 35वां नेशनल हाईवे बना बेटा एक सौ बावन डी। समझ में आया? फिर एक और करंट का क्वेश्चन बन गया, एक और करंट का क्वेश्चन बन गया। क्या बन गया कि हरियाणा एक भारतमाला योजना बन रही है, भारतमाला योजना भारत सरकार के द्वारा। कैसी योजना है वो देखा, पता है भारत माता का मतलब ऐसे माला नीचे से शुरू लेकर ऊपर ऐसे ऐसे भारतमाला, पूरे भारत में ऐसे नेशनल हाईवे बनाए जाएंगे। तो उसमें उसके अंडर हमारे यहाँ हरियाणा में 5 नेशनल हाईवे आ जाएंगे, तो टोटल हमारे वो जो नेशनल हाईवे की संख्या 40 हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्वेश्चन बनेगा कि भारत माता योजना के तहत हरियाणा में कितने नेशनल हाईवे नए बनेंगे? भारतमाला योजना के तहत तो कितने बनेंगे? 5 बनेंगे बेटा। एनी डाउट? तो कर लेना, ठीक है। सबसे बड़ा छोटा नेशनल हाईवे बताओ कौन सा है हरियाणा का सबसे छोटा नेशनल हाईवे बताओ। बड़ा तो सबको याद है कि सबसे बड़ा तो नेशनल हाईवे एन एच नाइन है सर, 6 जिलों से होकर गुजरता है सर, 285.6 किलोमीटर लंबाई है। सबसे ज्यादा जिलों से कौन सा हाईवे गुजरता है? सबसे ज्यादा जिलों से कौन सा नेशनल हाईवे जाता है बेटा? नेशनल हाईवे 44, जो कभी एन एच वन और एन एच टू हुआ करता था, दो सौ पचहत्तर पॉइंट किलोमीटर, दो सौ पचहत्तर किलोमीटर। सबसे छोटा नेशनल हाईवे कौन सा बताया? किसी ने नहीं बताया, 5, गलत है बेटा। हो जाएगी ग्रुप डी की तैयारी, टेंशन मत ले, ईमानदारी से मेहनत करना जितनी हमारी टीम मेहनत करती है। इकोनॉमिक सर्वे के क्वेश्चन आएंगे, मैं करवाऊंगा इकोनॉमिक सर्वे इसमें। अभी तो 11वें क्वेश्चन पे आए मेरे भाई, 60 क्वेश्चन है और 60 क्वेश्चन में haryana current affairs और हरियाणा जीके सब खत्म कर देंगे। 148 ए है बेटा सबसे छोटा, 148 ए सिर्फ 5 किलोमीटर लंबा है, नोट कर लो। जो बाकी आप बता रहे हैं वो गलत है, 6 ए सब। 148 ए गुड़गांव दिल्ली को जोड़ता है, 5 किलोमीटर लंबा, सिर्फ 5 किलोमीटर। समझ में आया? Any doubt? Sonu Goswami sir मैं राजस्थान से हूँ। राजस्थान अड़ो हो? हाँ कोई नहीं, ठीक हो, राजस्थान अड़ो हो गए तो ठीक हो भाई हो, ठीक है। और क्या क्वेश्चन पूछ सकता है सड़क से, हरियाणा में सड़क के बारे में? सड़क, सड़क कितनी परसेंटेज है ओवरऑल? एक पॉइंट उन्नीस परसेंट सड़क है ना हरियाणा में। यूएसए टॉप पर है, भारत का तीसरा नंबर है सड़क परिवहन में। कभी दूसरा हुआ करता तब चाइना आ गया बीच में। पांच है जिद्दी जाटनी, पांच नेशनल हाईवे में। हाँ, हरियाणा परिवहन का राष्ट्रीयकरण भाई, राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ बहत्तर, हरियाणा परिवहन का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ बहत्तर। बाकी देखते हैं, और कोई क्वेश्चन पूछना हो सड़क के बारे में। चौवालीस कितने जिलों से होकर गुजरता है? हाँ बेटा क्वेश्चन पूछा करो। देखो चौवालीस सात जिलों से होकर गुजरता है। पलवल, फरीदाबाद, दिल्ली आ गया बीच में, सोनीपत, पानीपत, पानीपत से आगे कौन? करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला, ऐसे सात जिलों से होकर गुजरता है एन एच चौवालीस, दो सौ पचहत्तर किलोमीटर। पूछा करो, ठीक है। और कोई क्वेश्चन पूछना हो? छह नहीं सात बेटा, सात के साथ बता तो दिए। छह से तो वो भी गुजरता है हमारा सबसे बड़ा। इससे पता है कि क्वेश्चन नेशनल हाईवे का क्वेश्चन याद किया करो। कोई भी पर्यटक स्थल हुआ उसके बारे में पूछ लेगा। जैसे तिलियार झील कौन से नेशनल हाईवे पर है? ग्रीन में ब्लैक नहीं दिखता, तो इसमें दिखता कौन सा है? लाल दिखेगा? स्टेट हाईवे लाल भी नहीं दिखता, तो पीला ही दिखेगा, और कौन सा दिखेगा इसमें? काला दिख तो रहा है, वही बात है। दो घंटे से बच्चों को दिख रहा है, बदल गए बेटा। दो घंटे से बच्चे को दिख रहा है, अब ये बीच में आके बोल रहा है नहीं दिख रहा। चलो ये उम्र ही ऐसी बेटा, नहीं दिखेगा। चलो अगला, मैदानी भाग समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है? ये जनरल क्वेश्चन है, लेकिन पेपर में आते आते हैं और आते आते गलत नहीं होते। चलो, हरियाणा में सबसे ज्यादा टूटी फूटी सड़क बेटा जींद में है। क्या करोगे, क्या करोगे जींद में है तो? और किस किस नेशनल हाईवे का, सभी का नेशनल हाईवे का चेंज कर रखा बेटा। जींद की धरती वीरों की धरती है, जहां स्टडी मंत्रा है। मतलब स्टडी मंत्रा तो चलो मुखर्जी नगर की देन है परमात्मा के दया से, लेकिन मिट्टी तो वहीं से है ना, हरियाणा की। आजकल लोग बदल रहे हैं तो फिर भी सड़क, लोग बदलते नहीं है, लोग छुरा भी घोंप देते हैं, संभल के रहा करो। ए इसका राइट आंसर है मैदानी भाग। कौन सा मैदानी भाग हरियाणा में? हरियाणा में समुद्र तल से कौन सा भाग है? 700 से 900 मीटर। राइट आंसर। एचएससी 15 बार पूछ चुकी इस क्वेश्चन को, 15 बार। 700 से अच्छा। महेंद्रगढ़ सबसे बैकवर्ड नहीं है, महेंद्रगढ़ पैसा इन्वेस्ट करता है, उसको ये नहीं है कि 2 रुपए का कोर्स आ गया ले लिया। महेंद्रगढ़ आरपीएस यदुवंशी सूरज बहुत तकड़े तकड़े स्कूल जो एक महीने की फीस बच्चे की दस दस हजार रुपए पे करते हैं। महेंद्रगढ़ का आदमी अगर 20,000 रुपए किसी प्राइवेट कंपनी हीरो होंडा रेवाड़ी वाला में कमाता होगा, अपने बच्चे के एजुकेशन पर 15,000 रुपए इन्वेस्ट कर देता है, सूखी रोटी खा के टाइम पास करता है। ये की तरह दारू पी के बच्चों की देखभाल भी ना करे। टॉप पर है महेंद्रगढ़ रेवाड़ी एजुकेशन 91.44%। How you can say Mahendragarh is पिछड़ा? औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा हो सकता है कि उद्योग नहीं है। सब इंस्पेक्टर की भर्ती में 400 है तो 400 का रेशो निकालोगे तो 50 से 60 महेंद्रगढ़ के मिलेंगे, अकेले महेंद्रगढ़ के, अकेले महेंद्रगढ़ के 50 400 में से। इतना बड़ा डाटा है, छोटा डाटा नहीं है। एजुकेशन पे इन्वेस्ट करते हैं। हेलो, हम्म, करवा दे तू, मैं बैर हूँ, करवा दे, करवा दे। ला मैं वो फाइल भेजूँ, कर दे थोड़ी, मैं भेजूँ तेरे थोड़ा 2 मिनट आएगा। तब तक अगला आंसर दो, मैं कुछ काम करके आता हूँ। बताओ फटाफट अगला क्वेश्चन देखो। प्रदीप, गाड़ी के फाइल है, 22 नंबर फाइल, माइक ले जितने। सर जी शिक्षा व्यवस्था गिर रही है, कुछ बोलो, कहाँ गिर रही है?
रोड तो चल, फोन कर लिए एक बार मेरे द्वारा। अरे शुरू आज पहले पीछे वाला का आंसर देता हूं मैं, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। देखो हरियाणा में जो लंबाई है मैदानी वाली, इसका रीजन क्या है? समुद्र तल 700 से 900 मीटर। दो ही चीजें याद रखना, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये शिवालिक, ये अरावली, ये समुद्र तल, ये हमारा मैदानी भाग है सबसे बड़ा। यहां से घग्गर होके पास जाती है और यहां से यमुना जाती है। तो ये मैदान है तिरानवे पॉइंट छिहत्तर प्रतिशत, ध्यान रखना। ये हमारी यमुना है, और यमुना कितनी सीमा बनाती है? पूर्वी सीमा बनाती है। और ये कौन सी घग्गर? पश्चिमी सीमा बनाती है। तो यहां पर 1514 मीटर करो और यहां पर छह सौ बावन मीटर ढोसी की पहाड़ियां नारनौल के कुलताजपुर गांव चौंद ऋषि से संबंध रखती है, ठीक है। हाइट के एक तो ये क्वेश्चन है 700 से 900 मीटर, और एक है छह सौ बावन मीटर, एक 1500। एक अनकई दलदल है बेटा, हरियाणा का सबसे निचला हिस्सा है अनकई दलदल, ये 200 मीटर से 300 मीटर आएगा। बंद कर दो। हाँ, तिलियार झील बेटा नेशनल हाईवे एन एच नाइन पर है, ठीक है। तो हरियाणा का सबसे जो निचला हिस्सा है वो अनकई दलदल है, ध्यान रखना इस बात का। और अनकई दलदल सिरसा में ही पाया जाता है सिर्फ, और किस नदी के द्वारा बनाया जाता है? You can say Ghaggar rivers के द्वारा इसको बनाया जाता है। कर लोगे? एनी डाउट? कर लोगे? चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्या क्वेश्चन था? निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक भाग सबसे बड़ा है? ये क्वेश्चन आता है आराम से। सबसे बड़ा प्राकृतिक भाग कौन सा है? हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया है? Which national highway situated in Haryana only? ये तो नहीं पता भाई राजकुमार, देख के कर लेंगे। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सा प्राकृतिक भाग सबसे बड़ा है? अब इस क्वेश्चन पे गुरुजी ऐप पे लाइव क्लास नहीं चल रही, संडे था आज, आज कैसे चलेगी? बताओ इसका आंसर। देखो ध्यान से आराम से। अंकित मिर्जापुरिया रेतीला, ओ मेरे शेर, इसका राइट आंसर मैदानी भाग है, अभी बताया तो था। कितने भागों में बांटा जाता है हरियाणा को? आ जाओ, हरियाणा के आठ भाग हैं। अच्छा सर, हाँ, डॉक्टर जसबीर की एक पुस्तक है एन एग्रीकल्चरल जियोग्राफी ऑफ हरियाणा, इसमें हरियाणा को आठ भागों में बांटा है, समझ में आया? और सबसे छोटा भाग बड़ा भाग पूछ सकता है। नंबर एक शिवालिक, उत्तर पूर्व में स्थित है, हरियाणा के कुल क्षेत्रफल का एक पॉइंट सड़सठ परसेंट हिस्सा है। दूसरे नंबर पर गिरिपाद मैदान है जो तीन डिस्ट्रिक्टों में फैला हुआ है, यह हरियाणा का सबसे छोटा हिस्सा है, समझ में आया? सबसे छोटा हिस्सा गिरिपाद मैदान, सबसे उपजाऊ है लेकिन। तीसरा जलोढ़ मैदान, सबसे बड़ा जलोढ़ मैदान। चौथा बाढ़ का मैदान, मारकंडा द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को बेट, वो खुली पिछली सीट पे रखी थी जो, हाँ वो अपने आप ले लेगा सुभाष। पांचवा बालू युक्त टिब्बे। तीसरा छठा तरंगित बालू मैदान, मतलब बाल, बालू भी होगा और मैदान भी होगा। सातवां अनकई दलदल और आठवां अरावली। ये आठ भाग हैं, ध्यान रखना इस बात का, कहीं गलती करके आ जाओ। सबसे छोटा अनकई दलदल नहीं कह सकते बेटा, अनकई दलदल सिरसा में बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है और ये सिर्फ पैंतीस से चालीस किलोमीटर है। क्लियर नहीं है, क्लियर तो मैंने लिखवाया ही नहीं, जो लिखने की बात है वो लिख। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछेगा अनकई दलदल कहां है, बस डिस्ट्रिक्ट होंगे चार, आंसर देना सिरसा। क्वेश्चन पूछेगा लाल मिट्टी कहां पाई जाती है, आंसर देना सिरसा, बस ठीक है, ऐसे आंसर देना है। समझ में आया? ठीक। अरावली आंसर देना है किस साइड है, दक्षिण पश्चिम में स्थित है सर। कितने डिस्ट्रिक्टों में फैला हुआ है? छह जिलों में फैला हुआ है सर। सबसे ज्यादा सर गुरुग्राम में फैला हुआ है। हरियाणा के कुल क्षेत्रफल का कितने परसेंट है, जो क्वेश्चन बन रहे हैं उन्हीं को बता रहा हूं मैं। कुल क्षेत्रफल का 3.09% हिस्सा है अरावली। सब दक्षिण हरियाणा की ऊंची चोटी अरावली पे ही है। दक्षिण हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी? छह सौ बावन मीटर, वही नारनौल कुलताजपुर गांव, ढोसी की पहाड़ियां।
लेकिन इसका संबंध पूछ लेता बेटा किस ऋषि से, जो तुम च्यवनप्राश खाते हो ना, च्यवन ऋषि से इसका संबंध है। बस ये आठ भाग हो गए। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहो फटाफट। अब आगे ना बच्चे आठ बज गए होंगे, आठ बजने वाले होंगे, इनको पता नहीं था छह बजे क्लास आज, क्योंकि इनका ध्यान कहाँ है, मैच पर है। हम्म और जिसका ध्यान मैच पर है बेटा तो जिंदगी मैच खेल जाएगी। हम्म और अरावली थ्री पॉइंट, शिवालिक एक पॉइंट सड़सठ। और एक बार इसने मैच खेलना शुरू कर दिया तो समझ में भी नहीं आएगा हमारे जीवन में चल क्या रहा है। चलो बाकी मर्जी है भाई आपकी। मैंने बताया, मैंने कल स्पेशल बोला था कि छह बजे क्लास होगी, और कैसे बताऊं, हम्म? टेलीग्राम पे डाला कि आज क्लास है, और अब क्लास तक कितने हजार क्वेश्चन हो चुके होंगे भाई बताना दो घंटे में। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ कर लोगे तो अरावली की पहाड़ियों का शुष्क मैदान हरियाणा में तीन। अरावली के बारे में कुछ एक और क्वेश्चन है। भारत सरकार के द्वारा अरावली ग्रीन वैली प्रोजेक्ट छेड़ा गया अभी। अरावली ग्रीन वैली प्रोजेक्ट क्या है ये, कहां से शुरू हुआ? गुरुग्राम से। पूछ लेगा किस डिस्ट्रिक्ट से, और इसकी शुरुआत किसने की, मतलब इसका जो उद्घाटन है वो किसने किया? भूपेंद्र यादव ने। और भूपेंद्र यादव कौन है? केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय मंत्री भूपेंद्र यादव। टिकली गांव से कहां तक जाएगा ये? गुजरात के पोरबंदर तक। कितनी लंबाई है इसकी ग्रीन पोरबंदर? पांच किलोमीटर चौड़ा, चौड़ाई में, और चौदह सौ साठ प्लस किलोमीटर लंबाई में पेड़ पौधे लगेंगे ताकि प्रदूषण ना फैले, अब जोर होती रहे सीओ टू गैस। समझ में आया? तो उसका नाम है Aravali green valley project. Question पूछेगा हरियाणा के किस जिले से शुरुआत हुई, वहां पर ऑप्शन होगा।
मैच में बारिश आ रही है, मैच वाले क्या सिखा रहे हैं? ड्रीम इलेवन सट्टा खेलो बच्चों, आने वाली पीढ़ी, क्योंकि पीढ़ी फॉलो करती है। हाउस वाइफ भी है जी, पढ़ने वाले काम भी करना पड़ता है घर का। अच्छा, घर का काम भी करना पड़ता है, जो पता ही नहीं था। चलो कर लोगे? कर लेंगे सर। अगला क्वेश्चन, इंदौरी पहाड़ी स्थित है। कितना प्यारा क्वेश्चन है, है ना। मैंने सांस मार रखा था मैच पे ही तो कि मैं इतनी मेहनत करूं और बच्चे मैच देखें। ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इंदौरी कितने किलोमीटर है इंदौरी की नदी? इंदौरी पहाड़ी मेवात में है। मेवात जिला कब बना? बीसवां जिला बना होगा ना हमारा, 2005 में, अप्रैल 2005 में। इसका नाम रखा चौटाला ने सत्यमेवपुरम, फिर इसका नाम रखा मेवात, और अब इसका नाम है नूह, और अब इसका नाम भी बदलेंगे, देख लियो। चार मतलब अप्रैल को हुआ था, ठीक है, बीसवां जिला मेवात। इंदौरी नदी है एक, इंदौरी किले से निकलती है, लंबाई एक सौ अट्ठानवे किलोमीटर, और ये साहिबी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। अब जो नया बच्चा जो हरियाणा जी के पढ़ रहा है, उसको पता कितना गुस्सा आ रहा है, उसको ये नहीं पता कि साहिबी है कौन, वो तो बस ये लिख रहा है साहिबी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। चार अप्रैल लिख लो बेटा, लो चार अप्रैल लिख लो, ठीक है, तीन अप्रैल लिख लो, जो भी मर्जी। अब नया बच्चा सोचेगा कि ये साहिबी कौन है, सहायक नदी तो लिखवा दी, क्यों तो आएगा ना गुस्सा। एक सौ अठानवे किलोमीटर बेटा। शिवम बोल रहा है जिंदाबाद जिंदाबाद, भाई जिंदाबाद जिंदाबाद रहेगा, हमें क्या दिक्कत है। तुम क्या कह, कहना क्या चाहते हो? वो दिन गए जब हमें गुस्सा आता था, ठीक है ना। हाँ, अब वो दिन गए क्योंकि अब नहीं आता गुस्सा। और जिंदाबाद तो सिलेक्शन बताते हैं, फेसबुक का पेज बताता है मेरे वाला। क्यों भाई, करना एक बार स्वागत भाई का। हम्म, करिए थोड़ा सा।
चलो नहीं रहने दो, रहने दो, इसके कहने से क्यों हम ऐसे लोगों के मुंह नहीं लगना चाहिए। साहिबी के बारे में भी बताऊंगा, टेंशन मत लो, कोई नहीं, नहीं किसी के बारे में नहीं। पचास किलोमीटर नहीं आएगा सुमित, गलत पढ़ लिया बेटा आपने। आपका कोचिंग जिंदाबाद है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, नाम दूसरी चीजों पे ध्यान दिया करते। समझ में आया? दस हजार क्वेश्चन मैं इस लाइन क्लास में पढ़ा दूंगा, दस हजार। और जो बच्चे दो घंटे से देख रहे हैं उनसे पूछ भी लेना। और फिर पाँच छह घंटे की साइंस की क्लास लूंगा, पाँच सात हजार उसमें करवा दूंगा। समझ में आया? और बता, आपकी कोचिंग जिंदाबाद रहो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, डोंट वरी। और ना हम इन चीजों से जलनखोरी करते, क्योंकि जो जलते हैं वो बुझते हैं, चाहे दिया हो, अभिनय सर वाली बात है। आ जाओ, तो साहिबी नदी के बारे में जो बच्चे नए उनसे देखो, सीटी में तीन क्वेश्चन आए हैं साहिबी नदी के बारे में, ठीक है। हाँ, कोई हर एक आदमी का अपना एक धंधा होता है, करो आराम से, दूसरे की दूसरे की बुराई करके हमेशा जीवन में वही आगे बढ़ता है जिसके खुद में दम ना हो। मेहनत करते रहो, जिंदगी में आगे बढ़ते रहो, चाहे पड़ोसी हो चाहे रिश्तेदार हो, बस, ठीक है। हाँ, एक सौ बीस किलोमीटर लंबी बेटा ये, सब अपना मेहनत का खाते हैं। दक्षिण हरियाणा की सबसे लंबी नदी, महत्वपूर्ण बोलोगे इसको, दक्षिण हरियाणा की सबसे महत्वपूर्ण नदी है, ठीक है भाई नए बच्चों, सबसे महत्वपूर्ण नदी एक सौ बीस किलोमीटर। कहां से आती है ये? रेवाड़ी मान लिया हमने बड़ा, या मेवात की पहाड़ी बोलो, बहरोड की पहाड़ी बोलो, नीमच की पहाड़ी बोलो, सीवर की पहाड़ी बोलो, जयपुर की पहाड़ी बोलो, पांच नाम है जहां से आती है और कहां से, रेवाड़ी से प्रवेश करती है। अब सिटी में आया था कि मसानी बांध किस जिले में है? मसानी बांध रेवाड़ी में है सर, बस। अब ये झज्जर गुड़गांव में होती, यहां पर ओखड़ा, दिल्ली में ओखड़ा बांध बनाती है, नजफगढ़ के पास यमुना में मिल जाती है, बात खत्म। इसका प्राचीन नाम जो है, या इसको कह सकते हो उपनाम, जो इसको बोला गया था वो आपका बोला जाता था। क्या बोला जाता था? आपका, बस। अब इंदौरी इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, इंदौरी इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है ना, दक्षिण अंदर। तो क्वेश्चन पूछेगी इसकी सबसे बड़ी, जैसे घग्गर की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं ना। एक सौ अठानवे का मतलब सुमित बेटा वो राजस्थान से होकर आई है ना, टोटल। साहिबी हरियाणा में लंबी चलती है, पानी का जो सिंचित क्षेत्र है वो ज्यादा है, इसीलिए दक्षिण हरियाणा की महत्वपूर्ण नदी है। सुमित चौधरी, आप क्वेश्चन की लैंग्वेज को नहीं समझ रहे। मनोहरपुर और जीतगढ़ से निकलती है, सीकर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। ये मुझे नहीं पता था, पता है मेरे को किसने बताया? राकेश यादव सर है मैथ वाले, आपको पता ही होगा, ये ससुर जी हैं और सर भी रेवाड़ी से ही हैं। और जब मैं बुक लिख रहा था पहली बार, जब 2017-18 की बात है हरियाणा की, तो मेरा जो प्रूफ रीडिंग कर रहे थे हम साथ साथ, तो सर के साथ मेरी अच्छी बनती थी जो उनके ससुर थे, तो इस पर खूब बहस हुई थी हमारी। हाँ सर ये बहरोड की पहाड़ियों से निकलती है, सर माँ नीमच की पहाड़ियों से निकलती है। पब्लिकेशन वही देखते हैं सर के ससुर, पता क्या बोले, बोला सुनील तुम तन बेरा खोनी, मैं उड़ेगा हूं, या सीकर डिस्ट्रिक्ट में तो आवा है और नुनू, मतलब उसकी पूरी गामा के नाम भी बता दिए, वह अपना गामा के नाम का के मेरा है। तो बहरोड, नीमच और जयपुर की पहाड़ी, मेवात की पहाड़ी, चार क्वेश्चन याद रखना, कोई भी आपसे पूछे। और सर ने तो गांव के नाम भी बता दिए थे ऐसे, टी टी, बोले ये गांव आओगा, क्यों उसी साइड पड़ गया ना, रेवाड़ी साइड। हाँ, बहरोड सेवर दोनों सही है, कोई ऑप्शन आए वो इन पांचों में से कर लोगे? चलो। और वो कौन सी नदी है जो एक ऋषि की, भृगु ऋषि की नदी की पतलियों से निकली? बताओ। आजकल वालियों को ढीड आती है, ढीड निकलती है, या फिर एक और आता लिक्विड, और एक ऐसी ऋषि, ऋषि था भृगु, इसकी पत्नी थी पोलिमा, वो रो पड़ी एक बार, उसके नेत्रों आंसुओं से नदी निकल पड़ी। बताओ भाई। और आज वो रो पड़ी कि मेरे सूट कौन दुआंदा। सुनीता नंदर तन तो वो ऐप नहीं इंस्टॉल कर रखी थी, तन तो ऐप भी डिलीट कर रखी थी आंसुओं से। तो कौन सी है? दोहान नदी है। तन तो ऐप भी डिलीट कर दी थी, दोहान नदी है भाई। एग्जामपुर भाई राम राम, एग्जाम will Ram Ram, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछेगा दोहन नदी किस ऋषि के पत्नियों से निकली? चार ऋषि होंगे, चावंद ऋषि आ जाएगा, भृगु ऋषि आ जाएगा, रामदेव ऋषि आ जाएगा, कोई भी आ जाएगा, ठीक है ना। कर लोगे। अगला क्वेश्चन कर लोगे। हरियाणा दूरदर्शन ये शिफ्ट कर दिया भाई, कब किया ये बताओ फटाफट।
बताओ। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहो फटाफट, आज आपकी और मेरी मेहनत काम आ रही है। जय हिंद भाई। घग्गर की सबसे बड़ी सहायक नदी सरस्वती, गंगा की सबसे बड़ी सहायक यमुना, और इस साइड साइबी की सबसे बड़ी सहायक नदी इंदौरी। तीनों याद रखना। बैच नहीं चलता, राजनीति चलती आजकल तेरे अंदर ज्यादा, ठीक है ना। हाँ, राजनीति का शिकार होने के बाद ऐसे ही होता है। चंडीगढ़ शिफ्ट हो गए, हो गए तो चलो अगले बताओ। 15 जनवरी 2023 को शिफ्ट हो चुका है। हरियाणा हिसार में कब खुला था? पहले बताओ भारत में दूरदर्शन की शुरुआत कब हुई? भारत में दूरदर्शन की शुरुआत कब हुई? और एक ऐसा देश बताओ जिसने एफएम रेडियो ही बंद कर दिया। रेडियो वाले ना खा लिए, एफएम रेडियो बंद करने वाला देश। गिन लियो 10,000 क्वेश्चन, तनिषी 2 घंटे से पढ़ा रहा हूं, 10,000 क्वेश्चंस। भारत में दूरदर्शन की शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ में होती है दिल्ली से, ध्यान रखना इस बात का, समझ में आया? और एफएम रेडियो को बंद करने वाला हिसार कब बना? सुषमा स्वराज आई थी ना 1 नवंबर को। अरे 1 नवंबर को आई थी, 1 नवंबर 2002 सुषमा स्वराज उस समय सूचना एवं प्रसारण मंत्री हुआ करती थी। एट प्रेजेंट सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर है, खेल मंत्री, ब्रॉडकास्टिंग मंत्री। ओ सुनीता बहन मैं अच्छी तरीके से जानता हूं, ठीक है। तो चंडीगढ़ इसको शिफ्ट कर दिया गया है दूरदर्शन के अंदर को। एफएम रेडियो करने वाला कौन है पहला देश? That is Norway, Anurag Thakur है, ध्यान रखना इस बात का। आप और प्रीमल सर बेस्ट हो। चलो भाई अच्छी बात है, किसी अच्छे आदमी से तो तुलना की। हाँ, हरियाणा दूरदर्शन के अंदर कर लोगे। और कोई क्वेश्चन करवाना हो इसमें दूरदर्शन में? हमारे यहाँ 1923 में एफएम रेडियो आया था, धरती पहली मूवी आई थी, फलाना आया था, दिखड़ा सब हम आपको पता है, ठीक है ना। सुषमा स्वराज हुआ करती। जय बाबा के सिस्टम हैंग कर दिया, चलो कर लोगे। हमारे आकाशवाणी भी है 3 आकाशवाणी केंद्र स्टडी मंत्रा से बोल रहे हैं। आर के एच रोहतक सबसे पुराना है, 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर, कुरुक्षेत्र उन्नीस सौ इक्यानवे और हिसार उन्नीस सौ निन्यानवे। और ये जो दूरदर्शन केंद्र है ये अपने स्टूडियो से मात्र 300 मीटर भी दूर नहीं है। अब तो चला गया बेचारा, अब क्या बचा है यहाँ। चलो कर लोगे दूरदर्शन केंद्र। और क्या बताना था यहाँ पर, अब तो ब्रॉडकास्टिंग दूरदर्शन, इसमें कौन से फिजिक्स का कौन सा लॉ यूज होता है तनिषी? फिजिक्स का कौन सा फिनोमिना यूज होता है?
कहाँ गए ये क्वेश्चंस? हाँ, ये जो हम ब्रॉडकास्टिंग होते हैं इसमें फिजिक्स का कौन सा फिनोमिना यूज होता है तनिषी सर? फिर प्रीमल सर का गारंटी बेच के क्यों पीटो हो? फिर पीटना मैं तो कहूँ ही भी कहूँ, अच्छा प्रीमल सर तो भेज दिया वीडियो। मैं गारंटी को नहीं होती किसी भी चीज की, ठीक है, को नहीं होती। जय मां सरस्वती योगेश तंवर भाई, ईब भी कहूं मैं तो फिर हर स्टेटमेंट ना चेंज करूं मैं। मैं गारंटी बैच शुरू करूं स्टडी मंत्रा में, दस हजार फीस करूं और पांच सात करोड़ रुपए भी इकट्ठे कर लूंगा और दिखा दूंगा लाइव कितने करोड़ रुपए आएंगे। ये करूंगा मैं उन पैसे का। आत्मा जब तक ये नहीं माने ना कि ये संतुष्टि के पैसे नहीं, तेरी मेहनत के नहीं है, कोई फायदा नहीं होता। संतुष्टि दुनिया का सबसे बड़ा एक IG, inspector general of police rank की महिला आईजी का रैंक छोड़ के कृष्ण की आराधना में लग जाती है। हाल ही की बात है वो तो, ठीक है ना, होती नहीं। मैं मेरे सगे भाई का एडमिशन करा दूंगा भाई, कोई कोचिंग करवाती हो तो और बताओ। और ऐसा भी नहीं है कि नकद हो, हरियाणा के नौ दस पेपर क्लियर कर चुका है छोटे वाला, कभी छोटे मोटे करे हैं, बच्चा ही अभी तो ज्यादा बड़ा नहीं है, ये भी नहीं नकद है। हरियाणा दिल्ली के सात आठ एग्जाम क्लियर कर चुका है वो। मैं भेज दूंगा उसी कोचिंग में जो लेती हो, नहीं हुआ फिर मेरे पीस पे पैसे वापस लूंगा, ठीक है। और फीस चाहे दस की बजाय तीस हजार ले, चालीस हजार भी ले लेना। प्रैक्टिकल बात किया करो यार, कमाल करते हो, माटी थोड़ी कुटूं या तो मैं बुराई करता हो। मैं इनको कहूं मैं नहीं लेंदा गारंटी। कई बच्चे फोन करे जी गारंटी है, हमें मेरे तो रखो नहीं, तो इसलिए मैं बोलता हूं चमचागिरी नहीं आती, कोई बात नहीं, चमचागिरी नहीं आओ तो फालतू की बकवास नहीं करनी, अपना पढ़ाई कर, ठीक है। जहां चमचागिरी करनी वहां कर, पढ़ाई करो भाई। आप बताओ सुशील, पढ़ाई कर ले, सिर्फ पढ़ाई करो, सिर्फ पढ़ाई। तो ये आंसर बताओ फटाफट। मुक्त खसरा और रूबेला, आजकल पानी और दूध ध्यान से पिला करो, क्योंकि पहले तो दूध पिलाने वाले सांप होते थे, आजकल तो खसरा और रूबेला दिसंबर 2023 दिसंबर, इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अरे कुछ नहीं होता, लेजर बन जाता है चश्मे का, चश्मे की टेंशन मत लो उसकी। बताओ फटाफट, खसरा और रूबेला का ब्रांड एम्बेसडर बताओ हरियाणा में, इसका आंसर तो तुम कर लोगे।
सारे ब्लॉक हो जाएंगे जो भी फालतू बोलेगा, ठीक है ना। मुझे पता है जोन जिसका चेला है, आराम से पढ़ाई कर लो। बताओ फटाफट। हाँ तो मैं बस इंसानियत के नाते अपना ब्लॉक होते हुए टाइम नहीं लगेगा, पढ़ाई कर लो। क्यों भाई, हमारे टीचर मर गए, साइंस के हमारे पास चार टीचर हैं, पहले को दे तो इसका आंसर बताओ फटाफट। हेलो, मानुषी छिल्लर नहीं है, गौरी शोरायण है। गौरी शोरायण इसकी ब्रांड एम्बेसडर है और ये खसरा और रुबेला वायरस द्वारा होने वाले रोग हैं। वायरस की खोज बताओ फटाफट और मुक्त होने का लक्ष्य बताओ फटाफट। इसका आंसर गौरी सोरायण। और गौरी सोरायण कौन है? शूटिंग की खिलाड़ी है और शूटिंग की खिलाड़ी है चंडीगढ़ की है, लेकिन हरियाणा के मूल किसकी है फटाफट बताइए। अरे तो दूध तैयार की मैराथन लेकर बताइए। इवानोवास्की, गुड शाबाश, इवानोवास्की ने इसका खोज की थी, ठीक है। हाँ तो हर हमने क्या किया, हरियाणा सरकार ने हर एक चीज का लक्ष्य रखा है। हर घर नल, ये रुबला पानी, हर घर नल, हर घर बिजली, हर ये जो लक्ष्य है, एक आधा क्वेश्चन इसको याद कर लियो, ठीक है। टेलीग्राम पे मैं डाल भी दूंगा, दस बारह लक्ष्य। नाजी मानुषी छिल्लर है, मानुषी छिल्लर कौन ही? रुबेला और खसरा की ब्रांड एम्बेसडर गौरी शोरायण है। मानुषी छिल्लर को एड्स के प्रति जागरूकता का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। मानुषी छिल्लर को एनीमिया मुक्त हरियाणा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। That's it, ठीक है, और कुछ नहीं। तो यार मैं बता देता, गौरी शोरायण है इसका, ठीक है ना। हाँ मैं क्यों पीछे पड़ता, मेरा मना कौन सी गौरी शोरायण हमारा टाबर में तो पड़ा है। आ जाओ। दो हज़ार तेईस अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव अभी भी बताया था, बताओ। तो चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस दो हज़ार तेईस की थीम, हरियाणा राज्य की झांकी की थीम क्या थी? अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। पिछली की थी हरियाणा खेलों में नंबर वन, जिस पर नीरज चोपड़ा की फोटो और बजरंग पुनिया की फोटो थी। इसने पूछा तो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहां किया जाएगा, तो राइट आंसर कहां जाएगा? अभी अभी बताया था ऑस्ट्रेलिया। दो हज़ार बाईस का पूछे कनाडा। और पहली बार अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कब बनाया गया बताओ फटाफट। पहली बार अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव किस देश में बनाया गया?
बताओ फटाफट, पहली बार अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव किस देश में मनाया गया? फटाफट बताओ। और अगला कब मनाया जाएगा 2024 वाला? सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहे फटाफट। 2019 में बनाया गया था बेटा, जून 2000 में आईपीएस ऑफिसर मॉरिशस। गुड, शाबाश, गुड गुड गुड। टेलीग्राम का लिंक नीचे बेटा। और 2000 ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। वैसे उन्नीस सौ सतासी में इसकी शुरुआत होती अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव की। समझ में आया? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ। सोनीपत का पहला पुलिस कमिश्नर किसे बनाया गया? एस के मित्तल, शमशेर करोसिया, विभान। और कब बना? पुलिस कमिश्नरी क्या होती है? हमारे यहाँ पुलिस रेंज जब हरियाणा बना, right answer you N can say B Satish Balyan. तो पुलिस रेंज जो होती है वो एक थी जब हरियाणा बना, ध्यान रखना, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा बना तो पुलिस रेंज एक थी। कौन? बेटा सिर्फ एक थी, सिर्फ एक थी। और यहां पर पहली जेल भी हिसार आएगा, जो पहली जेल है ना हिसार में, हिसार ही आएगा, ध्यान रखना इस बात का। और जेल वर्तमान में सत्रह तो हमारी वो है और तीन सेंट्रल हैं, और जो हिसार वाली है वो सेंट्रल जेल है, ध्यान रखना, रेंज एक ही आएगी। और पुलिस रेंज वर्तमान में पांच है। और पुलिस कमिश्नरी जो बोलते हैं कि सर ये पुलिस कमिश्नरी, देखो होता क्या है, पुलिस कमिश्नरी ये चार हैं, क्या है? जीएफ, पीके सोजा, गर्लफ्रेंड पीके सोजा, जीएफ का मतलब पीके क्या सोजा, हरियाणा जी के पी। सबसे पहला हमारा गुरुग्राम बनाया गया, उसके बाद फरीदाबाद बनाया गया, उसके बाद पंचकुला बनाया गया, और उसके बाद हमारा सो से सोनीपत बनाया गया। और सोनीपत पुलिस कमिश्नरी कब बनी फटाफट बताओ। नहीं नहीं थी अंक अमित, कमाल करते हो यार। बीसवीं पुलिस और जेल जो नूह में बनाई गई बेटा। तो हमारी ये जो सोनीपत पुलिस कमिश्नरी बनी ये कब बनी, इसकी डेट बताओ, तिथि बताओ कि ये कब बनी। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहो फटाफट।
धोलपालिया राजस्थान, धोलपालिया तो हरियाणा में है। दिसंबर नहीं है, एग्जैक्ट डेट बताया करो। और पुलिस कमिश्नरी का सबसे बड़ा जो अधिकारी होता है वो कौन होता है? सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी कौन होता है यहां पर? This is CP, commissioner of police. जैसे रेंज में सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी होता है IG, inspector general of police. सबसे बड़ा होता है डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, जो वर्तमान में कौन है? शत्रुजीत कपूर है भाई, शत्रुजीत कपूर जी हैं, ध्यान रखना इस बात का। पीके अग्रवाल। डेट बताओ, ऐसे नहीं है कि सोनीपत पुलिस कमिश्नरी सर 2000, डेट एग्जैक्ट लिखा करो, 25 दिसंबर 2022। समझ में आया? क्योंकि वहां पर डेट होगी। हाँ, जी ट्वेंटी पर कल परसों वीडियो आ जाएगी। 25 दिसंबर 2022 को नई पुलिस कमिश्नरी सोनीपत को घोषित किया था। समझ में आया? हमारे यहां 25 पुलिस जिले हो चुके हैं, ध्यान रखना इस बात का, हरियाणा में। और 25वां कौन सा बना है? डबवाली। कौन सा बना है? डबवाली। एनी डाउट? किसी को कुछ पूछना हो? 25 दिसंबर 2022 एग्जैक्ट डेट याद रखना, क्योंकि 2022 चार ऑप्शन में होगी। कर लोगे? हाँ, मानेसर, हांसी, डबवाली 25 है। अब पुलिस जिले में और जिले में कोई फर्क पता होना चाहिए आपको, पता है? पुलिस जिले का फर्क होता है कि वहां पर एसपी बैठने लगा और वहां डीसी नहीं बैठता, क्योंकि पुलिस जिले का सबसे बड़ा एक प्रशासनिक अधिकारी डीसी होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, समझ में आया? और पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी एसपी, तो डीसी के अंडर काम करता है सारी एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम। कमिश्नरी और रेंज में फर्क कुछ नहीं होता, कोई फर्क नहीं होता, बस उसको सीपी बोल दिया, उसको ये बोल दिया, अधिकारी वहीं बराबर है। वहां डी, वहां डीएसपी बनते हैं रेंज में, वहां डीसीपी बनते हैं, वहां एसपी होता है तो वहां एसीपी होता है, वहां आईजी होता है तो वहां सीपी होता है, बाकी इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर सारे वहीं होते हैं। तो इसका आंसर बता दो दिया सतीश बाल्यान, और कैसे बताऊं? हम्म सर खुल के बताओ, पूरा दिल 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 दे जा। चलो, हरियाणा सरकार किसका पानी लॉन्च करेगी? Did like you sir, Jitesh Sharma, love you भाई, बहुत सारा प्यार। चार्ट बना दूं, किस चीज का बनाऊं बताओ, उसी का बना दूंगा। अच्छा चार्ट ये दो यार, डीजीपी, डीजीपी से नीचे एडीजीपी, एडीजीपी से नीचे आईजी, आईजी से नीचे डीआईजी, डीआईजी से नीचे senior superintendent of police SP, फिर एसपी, फिर डीएसपी, और फिर इंस्पेक्टर, और फिर सब इंस्पेक्टर, फिर assistant sub inspector, head constable, constable, home guard, और फिर आज तक तो कौशल रोजगार आ गया। <laughs> ठीक है, और बताओ किस चीज का चार्ट बनाना है? फर्क कुछ नहीं होता इनमें, ठीक है, रैंक बराबर। तो सरस्वती नदी का पानी आएगा भाई अब मार्केट में, जैसे कोर्स आते हैं ना मार्केट में, तो सरस्वती का पानी कितने किस किस हिसाब से लोगे आप? आ जाओ, सरस्वती को क्यों महत्व दे रही है इतना? क्योंकि ये जो नदी है हमारी, पहली बात तो हरियाणा की सबसे, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी इसी को बताया गया है। एनी डाउट? हरियाणा की सबसे पवित्र नदी इसी को बताया गया है। अब लुप्त हो चुकी है। 120 किलोमीटर इसकी लंबाई है। निकलती कहां से है ये? हिमाचल से निकलती। कौन से जिले से निकलती है? सिरमौर से। हरियाणा में प्रवेश कहां से करती है, कोई बताएगा? सरस्वती नदी हरियाणा में प्रवेश कहां से करती है? तो यहां ये यमुनानगर से करती है भाई, डिस्ट्रिक्ट यमुनानगर। और यमुनानगर की जगह कौन सी? आदि बद्री से करती है भाई। समझ में आया? सबसे प्राचीन नदी हो चुकी सरस्वती, लुप्त हो चुकी, लेकिन इन्होंने बोला कि हम पानी लेके आएंगे, इसमें पता नहीं कहां से लेके आएंगे, ठीक है ना। हाँ, और घग्गर की सबसे बड़ी सहायक नदी है। 120 किलोमीटर इसकी लंबाई बताई गई है, ठीक है। और हाल ही में इसको पाठ्यक्रम में भी शामिल किया गया है। क्वेश्चन पूछे, हाल ही में हरियाणा की कौन सी नदी को, हाल ही में किस नदी को हरियाणा के पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है? किस नदी को पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है? तो एक तो योगा को, और नदी पूछे तो सरस्वती करके, दोनों को पाठ्यक्रम में शामिल किया गया, ठीक है। अब जैसे सबसे छोटी है टांगरी, यहां पर 50 किलोमीटर। अब टांगरी अपना जल डाल देती मारकंडा में, जिसका प्राचीन नाम अरुणाई है, ये 80 किलोमीटर लंबे। अब इन दोनों का पानी किस में डल जाता है? सरस्वती में। सरस्वती कितनी है? 120 किलोमीटर। अब सरस्वती कहती है ले बेबे घग्गर तू जा, मैं नहीं। और ये 291 किलोमीटर है, हनुमानगढ़ जिले में लुप्त हो जाती है। कालीबंगन सुना होगा ना, कालीबंगन शहर।
इसका प्राचीन नाम अरुणा है, इसका प्राचीन नाम दवैसदती है और इसको हाकड़ा बोला जाता है। मैं हो गया। और फिर सरस्वती का कल्याण बोर्ड बनाया गया 2015 में, याद होगा ना, सरस्वती कल्याण बोर्ड, सरस्वती कल्याण बोर्ड 2015। तो इसमें जो चीफ होता है वो सीएम साहब हैं और इसके जो उपाध्यक्ष हैं वो कौन है? धुरमन सिंह किरमच हैं। किरमच कुरुक्षेत्र में एक गांव है। सरस्वती कल्याण बोर्ड। एनी डाउट? किसी को कुछ पूछना हो? छठी क्लास में शामिल होगा। सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहो, ऐसे मत करो, हजार लाइक पहुंचा दो, कोड लगवा दूंगा मंत्रा फाइव जीरो। अपन पैसे की कोई भूख नहीं है। छब्बीस सौ निन्यानवे वाला तेरह सौ में मिल जाएगा, कर दो हजार लाइव। सुबह नौ बजे तक कोड लगवा देंगे हर बैच पे। और बताओ सर, मैं के के आर से हूँ। भाई सारा, सारे भारत से हैं, जी ट्वेंटी करवा दिया हमने, हैं बचा क्या है? सारा भारत अपना है। गांव, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, ये आपको छोटा बनाती है, ध्यान रखना, ठीक है। गंगा की लंबाई बताना, आप फिफ्टी बोल तो दिया, कर दो हजार लाइव। चार हजार नौ सौ निन्यानवे, दस हजार वाले पे भी मंत्रा फाइव जीरो लगा देंगे। और बताओ, अपन छोटे दिल के आदमी नहीं है, जब हजारों कोर्स फ्री कर सकते हैं तो छोटी सी बात है, दिल की बात होती है। आज मेरी आज जिंदल हॉस्पिटल में ज्वाइनिंग हुई है भाई, बेस्ट ऑफ लक। पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है भारत की सबसे लंबी नदी गंगा। गंगा आजकल प्रसिद्ध है। यमुना ग-, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। कर दो शेयर मार दो, जिसको बैच लेना बीस बीस ग्रुप में शेयर मार दो, हो जाएगी। करूंगा फिर बारह बजे तक। सर आपसे जलने वाले कुछ ज्यादा ही है। नहीं, कोई नहीं जलता किसी से, ये अपना मन का वहम होता है। सबको मिट्टी में मिल जाना है। आराम से चार आदमी आएंगे, ब-, दो भाई दो बहन, चाचा ताऊ, आराम से फूक के चले जाएंगे। ये जलन खोरी यहीं रह जाएगी, ठीक है। ये पैसा शोहरत सब यहीं रह जाएगा। और जलने वाले हमेशा बुझ जाते हैं, चाहे वो दीपक हो चाहे वो इंसान। पढ़ाते हुए चेहरे पे मुस्कुराहट लाना सबके बस की बात थोड़ी है।
हैं? अब आत्मसंतुष्ट भी तो होने चाहिए मजे में। क्या कौन सा क्वेश्चन था ये? यमुना, यमुना कहां से निकलती है? सर मारा घर अंदर को तो जानती नहीं सर, ना हमारे घर क्या ना मेरा। यहां से निकलती है उत्तराखंड से, ऐसे प्रवेश करके ऐसे ट्र, ऐसे जाती है। मॉक टेस्ट लाइव उसमें मिलेंगे भाई। सर हम शेयर कर रहे हैं, पुराने स्टूडेंट हैं। यहां से निकलती है तिरसठ सौ तीस मीटर, ये पूछ लेगा ऊंचाई कि इस यमुना नदी कितनी ऊंचाई से निकलती है, खुद की ऊंचाई पे ध्यान देते हो। कौन सी पहाड़ियों से निकलती है? बंदर पूंछ की पहाड़ियों से। तुम्हें लगता है बेटा कटते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कोचिंग वालों के साथ, सबके साथ अपनी बनती है। उत्तराखंड से दो चारों को क्या नरेंद्र मोदी जी से देश जलता है, कोई फर्क पड़ा? घंटा फर्क नहीं पड़ा मोदी जी को, चमक रहे हैं ना। राहुल गांधी जी को पड़ा फर्क, घंटा फर्क नहीं पड़ा। ताजे वाले से प्रवेश करती यमुना में। कितने जिलों से बहती है? छह जिलों से होकर बहती है। कितने? तीन सौ बीस किलोमीटर की लंबाई है इसकी हरियाणा में। सबसे ज्यादा सिंचाई ये, ये रोहतक तक सिंचाई आती है इसमें। देख कैसे बह रही है ऐसे। तो क्वेश्चन पूछेगा हरियाणा की कौन सी नदी सांप की तरह बहती है? वो भी हो सकता है कि कुछ लोग सांप की तरह डस जाते हैं। आपको पूछना कि सांप की तरह बहने वाली नदी कौन है? यमुना है। और दूसरा ये खुली खुली है, ऐसे बांध से नहीं है, ठीक है ना, तो इसको बोलेंगे खुला नाला। भारत की कौन सी नदी, या हरियाणा की भी बोल दो, खुला नाला है। यमराज की बहन जो भी हो या किसकी सगी तो वही है। सारा रिवीजन हो जाएगा, आप टेंशन मत लो, क्लास लगाते रहो, कर लोगे? चलो, सबसे लंबी नदी है हरियाणा की, ध्यान रखना इस बात का, तीन सौ बीस किलोमीटर है। सुमित सर हरियाणा जी का कोर्स बना दो। अच्छा, चार सौ निन्यानवे भी फिफ्टी परसेंट ऑफ ले हुआ, अच्छा रहा है। हरियाणा की सबसे लंबी नदी है, ध्यान रखना यही। जैसे गंगा है ना, इसी तरीके से नील नदी, अमेजन, सब रट्टा मारे बैठे हो तुम। आ जाओ लुसेंट मास्टरो, लुसेंट पी के पड़े हो, आ जाओ। राष्ट्रीय युवा हरित वर्ष कब मनाया जाता है और अब की बार कहां मनाया गया और इसकी थीम क्या थी? ताजेवाला यमुनानगर से। छह सौ होंगे तभी करूंगा ना, हजार होंगे तभी करूंगा। इतना वादा रहा जो आज तक किया, बोला है ना वो किया, ऐसा नहीं कि कुछ भी बोंक यूट्यूब पे चला गया ना। सुबह तक, सुबह नौ बजे तक कोड मिल जाएगा। और बताओ, मस्ती भरी रात। बारह जनवरी क्यों?
कहां मनाया गया बताना? पहली बार उन्नीस सौ पचानवे में मनाया गया था राष्ट्रीय दिवस। याद होगा ना बारह जनवरी का इतिहास तो सभी को कि सर बारह जनवरी अठारह को कोलकाता में हमारे महान संत स्वामी विवेकानंद का जन्म होता है, स्वामी विवेकानंद, और उन्नीस सौ दो में मृत्यु हो जाती है। तो बारह जनवरी को यह मनाया जाता है, समझ में आया? विवेकानंद। तो अब की बार की थीम क्या थी? राष्ट्रीय युवा दिवस दो हज़ार तेईस की थीम बताओ। विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत, इसकी थीम थी, ध्यान रखना बारह जनवरी को। और स्वामी विवेकानंद ने किसकी स्थापना की थी? रामकृष्ण परमहंस। शिकागो सम्मेलन कब हुआ था इनका शिकागो सम्मेलन? Dear sister and brothers, we are the Swami Chicago, ऐसे पूछेगा शिकागो सम्मेलन कहाँ हुआ? इनके गुरु हुआ करते थे रामकृष्ण, इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ठीक है ना। ऑप्शन दे दे फिर बता देंगे, Option A, option B, option C, option D, बता दो अब। स्वामी की मूर्ति नहीं होती। देखो भाई मैं उस चीजों पे बहर नहीं हूं। आर्य समाज की स्थापना मेरा अठारह सौ पचहत्तर मुंबई में हुई थी दस अप्रैल को, वो स्वामी दयानंद जी के द्वारा की गई थी। शिकागो सम्मेलन अठारह सौ तिरानवे, पक्का छियानवे में तो नहीं हुआ, ठीक। और ये तूफानी हिंदू भी कहा गया है। चलो तो ये थीम याद रखियो। चलो तो जनवरी में कौन कौन से दिवस हैं बताऊं एक बार, दिल्ली पुलिस में काम आ जाएंगे। जनवरी के दिवस पांच जनवरी, नौ जनवरी, दस जनवरी, बारह जनवरी, पंद्रह जनवरी, चौबीस जनवरी, पच्चीस जनवरी, तीस जनवरी। तो पांच को क्या है? नौ को तो प्रवासी भारतीय दिवस, दस का विश्व हास्य दिवस, भारतीय युवा दिवस, थल सेना दिवस, बालिका दिवस, मतदाता दिवस, शहीद दिवस, गांधी जी की हत्या हुई थी।
समझ में आया? ऐसे याद करना है। पांच, नौ, दस, पंद्रह, तो पांच को क्या हुआ था बता दो यार। दस भी ले लो, विश्व हिंदी दिवस भी आता है यहां पर, विश्व हिंदी दिवस, विश्व हास्य दिवस भी आता है, बालिका दिवस भी आता है। करे कौन सर इतना, इतना तो करें तो सर मर जाएंगे। आ जाओ, हाँ बजट आ गया, बजट आ गया, बजट, ओए बजट आ गया, इसी का तो क्वेश्चन पढ़ना चाह रहे थे सर, है ना। तो हरियाणा ने बजट पेश किया है एक लाख तिरानवे हजार। पिछले साल की तुलना में कितनी वृद्धि हुई? पिछले साल की तुलना में वृद्धि, ये भी पूछ सकता है। एक लाख तिरासी हजार नौ सौ पचास करोड़ रुपए सर, ग्यारह पॉइंट छह वृद्धि हुई थी। अब शिक्षा पे भी लगाया होगा, कुछ और भी होया होगा। अरे दिल्ली पुलिस में ये आएगी, साइंस ग्रुप डी में, पता है तुम्हें दो बैच भेज सकता कोई आदमी, special Delhi police science, special Haryana group D science, तुम दोनों बैच ले लोगे ऐसे हो, क्योंकि तुम कस्टमर हो, कोई तुम्हें समझाए तो समझ तो हो नहीं, साइंस साइंस रहेगी। अब देखो इसने कुछ, मैं बजट की कुछ बातें लिख आया हूं, पढ़ते लेकर आए हो सर। देखो अगर वो पूछे शिक्षा पर बजट, ये भी कहते ना रेलवे की साइंस, तीसरा बैच फिर ले लोगे ग्यारह पॉइंट जीरो थ्री। बताता हूं इसका उदाहरण भी बताता हूं कईयों का, और कोचिंग वालों का नाम नहीं लूंगा, समझ जाना। चार पॉइंट छिहत्तर प्रतिशत, ये दोनों लिखो, शिक्षा और स्वास्थ्य, आगे फिर लिखवाऊंगा। कोई बोला ना टीजीटी की साइकोलॉजी ले लो, पीजीटी की साइकोलॉजी ले लो, टीजीटी पीआरटी की साइकोलॉजी, केवीएस की साइकोलॉजी, यानी अरे एक ही सब्जेक्ट होता है साइकोलॉजी, भले आदमी हो। अब साइंस एक ही होती है। अंकित मिर्जापुर बदमाश है, आजकल हर कोई बदमाश है, जिसकी कच्छी नहीं अटकती वही भी बदमाश है, पैंट ढंग से पहनी नहीं जाती, अटकती नहीं है, वो भी बदमाश है, इतने इतने बाल कर ले बदमाश है, बीड़ी मांग के पीता बदमाश, चुप कर, बदमाशी आया इतना कर लोगे तो सी इसका राइट आंसर है बदमाश। कृषि दर्शन एक्सपो मेला 2023 का आयोजन कहाँ किया? बदमाश आए निकल के, पैंट तो ढंग से पहनी नहीं जाती। आ जाओ तो बेटा ये कब हुआ? 18 फरवरी से। क्लास सही चल रही हुई, क्लास में याद हो रहा है? 20 फरवरी तक। कहाँ हुआ? हिसार में हुआ सर। एक और आ गया सब्जी एक्सपो मेला, ये घरौंडा में हुआ था बेटा, एक्सपो मेला। बदमाश है, बदमाश तो मर जाते हैं जल्दी, एनकाउंटर हो जाता है या फिर हो जाता है घरोंडा करनाल में। समझ में आया? हमारी यूनिवर्सिटी कौन सी? H A U Haryana agriculture university, कृषि 1970, चौधरी चरण सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे। तो कृषि मंत्री कौन? नरेंद्र तोमर। सेंटर में। हरियाणा में कौन? जेपी दलाल, लोहारू सीट से। ठीक है। और सिरसा क्या है कृषि में? टॉप पर है भाई। किसके उत्पादन में? लिख लो, पेपरों में आ जाए कि सिरसा किन किन चीजों में टॉप पर है सिरसा। सेशन को लाइक एंड शेयर करें, बेमानी मत ना करे, भगवान देखता है। मजा आ रहा होगा। टॉप गेहूं के उत्पादन में टॉप है तेरह पॉइंट नौ प्रतिशत, कपास के उत्पादन में टॉप है। वैसे एशिया की सबसे बड़ी अनाज मंडी लाडवा, कॉटन सिटी पलवल। अलसी के उत्पादन में टॉप है भाई। फल एवं सब्जी के उत्पादन में टॉप है भाई सिरसा। समझ में आया? हाँ, सिरसा जिला राजा सारा सिरस का वनों के नाम पर पड़ा था। हरियाणा का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है बेटा क्षेत्रफल की दृष्टि से, बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर के साथ। लिखने दो। कृषि दर्शन एक्सपो आज इसमें ना ट्रैक्टर बांटे गए थे, ध्यान रखना। इस मेले में किसानों को क्या बांटा गया? ट्रैक्टर दिए गए थे। ट्रैक्टर उत्पादन फरीदाबाद टॉप पर और पूरे भारत में भी हम टॉप पर हैं, ध्यान रखना इस बात का। इंडो इजराइल, हाँ कुछ भी लगा लो, कृषि में हम दो देशों की सहायता खासकर ले रहे हैं, दो की नहीं कई देशों की सहायता ले रहे हैं हम। जैसे गन्ने में हम ब्राजील की सहायता ले रहे हैं, गन्ने हम ब्राजील की ले रहे हैं, बागवानी में हम अलग की ले रहे हैं, बागवानी हम नीदरलैंड की सबसे ज्यादा ले रहे हैं और फिर इजराइल की ले रहे हैं। महेंद्रगढ़ राम राम भाई, राम राम कर लोगे तो इस तरीके से क्वेश्चन आपको करना है। अगला क्वेश्चन, छत्तीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय मेले का आयोजन कब से कब तक किया गया, बताइए फटाफट। अंतर्राष्ट्रीय बागवानी मंडी खोलेंगे हम नीदरलैंड की सहायता से गन्नौर सोनीपत में। छह सौ प्रकार के फूल पौधे वहां पर आपको मिलेंगे। आप चौदह फरवरी को दे देना जिसको देना, लटखाने हैं जहां पर।
राइट आंसर तीन से उन्नीस फरवरी 2024, ओ फरवरी। आइए इसके बारे में क्या करते, क्यों है ये? फरीदाबाद में मानव रचना यूनिवर्सिटी से थोड़ी दूर एक कुंड है, कुंड। ये कुंड कब स्थापित हुआ? शताब्दी पूछ लेगा बेटा, दसवीं शताब्दी में। किस वंश के द्वारा तैयार किया गया? तोमर वंश के द्वारा बेटा, राजा सूरजमल है ना। तो यहां पर हमने क्या किया, एक अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले की शुरुआत कर दी देवीलाल के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेला उन्नीस सौ सतासी में, किसके द्वारा? हरियाणा पर्यटन विभाग के द्वारा। ये क्वेश्चन पूछ लेगा किसके द्वारा? हरियाणा पर्यटन विभाग। मैंने बताया था ना, हरियाणा पर्यटन दिवस एक सितंबर, हरियाणा पर्यटन विभाग एक सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर, ठीक है ना। हर अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेला उन्नीस सौ सतासी। तो ये जो मेला हुआ था, एक तो संस्करण पूछ लेगा बेटा कि 2023 का कौन सा संस्करण था। 2023 का कौन सा संस्करण था बेटा? छत्तीसवां संस्करण था, पॉइंट नंबर एक। इसका जो पहला भागीदारी देश बना था वो था इजिप्ट। पहला भागीदारी देश इजिप्ट, मिस्र बोल सकते हो आप इसको, मिस्र, ठीक है। हाँ, 600 हो गए, 700 कर दो, 1000 कर दो। अब आ जाओ, देखो 36वें सूरजकुंड मेले में एक तो थीम स्टेट पूछेगा आपसे, मैं भी यहां से माला लेके आया था। तो थीम स्टेट कौन थे? पूर्वोत्तर भारत के राज्य। पूर्वोत्तर भारत के राज्य कौन? वही असम वसम सारे। और सहयोगी देश कौन सा था? सहयोगी देश से एससीओ के देश, ये आएगा। अब इसका उद्घाटन पूछ सकता है बेटा, इस मेले का उद्घाटन किसने किया? बताओ फटाफट, इस मेले का उद्घाटन किसने किया? आज कोई बफरिंग नहीं हो रही, दो घंटे चौवालीस मिनट हो गए पढ़ाते पढ़ाते, देर इज नो बफरिंग। नहीं, थाईलैंड नहीं था बेटा, मिस्र था। आज हुई भाई बफरिंग, सच बताना, दो घंटे तीन, तीन घंटे होने वाले को। देखो सब्सक्राइबर करो, इतने की कसर बताऊं, एक लाख छह सौ इक्यानवे है, ईमानदारी से बताऊं एक लाख छियानवे हजार छह सौ इक्यानवे सब्सक्राइबर हैं, तो एक लाख सतानवे हजार करो, वो तुम्हारी जिम्मेवारी है। देखो हाँ मैराथन चल रही है और कौन सा भंडारा चल रहा है यार। तो कितने 300 सब्सक्राइबर की कमी है, फटाफट करो अब पूरे। वो तुम्हारी जिम्मेवारी है, मेरी जिम्मेवारी नहीं है। मेरी जिम्मेवारी थी कंटेंट लेके आना। देखो इसका उद्घाटन हमारे उद्घाटन क्योंकि उपराष्ट्रपति ने किया था, जगदीप धनखड़ जी ने, जो राजस्थान से आते हैं, जगदीप धनखड़ साहब। कौन उपराष्ट्रपति कौन से आर्टिकल में आता है बेटा? 63 में आता है, क्योंकि बावन में राष्ट्रपति आता है ना, तो 11 जोड़ दो। तो जगदीप धनखड़ कौन से नंबर के हैं? चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं, और सीएम साहब साथ में थे भाई। ठीक है, मैंने भी मजे लिए उरे। तीन तो उन्नीस फरवरी मेरी भी ड्यूटी उरे थी, खूब इंजॉय कराया, माला ली, अरे ऐसे ऐसे जमानो चश्मे लगा नु फोटो खिंचवा उरे, मतलब मजा था उरे देखने का। ना करो भाई होता, हमने तो देखो रिक्वेस्ट करनी है कि कर दो, सब्सक्राइबर करवा दो, ना करे तो देखो उसका कुछ हो सकता है, नहीं हो सकता ना। और ये विश्व का सबसे बड़ा कैशलेस मेला है, पहला कैशलेस मेला है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। डायल 112 की सेवा में हरियाणा देश कौन से स्थान पर रहा? ए कहां जा रहा है? डायल 112। अंजलि के लिए शॉपिंग नहीं करी, कार्तिक के लिए की थी, छोटे मोटे गिफ्ट गाफ्ट ली थी। डायल 113, पहले ध्यान से क्वेश्चन को देखो फिर आंसर दो। जो एक बता रहे हैं सबका गलत। क्या बात है, शेयर नहीं कर रहे, लाइक आ नहीं रहे जो तुम। मैं सोच रहा था हजार लाइव आओगे, मेरी सारे उम्मीदों पे पानी फेर दिया तुमने। मार के आइयो भाई, शेयर वेयर जाके करियो सात सौ आठ सौ, ऐसे तो फिर बेइज्जती हो जाएगी मानस की। हम्म, क्या नहीं करेगा अम्मा मैं। सेकंड है, इसका राइट आंसर होगा दूसरा बेटा। अभी है क्या? डायल 112। सर मेरे हस्बैंड की ड्यूटी भी थी, हम भी गए थे। अच्छा पोखरी खेड़ी से, जींद वाले से। आप कहाँ से हो? मैं दिल से हूँ भाई, जींद के गुगड़िया गांव। आ जाओ। तो ये डायल 112 क्या है? 12 जुलाई 2021 को पंचकूला से हरी झंडी दी थी सीएम साहब ने।
सीएम साहब ने सभी थानों को, हरियाणा में जितने भी थाने हैं, दो दो मतलब दो ईआरवी दी थी, इनोवा गाड़ी, एक आधा मोटा दहेज में लेता ना इनोवा, 640 टोटल दी थी। डायल 112, हम आपसे दो कदम दूर, क्या बोलते हैं, 20 मिनट में हम आपसे, 12 जुलाई 2021 पंचकूला से डायल 112 ईआरवी। ईआरवी की फुल फॉर्म क्या है? लेकिन इसको कुछ और बोला गया था, इसको कुछ और नाम दिया गया था। क्या नाम दिया गया था? इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम। ये ध्यान रखना इसका full form, emergency response support system, जो एकदम से रिस्पॉन्स दे, पांच दो मिनट दस मिनट में वहां पर पहुंच जाए। नहीं, मेरी तो नहीं लगती, तो मतलब पांच दस मिनट में सीधा वहां पहुंच जाए। लेकिन इसका भी मिसयूज हो रहा है, घर में कोई कंबल ना दे तो डायल 112 पे कॉल कर देते हैं, ध्यान रखना। तो हमारा दूसरे नंबर पर हम इसको रहे थे, पहले स्थान पर दिल्ली रही इसमें। कितने बच्चे जो हरियाणा जी के पढ़ना चाहते हैं, सिर्फ हरियाणा जी के पढ़ना चाहते हैं, बताओ, कमेंट करके बता दियो, फिर मैं कुछ और आपके लिए गिफ्ट ले आऊंगा। परसों लाइव आऊंगा, कल तो नहीं आऊंगा, कल तो बाहर हूं। कमेंट करके बता दियो बाद में कि सर हमें चाहिए हरियाणा जीके का कोर्स। अमित शाह ने किस जिले की मील में, और साइंस भी 15 नंबर की, ठीक है। और ऐसा नहीं कि मैं रिकॉर्डेड दूंगा तो लाइव ना पढ़ाऊंगा ना, जब तुम्हें अच्छा कंटेंट मिलेगा, तुम्हारा सिलेक्शन होगा, तभी तो तुम दो, दो लोगों को बताओगे। बताओ फटाफट, अमित शाह देश के गृह मंत्री हैं, किस जिले के मील में बनने वाले एथेनॉल प्लांट का शिलान्यास किया था? बताओ फटाफट। कमेंट नहीं आ रहे, कहाँ गए कमेंट? कर दो कमेंट, क्या दिक्कत होगी कमेंट में? कमेंट में क्या दिक्कत होगी? देखिए हैंग तो नहीं कर दिया हम, चल हैंग भी कर देंगे फिर जी है, तुम तो देख लेंगे, साइबर है।
कमेंट करियो क्लास की क्यों नहीं हो रही, क्या दिक्कत आ गई, करियो अपना कमेंट करियो। तो इसमें आंसर आएगा, पहले भी बताया ये एथेनॉल प्लांट पानीपत बताया हुआ कैसे ना मैंने आपको पहले भी, मतलब ये क्लास में जब एग्रीकल्चर वाला टॉपिक था उस समय ये करवाया था मैंने। हो गया बफरिंग शुरू, सही चल रही क्लास, ठीक है ठीक है ठीक, अब तो ठीक चल पड़ी। ओके, तो राइट आंसर कौन सा आएगा? पानीपत। एथेनॉल प्लांट मैंने आपको भी पहले बताया है कि नितिन गडकरी जी एक बार स्टेटमेंट दे चुके हैं कि आगे चलने पेट्रोल डीजल की गाड़ियां एथेनॉल से चलेंगी, C two H five O H. जो फर्मिटेशन किण्वन अभिक्रिया सुनी होगी ना, किण्वन अभिक्रिया सला गड़ा के किसी चीज से बनाया जाता है C two H five O H ethanol plant. एक होता है पीने का, एक होता है यूज करने का ही। भाई कविता मैम का है पहले से ही कोर्स ऐप पे, आप वहां पर जाते हो। बफरिंग होने लगी दोबारा से, तो राइट आंसर इसका। इससे पहले national fertiliser, rubber plant, Indian Oil की रिफाइनरी, ये सारे पर पानीपत में है। अमोनिया प्लांट पानीपत में है। बुनकरों का शहर, हथकरघों का शहर। 1980 बाहोली गांव, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की उत्तर भारत की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी भी पानीपत में है। अठारह सौ सैंतीस अल्ताफ हुसैन अली का जन्म पानीपत में। हरियाणा में वर्तमान में कितने शहर हैं? ये वर्तमान वर्ड पता क्यों लिखा है? ताकि आप, Neha Sharma best teacher, God bless you, thank you मेरी बहन, थैंक यू। और लड़की आशीर्वाद दे तो और भी अच्छा होता है। बताओ, शहर, कस्बे, नगरपालिका, नगर निगम, सब सारा डाटा एक साथ लिखेंगे। वर्तमान में हरियाणा में कितने शहर हैं? वन, ये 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 बताओ फटाफट। एक सौ चुम्बन है। अब नहीं हो रही बफरिंग, कर दी ठीक। जय बाबा खाटू श्याम की। एक बार बोल दो भारत माता की जय हो। अब नहीं होगी बंद क्लास, आ जाओ। तो देखो शहर क्या है, ये क्या है। हमारे यहाँ मंडल छह हैं भाई, जिले पूछे तो बाईस हैं भाई, पुलिस जिले पूछे तो पच्चीस हैं भाई, पुलिस रेंज पूछे तो पांच है भाई, कमिश्नरी पूछे तो चार है भाई, उपमंडल पूछे तो बयासी हो गए हैं भाई। अब हमारे यहाँ भाई क्या पूछे, तहसील पूछे तो चौरानवे है भाई। अब उप तहसील पूछे तो भाई हमारे यहाँ उनचास है भाई। नगर पालिका का लेटेस्ट डाटा पूछे तो 62 करके आना भाई, वरना 58 करके 59 करके आना है। 60 का कोई खेल नहीं रहेगा बीच में। नगर परिषद कितने ये तुम कमेंट करके मुझे बताओगे। नगर निगम मैं बता देता हूं 11 है, और 11वां मानेसर बना था। कब बना था? 23 दिसंबर 2020 को बना था भाई। और पहला उन्नीस सौ चौरानवे फरीदाबाद बना था भाई। गांव पूछे तो 6841 तो भाई 2011 में थे, वर्तमान में कितने हैं? तिहत्तर सौ छप्पन है भाई। पंचायत भाई बासठ सौ बत्तीस हुआ करती थी, अब वर्तमान में तिरसठ सौ अट्ठारह है भाई। ठीक है भाई। कस्बे पूछे या शहर पूछे तो उसका आंसर एक सौ चौवन ही करके आना है भाई, घबराना नहीं है। ये क्या पूछ लिया। तहसील पिचानवे हो गई है तो पिचानवे लिख देंगे बेटा एक और, क्या दिक्कत है, लेटेस्ट कोई दिक्कत नहीं है। नगर परिषद बाईस है बेटा, बता, गुड शाबाश। ठीक है। नई पंचायत कितनी हुई, नई पंचायतों का गठन, नई पंचायत बनी है 106 बेटा, कितनी बनी है? 106। पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली। यहां से मुझे क्वेश्चन एक और याद आ गया, हरियाणा में पंचायती एक्ट आया था, याद होगा ना, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तो उसमें कितने संशोधन हो चुके हैं? सर आपको देखकर पढ़ने की चाह बढ़ जाती है, आप पोस्ट ही बहुत अच्छा, आपको भी देखकर मैं देखा तो छह सौ चौवालीस हो गया ना, अब मेरा मन कर रहा है कि मैं सारी रात पढ़ाता रहूं। अब जैसे जैसे लाइव बढ़ रहे हैं, लिख लिया ये स्क्रीनशॉट लो, फिर बाद में कुछ और डाटा भी लिखवाता हूं। हो गए दस हजार क्वेश्चन, वादा करके गया था कि आज दस हजार क्वेश्चन करवा के जाऊंगा क्लास में, जो कह रहे दस हजार क्वेश्चन इससे बाहर कुछ नहीं। लो हम तो सबसे छोटा गांव कौन सा ले यार, डाउट दूर किया कर, पूछा कर, बोर्ड की तरफ देख, सबसे बड़ा गांव भी लिख ले, छोटा छोटा क्यों लिख रहा है? या तो डिग्गल करके आना झज्जर का, ऑप्शन में ना हो तो सिसाई करके आना है हिसार का, बास करके आ जाना हिसार का, छोटा पूछे तो चितैन करके आना है, और चितैन गांव फतेहाबाद का है। सबसे प्राचीन गांव पूछे ये भी करके आना है, कुनाल फतेहाबाद का। और पूछ बेटा, एक नहीं दो पूछ, पांच पूछ, दस पूछ। मैं बोर्ड पे देख के मुझे मजा आता है कि कोई मुझसे डाउट पूछे।
बोर्ड की तरफ देख के पढ़ाना कोई पढ़ाना थोड़ा होता है, जब तक बच्चे के डाउट नहीं लो क्या पढ़ाना होता है, ठीक है ना। तो आप इस चीज को पॉजिटिव लिया करो कि बोर्ड की तरफ मैं देखता हूं। आप सोचते हो कि सर डाउट कमेंट लेते हो, वो गुस्से वाली तो बात गई, अब कोई गुस्सा नहीं होता। डिस्ट्रिक्ट बाईस पच्चीस, कुणाल का टिल्ला मिला था, चांदी का मुकुट मिला, बी आकार की मूर्ति, मछली पकड़ने के कांटे, सब इसी से तो मिले थे कुणाल से। तिगांव, तिगांव गांव है बेटा फरीदाबाद में, जहां कृत्रिम अंग बनते हैं। हड़प्पा सिविलाइजेशन का सबसे पुराना जो शहर है वो बिडराना है फतेहाबाद में। बिडराना, बिडराना, आप पूछा करो, बिडराना फतेहाबाद, हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्राचीन गांव। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा शहर राखीगढ़ी, दूसरा फरमाना रोहतक। हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा गांव है जहां जनगणमन होता है। फिर मैं पूछूं, एक और पूछूंगा, हरियाणा का पहला सोलर गांव बताओ। मैं भी तो पूछूंगा जब तुम पूछ रहे हो मेरे से। फिर मैंने कहा था हरियाणा का पहला सोलर गांव, the first village of Haryana in which all villagers use with the solar systems. Haryana का पहला सोलर गांव बताओ। गुमथड़ा गड्ढू पढ़ ली, वाईफाई पढ़ लिया, जुगलान गांव पढ़ लिया, पहला घूंघट मुक्त गांव गांधीनगर पढ़ लिया, चुसाड़ा पढ़ लिया, बाल विवाह मुक्त गांधीनगर हिसार पढ़ लिया। मैं नहीं पूछूंगा, नहीं मैं गुस्सा छोड़ गया। घर वालों ने बोला है गुस्सा नहीं करना। हमारे गांव में है मर तो थोड़ी दूर गुरुकुल खेड़ा, वैसे गेंडा खेड़ा बोला जाता है लेकिन अब इसका नाम गुरुकुल खेड़ा कर दिया है, गेंडा खेड़ा नाम था इसका, ठीक है ना। उचाना में है थोड़ी सी दूर, और गांव तो थोड़ी दूर, ठीक है ना। हाँ कोई नहीं कोई नहीं, तारा गांव में के कोई नहीं, हमारा गांव में सब कुछ है। कहाँ गए वो क्वेश्चन, कहाँ पे तेईस कितने, हाँ कितने क्वेश्चन करे, पंद्रह ही तो कराए हैं। इथेनॉल प्लांट है। सच्चर फार्मूला हरियाणा को कितने भागों में बांटा?
सीटी पर वीडियो बना दो। आज मैंने है ना उस पर बना दी हरियाणा पुलिस पे, बोलो देखो पुलिस की पड़ी है ग्रुप सी, क्यों ग्रुप सी का सारा दिन ग्रुप सी पे वीडियो बनाए जा व्यू के चक्कर में। इसको हरियाणा पुलिस की तैयारी करने उन बच्चों के लिए वीडियो बना दी, बात खत्म। मतलब एहसान करते हैं जैसे ये कि जॉब का पैसा मुझे देंगे। जनसंख्या की दृष्टि से बेटा ये छोटे गांव कब आया सच्चर फार्मूला? भीमसेन सच्चर हमारे मुख्यमंत्री थे संयुक्त पंजाब के। मतलब यूट्यूबर की तो जिंदगी नहीं मानते, मतलब उसके उनके हिसाब से चलाओ, तत्कालीन सीएम साहब थे। गलत। एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को आया सच्चर फार्मूला। इसने हरियाणा को दो भागों में बांटा, हिंदी एक क्षेत्र और पंजाबी एक क्षेत्र। ओ मेरे भाई यार आपको आना चाहिए यार ये सारी चीजें तो। राइट आंसर सेकंड। अब तक क्लास चल रही है, छह सौ चालीस लाइव हैं, ऐसे लाइव चलते रहे तो क्लास हो जाएगी। ये पढ़ा क्वेश्चन है पगले। हिंदी भाषिक क्षेत्र में महेंद्रगढ़, अंबाला, नारायणगढ़, जींद ये साइड, और पंजाबी क्षेत्र में वो गया राजपुरा वाला क्षेत्र परला सारा। अब देखो हरियाणा का गठन हुआ तो क्या आया। उन्नीस सौ पच्चीस में पीरजादा मोहम्मद ने दिल्ली अधिवेशन में पहली बार मांग, उन्नीस सौ उनचास में सच्चर फार्मूला, उन्नीस सौ तिहत्तर में फजल अली आयोग आया, उसने भी हरियाणा को दो भागों में बांटा। उन्नीस सौ छप्पन में रिपोर्ट प्रस्तुत की और हिंदी क्षेत्रीय भाषा का अध्यक्ष बना बलवंत तायल को। उन्नीस सौ पचपन में हरियाणा की सीमा निर्धारण करने के लिए एक आयोग आया, नेहरू जी ने भेजा रोहतक में। उन्नीस सौ साठ में एक आदमी ने आंदोलन किया, उसका नाम था तारा सिंह, पंजाबी सूबे की अलग मांग के लिए। उन्नीस सौ पैंसठ में संत फतेह सिंह ने आमरण अनशन किया पंजाबी सूबे की मांग के लिए। हर जीके के मास्टर डीजी हैं तेरे दौर। डीजी मतलब रॉयल सैनी। क्या बोल रही है रॉयल सैनी? रॉयल सैनी का नहीं समझ में आया। तो ये आ गया। फिर आया अप्रैल में तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को एक आयोग आया, फजल अली आयोग। हाँ मेरे तो है मास्टर ने तनख्वाह दे सुतरी फजल इसमें ती ओ सॉरी जैसी सा आयोग आया ना गुड़ गेड़े की मीठा हो जाएगा। इसमें तीन सदस्य आए, इन्होंने रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को की। एम एम फिलिप्स रियासत जैसी सा आयोग। फिर बाईस हाँ, एस्टेट ट्रिक, एस्टेट का नब्बे नंबर में तो हम दिला देंगे यार, गारंटी है, नब्बे में से सौ दिलवा देंगे आपको, बस जाओ। कॉमन सेक्शन बैच है, साठ प्लस आराम से दिला देंगे। अपने सब्जेक्ट पे कमांड रखना बस। यहाँ कॉमन सेक्शन बैच में भी सात टीचर पढ़ाते हैं, ये नहीं कि एक ही टीचर हरियाणा जी के पढ़ा रहा है स्टेट में, वही पेडागोजी पढ़ा रहा है, वही इंग्लिश पढ़ा रहा है, सात टीचर हैं है ना। कॉमन सेक्शन बैच में भी नब्बे नंबर में भी एस्टेट में इंग्लिश का टीचर अलग है, हिंदी का अलग है, रीजनिंग का अलग है, तो मैथ का अलग है, हरियाणा जी के का अलग है, तो क्या चाहिए? फिर भी एस्टेट में तुम्हें वो चाहिए, कर लोगे तो फिर क्या हुआ? पंजाब पुनर्गठन बिल कब पारित हुआ? तो नब्बे नंबर तो यार आपको बहुत बेहतरीन करके दे रहे हैं ना, अपने सब्जेक्ट पे डिमांड करो, बस यही एक ट्रिक है स्टेट पास करने की। पंजाब पुनर्गठन बिल कब पारित हुआ? तत्कालीन लोकसभा अध्यक्ष हुकुम सिंह की सिफारिश पर हुआ था, ध्यान रखना इस बात का। राम राम भाई जगदीप, मैं इसलिए राम राम नहीं ले रहा, फिर एक बार एक ही राम ले रही सबकी, फिर कमेंट पढ़ाई नहीं होगी बस, प्लीज। ये देखो संजू सर रिकॉर्डेड बैच से मेरे एक सौ चार आए हैं स्टेट में, बताओ। और इसको तो आंधी है तो चश्मे चढ़ रहे फिर भी पढ़ पढ़ कर रिकॉर्डेड बैच लिया स्टडी मंत्रा का, एक सौ चार ले रखे हैं। और लाइव में तो हमने और भी फालतू दिवा मांगे, डी का नहीं मेरा भाई कितने आओगे को आप कोई गारंटी नहीं लिया करते। डेट बताओ फटाफट, पंजाब पुनर्गठन बिल पारित कब हुआ लोकसभा में? यार बताओ यार, कमाल करते हो। आर्टिकल वन लोकसभा नाइन्टी थ्री, ये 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 बताओ, बता दो यार कब पारित हुआ। एक को भी नहीं आता कि पंजाब पुनर्गठन बिल पारित क्या है, कब पारित हुआ। पायल रेनू कड़ा तो उरे रिश्तेदारी काटने के मैंने रा कोथली अरे ना सूर्य तारा तो ग्रुप डी वाले हो ना सूर्य तारा तो जमा। इस क्वेश्चन का आंसर नहीं बेरा कि पंजाब पुनर्गठन बिल पारित कब हुआ। कसम तो मैं इसे क्वेश्चन क्लास में भी बहुत कम करवाया करूं, मान दे होंगे जमा नाश हो रहा था। डेट बताओ, उन्नीस सौ छियासठ तो है ही, जमा नाश हो रहा, बुरा ना मानिए गौ माता ने। मैं क्या करूं, मुंह पे मीठी मीठी बात, बेटो कोई बात नहीं हो जाएगा, ठीक है। मैं क्या करूं, जमा मुंह पे जमा तकड़ा नाश हो रहा है। और पंजाब पुनर्गठन बिल हुकुम सिंह की सिफारिश पर एक का ठीक है, जयप्रकाश वर्मा का है, जो क्यों नाश करो, तारा नाश हो रहा है। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को जेसी शाह आयोग आया, इकतीस मई को रिपोर्ट प्रस्तुत की और अठारह सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब पुनर्गठन बिल पारित हो गया हुकुम सिंह की सिफारिश पर। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को संयुक्त पंजाब से पैंतीस पॉइंट अठारह परसेंट हिस्सा हरियाणा को मिला, सातवीं अनुसूची में जोड़ा। कितनी बार बता चुका हूं। सत्रहवें राज्य के रूप में हरियाणा का गठन हुआ, अठारहवें संविधान संशोधन के तहत हरियाणा बना, हुकुम सिंह की सिफारिश पर बना, देवीलाल के प्रयासों से बना। और आयोग पूछे तो जेसी शाह आयोग कर दोगे। ये क्वेश्चन अट्ठारह सितंबर उन्नीस सौ छियासठ हजारों बार बता चुका हूं। जब ये आया, ये रिपोर्ट प्रस्तुत की, तो आगे आएगा ना बिल। तो ग्रुप डी का पेपर आगे जाए इसका, ये कौन सा ब्याह है ये आगे बिक जाएगा। ये मान के चलो कि यह उसी समय होगा, इससे अच्छी तैयारी होती है। सीटी का नेक्स्ट पेपर दिसंबर में है और सिस्टम एचएससी के सिस्टम पे कभी शक मत करियो। ऐसी प्लानिंग करके बैठी है, ऐसी प्लानिंग करके बैठी सरकार, धड़ल्ले से नौकरियां और उसी को वो करेगी। समझ में आया? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संघ अस्तित्व में आया, देखा गया ना क्वेश्चंस। भारतीय संघ कौन से राज्य के रूप में आया, अभी अभी बताया, अभी अभी बताया था ना क्वेश्चन ये कि पंजाब, संयुक्त पंजाब से सैंतीस पॉइंट अठारह परसेंट हिस्से को काटकर सत्रहवें राज्य के रूप में अठारहवें संविधान संशोधन के तहत सातवीं अनुसूची में देवीलाल के प्रयासों से तत्कालीन लोकसभा अध्यक्ष हुकुम सिंह की सिफारिश पर जेसी शाह रिपोर्ट के आधार पर पहला सीएम हमें भगवत दयाल शर्मा झज्जर के बेरी गांव से मिला, धर्मवीर राज्यपाल दस महीने के रूप में मिला। और सबसे फिर लंबा राज्यकाल आपको पता ही है, बी एन चक्रवर्ती उन्नीस सौ नेशनल जीके कैसे करें, कैसे कर लो यार, कुकरे कर लो। कल नेशनल जीके की क्लास ले लेंगे, परसों लूंगा, कल तो आ जाओ। हरियाणा राज्य के नए राज्यपाल, ये मैंने क्वेश्चन इसलिए लिया क्योंकि कुछ डाटा बताऊंगा। पहली बात तो देखो, राज्यपाल जो राष्ट्रपति करता है वही राज्यपाल करेगा, ऊपर सेंटर नीचे। बावन में राष्ट्रपति होता है, एक सौ एक जोड़ दो तो एक सौ तिरपन में गवर्नर आता है। राज्य का संवैधानिक मुखिया होता है। हो गए तीन सौ सब्सक्राइबर, देखना हुए नहीं हो। संवैधानिक मुखिया होता है, समझ में आया। पहला राज्यपाल धर्मवीर था। धर्मवीर जी का कार्यकाल पूछ लेता मात्र दस महीने। सबसे लंबा कार्यकाल पूछ लेता राज्यपाल के रूप में, या पद पर रहते हुए मृत्यु, पद पर रहते हुए मृत्यु भी पूछ लेता बेटा। तो कौन थे? वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती। और वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती नहर की लंबाई बताओ हरियाणा में। ये रहे थे बेटा उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ छिहत्तर तक, सबसे लंबा कार्यकाल इनका राज्यपाल के रूप में रहा है। सबसे छोटा ओपी वर्मा का रहा बेटा, ओम प्रकाश वर्मा, ओपी वर्मा, मात्र पांच दिन। एक सौ छियासठ मतलब छप्पन ग्रुप, सतावन ग्रुप, दो सौ बीस। क्या बोल रहे तुम? मैंने क्या पूछा है? धर्मवीर दस महीने रहा है। क्लास रख रुक रही है? नहीं भैया, आज तो सही चल रही है, ओके चल रही क्लास। ग्रुप डी के लिए सीटी क्लियर करना होगा। ग्रुप डी में सिर्फ यही होगा, एस्टेट बैच संदीप भाई सिर्फ इतने रुपए का है, कॉमन सेक्शन बैच। मजा ना आए तो पंद्रह दिन बाद भी बोल दियो सर मजा नहीं आ रहा नब्बे नंबर में, ठीक है। चलो दो सौ बीस किलोमीटर अब समझ में आ गया। हाँ, भिवानी नहर को वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती नहर बोलते हैं भाई, ठीक है। उसकी लंबाई दो सौ बीस किलोमीटर। मैं भी सोचूं मैंने क्या पूछ लिया। आ जाओ, बंडारू दत्तात्रेय कौन से नंबर के राज्यपाल हैं? ये सीरीज में पूछे तो अट्ठारहवें नंबर के राज्यपाल हैं। कौन से सीरीज के? अट्ठारहवें नंबर के राज्यपाल हैं। और जन्म पूछ लिया था एक बार तेलंगाना में इनका भाई, जन्म कब हुआ? जून उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ ना, देखना एक बार। बंडारू दत्तात्रेय गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं भाई, ये बिजनेस मैनेजमेंट की स्टडी कर रहे हैं, बिजनेस मैनेजमेंट की। और ये सत्यदेव नारायण ये सत्रहवें नंबर के थे भाई। भाई नेहा मुझे नहीं पता मेरी बहन कॉमर्स का पेपर कब होगा, मुझे पता होता तो मैं वीडियो नहीं बना देता, कई हजार व्यू भी आ जाते उस पर।
नेट जेआरएफ पोल्टी बैच है मोहित, हिस्ट्री का पोल्टी बैच है, और पोल्टी का हमारे पास बैच आप सुन के हैरान रह जाओगे किसका है। आप बोलते हैं ना कि सर स्टडी मंत्रा की महंगी फीस है, उसका रीजन बताऊंगा। पूछो पोल्टी सर किसका बैच है। क्लास रुक रही है? कोई क्लास नहीं रुक रही। प्रदीप चेक कर भाई। आनंदी पटेल, ये तो गुजरात वाली आ गई ना, तो नया राज्यपाल हो गया, ठीक है। आ जाओ प्रदीप, चेक करना भाई। सोनिया सोकंद ऐप पे जाओ, इंक्वायरी नंबर देखो, ये रहा, पूछो, वहां सारे बैचों की इंफॉर्मेशन है। एक साल बाद भारत का ऐसा कोई कोर्स नहीं होगा जो स्टडी मंत्रा पे नहीं होगा, ठीक है ना। हाँ, अभी तो कुछ नहीं, अभी तो पचास तीस चालीस कोर्स आए हैं। बताओ अंतिम विधानसभा चुनाव और कब हुए, सीएम के रूप में शपथ कब कब ली? यार आज तो मैं तीन घंटे से पढ़ा रहा हूं क्लास, कोई बफरिंग नहीं हो रही। चौदहवीं विधानसभा है, गुड शाबाश बेटा। कौन सी है? चौदहवीं है। और लोकसभा कौन सी चल रही है सेंटर में? सत्रहवीं। पहली लोकसभा, पहली विधानसभा के चुनाव हरियाणा में कब हुए? पहली विधानसभा के चुनाव हरियाणा में कब हुए? निकल आपके लिए, मैं टेक्निकल वालों के लिए स्पेशल जा रहा हूं। डेट बताओ, डेट। सर सबसे ज्यादा घोड़े किस जिले में? गुड़गांव में है। डेट बताओ, मार्च उन्नीस सौ सड़सठ, अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ। हाँ गुड शाबाश पूजा, मार्च उन्नीस सौ सड़सठ भाई, ठीक है। कितनी सीटों के लिए हुए? इक्यासी, पंद्रह रिजर्व थी। और फिर उन्नीस सौ सत्तर में क्या कर दिया, इन सीटों को इक्यासी से नब्बे कर दिया। समझ में आया? तो आइए चौदहवीं विधानसभा के बारे में। तो चौदहवीं विधानसभा में महिला विधायक पूछ सकता कितनी है, वुमेन जो एमएलए कितनी है? नौ। पहली महिला विधायक कौन थी हमारी राज्य की पहली महिला विधायक?
सबसे ज्यादा बार कौन रही? सात बार स्नेहलता हिसार से। पहली महिला विधान प्रसन्नो, सन्नो नहीं है प्रसन्नो देवी है पहली महिला विधायक, प्रसन्नो प्रसन्नो प्रसन्नो। और स्नेहलता सात बार विधायक रही, आठ बार मंगल सेन रहे हैं। पीडीएफ तुम है ना नोट्स और पीडीएफ के चक्कर में छोड़ दो, ये है ना लिखने की आदत डाल लो। मुझे परमात्मा की दया से और मेरी मेहनत पे मैं आज भी मुझे सब डाटा याद है, लेकिन मैं फिर भी कोई चीज़ नहीं आती है तो लिखता हूँ। तो मैं ये नोट्स खरीदने का या पीडीएफ खरीदने का जो चक्कर है ना, ना तो सिलेक्शन दिलाएगा ना होगा। कड़वी बात है, आप यकीन करना इस बात। इसलिए नौ साल से जीएस पढ़ा रहा हूँ, लेकिन जब भी कोई क्लास होती है, चाहे मेरी एक घंटे की हो आधे घंटे की हो, तब भी मैं कुछ न लिखने का नया प्रयास करता हूँ। ये पीडीएफ नहीं कि पढ़ ली और आ गया, सिलेक्शन नहीं होगा, भूल जाना इससे। समझ में आ गया? आ जाओ। तो चौदहवीं विधानसभा में नौ महिला विधायक हैं, जिनमें पांच कांग्रेस की, तीन बीजेपी की, एक जजपा की, ठीक है। अब इसमें एमएलए देखो, भारतीय जनता पार्टी के उन्नीस सौ अस्सी में बनी थी भारतीय जनता पार्टी, इकतालीस हो गए हैं, इकतालीसवां नया आया अब भव्य बिश्नोई। भव्य बिश्नोई कौन से में? सैंतीसवें उपचुनाव में आए हैं। क्वेश्चन पूछ लेगा आदमपुर का चुनाव कौन सा था? सैंतीसवां चुनाव था आदमपुर, ठीक है। ये किससे गए हैं? कांग्रेस से। कांग्रेस के कितने? इकतीस थे, तीस रह गए। अठारह सौ पिचासी अट्ठाईस दिसंबर मुंबई के तेजपाल संस्कृत चार दिवसीय सम्मेलन। जेजेपी दिसंबर दो हज़ार अठारह दस विधायक हैं। निर्दलीय कितने हैं? सात हैं। हलोपा गोपाल कंडा हरियाणा लोकहित पार्टी एक, आईएनएलडी इंडियन नेशनल लोकदल उन्नीस सौ छियानवे में बनी थी एक, तो टोटल नब्बे सीट होगी। बेटा कुछ भी पूछ सकता हो। फिजिकल एजुकेशन का आएगा भाई, टीचर ढूंढ रहा हूं मैं। देखो किसी को खड़ा करने में बहुत फर्क है, और एक होता है एक अच्छे टीचर को ढूंढना, जिसने खुद नेट जेआरएफ निकाला हो, पीएचडी कर रहा हो, उसको ढूंढ के लेके आना। और नेट जेआरएफ भी बहुत मिलेंगे, फिर उसकी क्वालिटी देखना कि वो बच्चों को कंटेंट डिलीवर करने में सक्षम है या नहीं है, तो बहुत सारी चीजें देख के आना। सर हमारा बच्चों का नाम तो नू बदनाम है, जो लुसेंट पी रखी है हरियाणा जी के, तो एनएसओ के खून की तरह ढूंढ रही है, चाहे कुछ पूछ लो। अच्छा, सबसे ज्यादा महिला विधायक तेरहवीं विधानसभा में रही दो हज़ार चौदह में, तेरह महिला विधायक थी। दो हज़ार सत्रह स्टेट नवंबर दो हज़ार सत्रह में आया था। महिला विधायक कितनी है? तेरह महिला विधायक है।
ठीक है, चलो तो 27 अक्टूबर 2019 को एज ए चीफ मिनिस्टर के रूप में शपथ ली थी किसने? मनोहर लाल जी ने। एनी डाउट विधानसभा के बारे में? विधानसभा टीजीटी में आई थी, टीजीटी के कौन से पेपर में कि विधानसभा कौन से आर्टिकल में आती है? आर्टिकल 170 में आती है भाई, विधान परिषद एक सौ उनहत्तर में आती है। आया था ना साइंस वालों। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ। तुमने वो नहीं किए, सब्सक्राइबर नहीं किए, 300 करवाने थे बस, 300 तो बुआ फूफी के भी करवा दे, कोई बात नहीं, परमात्मा देखता है। झूठ का बोलबाला आजकल, झूठ बोलो बस। फटाफट। पीएम श्री स्कूल, इसमें संस्कृति पे जोर दिया जाएगा। संस्कृति का मतलब सभ्यता, संस्कृति, ओम श्री राम जम्मू तत्सरादि ऐसी चीजों पर मतलब हमारी कल्चर से जोड़ा जाएगा। ऐसा नहीं है कि गुड मॉर्निंग पापा, गुड मॉर्निंग मम्मी, हेलो हेलो, ये ऐसे लोग नहीं आएंगे। 286 होंगे और हर ब्लॉक में 2 स्कूल खोले जाएंगे। तो ब्लॉक की संख्या कितनी है हमारे यहाँ? एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस थी ना, 144 हो चुकी है, तो 200 गुणा करोगे 288, तो राइट आंसर 2। हर ब्लॉक में 2 खुलेंगे, एक ब्लॉक छोड़ देंगे जिसमें बीजेपी नहीं है, ठीक है ना। हाँ चलो, पीएम नरेंद्र मोदी याद होगा, 15वें देश के प्रधानमंत्री हैं और जी ट्वेंटी अभी अध्यक्षता की है, जी ट्वेंटी पे आ गया। किस हरियाणवी गाय ने 72 किलो दूध देकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड? गाय रोशनी, रानी, भूरी, ये सी ऑप्शन किसने लिखा है? हमारे भूरा के उत्तर में भूरा और भूरी वर्ड भी यूज नहीं करते, पता नहीं क्यों। प्रदीप बता रहा है कि ये चेक करो। विकास लंबा, भूरी मत बोलना, मैं लड़ाई हो जाएगी। रानी, रानी नाम है उसका, पक्का यही सही है। तो फिर मैंने क्या पढ़ा था?
इस कौन से जिले की है, आ जाओ देखते हैं। देखो पहली बात तो ये गिर प्रजाति की गायें हैं, ठीक है। गिर मतलब गुजरात। और क्या है ना ना ना, इस हरियाणवी गाय ने है, चलो ठीक है भाई। देखो गाय रानी है, ये कुरुक्षेत्र से है। इससे पहले एक गाय का होर था रिकॉर्ड, उस, उस गाय का नाम था हरनाल। 28 लीटर पता नहीं 38 लीटर दूध देती थी, वो थी इसकी सी I R, इसकी सेंट्रल इंस्टीट्यूट वाले की, हमारे हिसार वाले की, मतलब अपने हिसार वाले की, ठीक है ना, सबसे ज्यादा। तो ये गाय बनी है भाई रानी, ठीक है ना, अब रानी गाय बनी है, ठीक है। तो गाय के बारे में आओ, गाय हमारी माता है, पशु हमारे। देखो 280 दिन गर्भकाल, सबसे ज्यादा गाय सिरसा में, सिरसा में बहुत प्यारा जीव होता है। गाय की तरफ देखते ही कितना खुशी महसूस होती है ना। सबसे कम रेवाड़ी में। राज्य की पहली गौशाला स्वामी नारायण दयानंद जी के द्वारा 24 दिसंबर 1878 को रेवाड़ी में खोली गई थी बेटा, स्वामी दयानंद जी के प्रयासों से। अरे कंप्लीट हरियाणा जीके और haryana current affairs की क्लास है ये। गंगा क्लोनिंग क्या आएगी, गंगा, गंगा क्लोन के द्वारा तैयार की गई पहली गांव गाय है, वो आगे आएगी, अगले क्वेश्चन में आएगी। कर लोगे? तो अब आ जाओ गाय के बारे में। भारत में गाय मसाज पार्लर कहाँ है? भूल के मत जाइए मसाज पार्लर में, आजकल पुलिस छापा मार रही है और फिर वो छापा मार रही है, फिर वो देखो वीडियो आती है उसकी, उसका पजामा भी खोए पर पुलिस आगे आगे, वो पीछे पी-, वो आगे आगे, पुलिस पीछे पीछे, देखा है ना। तो हिसार आएगा इसका बेटा, ठीक है ना। गाय कर लोगे तो इसका रानी, इसका आंसर आएगा रानी। और ये कुरुक्षेत्र की है भाई, बहत्तर लूट दिए, 24 घंटे में दिया है, एक साथ नहीं दिया। हाँ, गो अभ्यारण्य आएगा भाई डंडूर गांव में, एकमात्र गो अभ्यारण्य। जैसे वन्य जीव अभ्यारण्य है ना हमारे 7-8, इस तरीके से वन्य गो अभ्यारण्य है हमारे डंडूर में, हिसार हमारे हरियाणा के डंडूर गांव में। नेशनल हाईवे एन एच 9 पर पड़ता है, हिसार में है।
और गो संरक्षण अधिनियम कब लेके आई थी हरियाणा सरकार? गो संरक्षण अधिनियम या इसके गो सेवा अधिनियम के चेयरमैन जो बनाया गया है, संरक्षण जो बोर्ड बनाया गया, गो, गोरक्षक बोर्ड, उसका श्रवण कुमार अध्यक्ष है भाई, श्रवण कुमार गर्ग। तो ये गो संरक्षण अधिनियम क्या था? पूरे भारत में पहला राज्य था जिसने गो संरक्षण अधिनियम ले लेके आया था। भाई देखो रजक, मुझे नहीं, मुझे क्या लगता है नहीं लगता, मुझे क्या पता ग्रुप डी का पेपर होगा नहीं होगा। हमारा काम सिर्फ पढ़ाना है, ना कि बच्चों को मिसगाइड करना, ठीक है। तो कब आया बेटा? 16 मार्च 2015 को। और ऐसा पारित करने, ये अधिनियम पारित करने वाला पहला राज्य था देश का, ध्यान रखना। और एक और यहां से क्वेश्चन ध्यान रखो, हरियाणा पंचायती एक्ट में अब तक 3 बार ही संशोधन हुए हैं। आपको कमेंट करके बताना वो संशोधन कौन-कौन से हों, ठीक है ना, ध्यान रखना इस बात का। तो इसमें बोला था अगर किसी गाय की मृत्यु कर दी, मार दिया तो 10 साल की सजा है, और अपंग कर दिया तो 3 से 5 साल की सजा है। फिर आया काऊ हॉस्टल, गाय हॉस्टल कहां खुलेगा ये? हॉस्टल में रहेंगी गायें, मजे से फोन पे वाईफाई पे बात करेंगी और काचा बादाम की वीडियो देखेंगी। काऊ हॉस्टल कहां खुलेगा? मेरा रंग दे बसंती 16 गायें सुनेंगी हॉस्टल में, क्योंकि हॉस्टल में ऐसे ही करते हैं ना, हैं हैं देखा हुआ कुछ है ना, सब रहे हॉस्टलों में, ऐसे जिंदगी हॉस्टल की, बाकी तो बकवास है। भिवानी के उघाड़ी गांव में, एक उघाड़ा गांव भी है ना बेटा, अभी नहीं क्लास में आ जाओ, चलो छोड़ दो क्वेश्चन, आगे आ जाओ। हरियाणा के किस जिले में गुरु रविदास की 646वीं जयंती बनाई? इससे पहले कुरुक्षेत्र में बनाई थी, ये वाली यमुनानगर गुरुग्राम जींद में बनाई है। रवि राजेश भाई यार बार बार कमेंट करके आप क्यों ये कर रहे हो? जब मैंने बोल दिया कि भाई मुझे नहीं पता इस एग्जाम का, पढ़ाने दो यार। अब तो यार मतलब मेंटली टॉर्चर करने में मजा आता है। आज हम बोल दे नहीं होगा, कल को तुम ही वीडियो बनाओगे। छोड़ दिया इन चीजों पे वीडियो बनाना।
रसलपुर किस गांव से है मतलब? ना बेटा, क्वेश्चन ना गलत ले गया था, गलत ले गया बेटा। बता शिक्षा पर कितना खर्च होगा? अगला प्रश्न गलत ले गया बेटा तुम। शिक्षा पर कितना खर्च, खर्च होगा? भाई पी वाई क्यू नहीं होते हमारे यहां, हमारे यहां पी वाई क्यू के साथ होता है, पूरा लपेट लेते हैं क्वेश्चन को। सर ऐड आ गई, ऐड बंद कर दो ना, लाइक ही है, कभी बंद कर दिया करो, लाइक एंड शेयर ठोक दो भाई, ये बोल रहे हैं स्टडी मंत्रा। तो शिक्षा पर अभी बताया था 11.6 तो पिछले साल में वृद्धि हुई थी, 1,83,950 करोड़ रुपए का बजट था, शिक्षा पर इतना हुआ। और स्वास्थ्य पर मैंने बताया था 4.76, ठीक है, और 1,83,950 करोड़ रुपए का बजट था। सरकार पूरा खर्चा कर रही है भाई, ढाई ढाई लाख के सूट आ रहे हैं, ठीक है। चलो एनडीआरआई देखो ये आ गया क्वेश्चन, ये देखो कितना प्यारा क्वेश्चन आ गया, ये देखो कितना प्यारा क्वेश्चन आया है, आ गया ना गाय। एनडीआरआई ने भैंस के बाद अब किस सफलतापूर्वक क्लोन गाय, और इस गाय का नाम रखा गंगा। ये ऑफिशियल साइट से आते हैं क्वेश्चंस, ऑफिशियल साइट पे भरी पड़ी है गौ माता गंगा। अभी देखो क्या क्वेश्चन है, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट 1923 बेंगलोर में खुला था बेटा, उस समय इसका एनडीआरआई नाम नहीं था, ये क्वेश्चन भी आ चुका है, उसका नाम था इंपीरियल कॉलेज, नाम था इसका imperial college of animal husbandry, ये इसका नाम था। फिर ये 1955 में करनाल में आया, ठीक है। अब इसके वाइस चांसलर का नाम बताना, यहां पर वाइस चांसलर कौन है एनडीआरआई में। अब थोड़ी सी और डिटेल से पढ़ते हैं, तब तक इसके वाइस चांसलर का नाम बताओ। मैं ये हेलो, वाइस चांसलर नहीं बताया कौन है, बताओ वाइस चांसलर। सही है, अब तो, अब तो, अब तो क्लास बफरिंग नहीं कर रही, कोई दिक्कत नहीं क्लास में, अब ओके है। बताओ फटाफट। गाय देखो, इस एनडीआरआई के द्वारा पहले जो पहला क्लोन था वो था कटड़ी का, उसका नाम था गरिमा। समझ में आया? कटड़ी गरिमा। अनिल कुमार यहां का वाइस चांसलर है, अनिल कुमार श्रीवास्तव। समझ में आया? इसके वाइस चांसलर का क्या नाम है? अनिल कुमार श्रीवास्तव। केयूके यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर कौन है? डॉक्टर सोमनाथ सचदेवा। श्री कृष्ण आयुष विश्वविद्यालय का डॉक्टर सचनाथ सचदेवा। गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी का नरसिंह सिंह बिश्नोई। गुरु एच यूनिवर्सिटी का doctor B R Kamboj. Central university Mahendragarh कौन? डॉक्टर टंकेश्वर जी। को याद किया करो, काटड़ी थी सिर्फ काटड़ी, ठीक है। चलो अब देखो ये कटड़ी तैयार की। अब ये गायें कहां से ली गई थी? ये गिर प्रजाति की ली थी, हेलोस्टन गायें थी, गिर प्रजाति की हेलोस्टन गायें थी दोनों। तो गाय का यहां पर क्लोन तैयार किया गया, ठीक है। फिर क्लोन से ध्यान आया हरियाणा का ऐसा कौन सा इंस्टीट्यूट है जिन्होंने आठ कटड़ियों का क्लोन तैयार किया गया था? हरियाणा के किस इंस्टीट्यूट ने आठ कटड़ियों का क्लोन तैयार किया था? बताओ फटाफट, उस इंस्टीट्यूट का नाम बताओ। एनडीआरआई। भैंस, भैंस का गर्भकाल कितना? नहीं फोन नहीं आता भाई, हम क्लास में नहीं जाते थे सर, जाया हूं वैसे गया था। तो भैंस का गर्भकाल तीन सौ दस दिन होता है बेटा, ठीक है। सबसे ज्यादा भैंस हिसार में मिलती हैं और सबसे कम पंचकुला में मिलती हैं। और भैंस का तो कोई गौशाला भी नहीं खोली जाती है। उन्नीस पॉइंट तिरसठ लाख भैंस है हरियाणा में। सबसे ज्यादा पशुधन हिसार में है। सघन पशु योजना उन्नीस सौ बहत्तर भिवानी में आई थी।
ठीक है। तो ये जो आठ कटड़ियों का क्लोन तैयार किया था बेटा, ये सीआईआरबी ने किया था, central institute of buffalo research. उन्नीस सौ पिचासी में स्टेबलाइज हुआ था हिसार में। इस काम के लिए इनको नाना देशमुख अवार्ड भी दिया गया था, जिसकी राशि पांच लाख रुपए, नाना देशमुख अवार्ड सीआईआरबी हिसार ने किया था, ठीक है ना। सेंट्रल इंस्टीट्यूट बफेलो रिसर्च, इस यही पर घोड़ा प्रजनन केंद्र है। और यहां पर एक बफेलो का जो हमारा है वीर्य बैंक भी खोला गया है, ठीक है ना, इसी में सीआईआरबी में। यहीं पर घोड़े हैं, गधे भी हैं, देख के आया था मैं, और क्लोनिंग भी है। लुवास अलग है बेटा, लुवास यूनिवर्सिटी है। लुवास तो एक गांव का नाम है, वहां पर लाला लाजपत राय यूनिवर्सिटी है, दो हज़ार दस, लाला लाजपत राय विश्वविद्यालय, ये लुवास गांव में दो हज़ार दस हिसार, एचयू का पार्ट है। अलग अलग हैं ये सारे, इनके चीफ अलग हैं, सब कुछ अलग अलग हैं, ठीक है ना। इनके वाइस चांसलर अलग अलग हैं, इनका बजट अलग अलग आता है। कर लोगे ये ऐसे क्यों हो जाता है, ये भी दिक्कत होगी। हाँ, तो ये गाय हमारी माता है भाई, ठीक है। हरियाणा के किस में श्री कृष्ण आयुष विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है? पानी व्यवस्था और करती हूँ। साढ़े तीन घंटे हो गए सर, फिर के पानी का बार है, पढ़ते रहो। कितने हजार क्वेश्चन हो लिए? हम्म, दिल वालों को दिल्ली से राम राम भाई। हाँ, आज तो मैं हमारे घर हरियाणा की भी कौन सुनूं, बराबर में को जाएगा लिखी। हाँ, कितने हजार क्वेश्चन हो लिए बताओ फटाफट। तो हरियाणा के किस जिले में श्री कृष्ण आयुष विश्वविद्यालय है? आ गया ना गजब का क्वेश्चन, के यू के में है, के यू के में। क्या नाम है जो इसका नाम देखो, इसका पूरा नाम है श्री कृष्ण। इसका वाइस चांसलर बताओ। आयुष विश्व, सौ एकड़ में बनाई गई है, कुरुक्षेत्र। कल ही बताई थी मैंने ना, ये आज क्वेश्चन आ गया सामने, कुरुक्षेत्र में। इसके वाइस चांसलर कौन है? वही हैं जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के सोमनाथ सचदेवा। ये वही आयुष विश्वविद्यालय है, आयुर्वेदिक, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथिक, सिद्धा, सिद्धा और होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथिक, आयुष, पांच पद्धतियों से किसी का इलाज किया जाएगा। किसी को खुजली है तो होम्योपैथिक, किसी को जलनखोरी है तो उसका आयुर्वेदिक इलाज होगा। कई होते हैं ना जलनखोर, जलनखोरी भी होती कईयों को बीमारी है।
कर लोगे? चलो, आधुनिक आयुर्वेदिक कॉलेज कहां बन रहा है? ये क्वेश्चन भी रिपीट कर रहा हूं। आधुनिक आयुर्वेदिक कॉलेज बता फटाफट। प्रदीप इधर आना एक बार। ये पंचकुला में है, तो ऊपर ये टाइम दिखता ना तो दिक्कत होती है कि इतना टाइम होगा। मैं देखना नहीं चाहता कि कितने घंटे हो गए पढ़ा। आ गया रे। ये मेरी फेवरेट खिलाड़ी है भाई Neetu Ghanghas. Thank you Kapil, thank you Kapil. इतने कमेंट मत किया कर प्लीज यार। बताओ फटाफट, सेशन को लाइक एंड शेयर करो। विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में Neetu Ghanghas, date of birth बतानी है, सब कुछ बताना है। कहां हुई थी ये? दिल्ली में। दो लड़कियां गोल्ड लेके आई हमारी। राइट आंसर है। विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हरियाणा की दो लड़कियां गोल्ड लेके आती है। एक का नाम Sweety Boora, date of birth उन्नीस सौ तिरानवे, हिसार के गिराए गांव की है। मैंने रोनात बोल दिया था, फिर मेरे पास फोन आया कि मैं तो और भाई या उड़े की। एक है नीतू गणगस, इसकी कैटेगरी बताओ स्वीटी बूरा की। इसकी कैटेगरी पूछेगा, स्वीटी बूरा की कैटेगरी क्या है? नीतू गणगस भिवानी के धनाना गांव की है भाई, तो इसकी कैटेगरी भी पूछेगा बेटा। इसकी तो कैटेगरी ऊपर ही लिख रखी है अड़तालीस किलोग्राम। और कॉमनवेल्थ में भी गोल्ड था भाई छोरी का। कॉमनवेल्थ उन्नीस सौ तीस हैमिल्टन कनाडा से शुरुआत होती है। तो इसकी कैटेगरी है बेटा इक्यासी किलोग्राम और उसकी अड़तालीस। इसकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ तिरानवे, उसकी डेट ऑफ बर्थ बताओ। इसकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ तिरानवे, इसकी डेट ऑफ बर्थ बताओ फटाफट। मतलब कुछ रहना नहीं चाहिए उस खिलाड़ी के बारे में, ताकि वो कल को। भिवानी के धनाना गांव की भाई ये धनाना, डेट ऑफ बर्थ बताओ फटाफट भाई। अब कोई वाईफाई पे दिक्कत नहीं आ रही, ओके है क्लास।
2000, पूरी एग्जैक्ट डेट बताओ। 19 अक्टूबर, हाँ जैसे मनीषा ने ना बताया ना 19 अक्टूबर 2000, ऐसे बताया करो, ऐसे तुक्का मत मारा करो, ठीक है ना। हाँ मेरा भाई चानू ने भी जीता था इसमें, हाँ, कॉमनवेल्थ में इसने भी जीता। कर लोगे? मनरेगा के तहत अब हरियाणा में कितने मजदूरों को मानदेय अब कितने प्रतिदिन कर दिया है? मिलेट मिशन के बारे में भाई कल बता दूंगा खुल के, देखो अब उसके बारे में कुछ जी ट्वेंटी का एमसीक्यू को देख लेंगे कल या परसों। बताओ फटाफट, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहा करो, ऐसा मत किया करो। हरियाणा हिसार में नहीं है भाई, भिवानी में आता है। कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है ये? इसका राइट आंसर डी है। कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है? नरेगा मजदूरों को रोजगार दिया था, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम 2 फरवरी 2006 को 200 जिलों में शुरुआत की थी। इसमें बोला जाएगा कि 100 दिन हम जरूर काम देंगे, और इन 200 में से हरियाणा के सिर्फ 2 जिले थे जिस शुरुआत हुई, वो थे सिरसा और महेंद्रगढ़। फिर क्वेश्चन पूछेगा कि नरेगा का नाम मनरेगा कब किया, तो नरेगा का मतलब महात्मा गांधी रोजगार गारंटी कार्यक्रम कर दिया था 2 अक्टूबर 2009 को। फिर एक क्वेश्चन और बन गया, पूर्ण हरियाणा में नरेगा कब लागू हुआ? पूर्ण हरियाणा में, पूरे सारी डिस्ट्रिक्ट में लागू, तो आंसर आएगा बेटा अप्रैल 2008। बस इससे बाहर कुछ नहीं है। दिखा दो कंटेंट जो बोलते हैं ना। दीप इधर आइयो, जो टाइम दिख रहा है ना 3:41, ये मत दिखा मुझे, दिख कर दे बस बस बस। एनालिटिक्स तो दिखता रहा नहीं, बस ये ठीक, एनालिटिक्स दिखता रहा भाई। चलो कर लोगे। ये मानदेय सरकार ने दिया है, इसे माटी खोदी वहीं डल गई, कुछ ऐसा है ना काम, मतलब बिजी रहना चाहिए आदमी। प्याज उत्कृष्टता केंद्र पे आ जाओ अब। उत्कृष्टता एक्सीलेंसी है ना, उत्कृष्टता केंद्र। सबसे पहले तो गन्ने का, आल किसका देखो, आ, अमरूद का उन्नीस सौ तिरसठ, ये डेट सिर्फ इसकी दे रखी है भाई, भुन्ना में, भुन्ना बोले फतेहाबाद में। फिर आलू का दे रखा भाई नीलोखेड़ी में, ठीक है। तो ये प्याज का नूह में आ गया भाई, नूह में, नूह में कौन सा गांव, पिगनगा गांव, पिगनवा गांव है कोई। अभी उत्कृष्टता केंद्र क्या होते हैं कोई बताएगा भाई? अमित thank you पूछने के लिए। स्विगी भी, हाँ। कितने उत्कृष्ट केंद्र हैं हरियाणा में? कितने उत्कृष्टता केंद्र हैं? ग्यारह टोटल। शाबाश बेटा संजू, कितने हैं? ग्यारह। अब आ जाओ क्या है उत्कृष्टता केंद्र। सबसे पहला उत्कृष्टता केंद्र उन्नीस सौ चौरानवे में खुला था, जब हमारे यहाँ इंडो डच प्रोजेक्ट आया था उन्नीस सौ चौरानवे में, भजनलाल सरकार में। भजनलाल जी उन्नीस सौ छियासी में रक्षा मंत्री रहे हैं भाई। ये आया था पंद्रह सौ सत्तर लाख की दो योज, एक योजना लेके। इसमें खोला हमने centre of excellence for fruits, फलों का उत्कृष्टता केंद्र मंजियाना में। और मंजियाना कहाँ है? सिरसा में। फिर centre of excellence for vegetables, vegetables खोला हमने घरोंडा में, और घरोंडा इज द करनाल। तो हम किसकी सहायता ले रहे थे यहाँ इंडो डच में? नीदरलैंड की। और फिर बाद में हमने यहाँ सहायता ली इजराइल की। समझ में आया? और अब गन्नौर सोनीपत में भी हम एक अंतर्राष्ट्रीय मंडी खोल रहे हैं, बागवानी अंतर्राष्ट्रीय गन्नौर सोनीपत में। तो यहां से क्वेश्चन पूछूं, सब्जी, जैविक सब्जी उत्कृष्टता केंद्र हरियाणा में कहां पर खोला गया है बताओ? और सेशन कैसा रहा? ऑफलाइन कमेंट आने चाहिए हजार, ठीक है ना, बेईमानी मत करना। सेशन कैसा रहा, अच्छा रहा।
जोश खत्म हो गया। जोश क्यों खत्म होगा? तो खोला गया था महेंद्रगढ़ में। जैविक खेती करने वाला पूर्णतः पहला जिला कौन सा है? सिरसा, राज्य सिक्किम। अगला क्वेश्चन, भारत के किस जिले में वंदे मातरम ट्रेन बनाई जाएगी? चाय पी लिए अब तो जोश और आ जाएगा। ट्रेन अठारह सौ तिरपन मुंबई से थानेदार डलहौजी के समय, सबसे पहले अठारह सौ तिहत्तर हरियाणा में, दिल्ली से रेवाड़ी। रेवाड़ी सबसे पुराना जंक्शन है, रेवाड़ी में रेलवे संग्रहालय भी है। और हमारे सीएनजी ट्रेन मैंने दोबारा रिपीट कर 2015 रोहतक से रेवाड़ी के बीच में। तो राइट आंसर इसका आ जाएगा सोनीपत। समझ में आया? सोनीपत के गन्नौर में, मैंने पहले ही बताई थी क्वेश्चन। तो हमने क्या पढ़ा है कि रेलवे वर्कशॉप पढ़ा अब तक, कि जो रेलवे का वर्कशॉप है वो कहाँ है? उन्नीस सौ बावन जगाधरी। लेकिन ये क्वेश्चन भी तो मैंने करवा रखा है कि किस जिले में वंदे मातरम की ट्रेन बनाई जाएगी, इसके बनेगा। आवाज में कोई कमी नहीं है, झूठ मत बोल। प्रदीप साउंड चेक करना भाई, झूठी आवाज में कौन सी कमी है? तेज मत बोलो सर, क्यों? लीड लगा रखी होगी और लीड में तो पता है मुझे मेरी आवाज का, मेरी आवाज मेरे से नहीं सुनी जाती लीड में। करता हूं मैं ट्राई। हाँ मोटी आवाज है, गुस्सा तो होता ही नहीं। छह बजे लगी थी क्लास, नौ पचास हो गए, तीन घंटे पचास मिनट हो गए, साढ़े चार पांच घंटे चलेगी अगर पढ़ो तो गे। तो दूसरी ट्रेन यहां पर चलेगी हमारे यहाँ, ठीक है ना, सोनीपत में इसके वो बनाए जाएंगे। चलो, कौन सी अनुसूची में आती है विधायिका? साउंड इंक्रीज कर दो, पड़ोसी भी उठ के आ जाएंगे तुम्हारे घर, ठीक है ना। एस्टेट साइंस मॉक टेस्ट हम ऐप में करवाते हैं, मॉक टेस्ट लगाने की जरूरत नहीं है। हमारे यहाँ हर टॉपिक के एमसीक्यू साथ में करवाते हैं हम, multiple choice questions, previous year question bank, सब गारंटी इसी में बैच में ही करवाते हैं।
तो सातवीं अनुसूची में तो किया जाता है संविधान की। भाई सातवीं अनुसूची में जोड़ा जाता है <clears throat> ये वाला संघ सूची, ये सातवीं के ही तो पार्ट है, राज्य सूची और समवर्ती सूची। सौ इकसठ बावन विषय हैं ये, सौ विषय इकसठ बावन सरम, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती, तो ये सातवीं अनुसूची में हम इनको जोड़ा गया है। कोई भी राज्य अपना बिल देखो ये हमारी सेंटर सरकार है और ये स्टेट है, तो ये दोनों मिलके करेंगे तो समवर्ती, स्टेट करेगा तो राज्य और संघ करेगा तो यूनियन केंद्र सरकार। अब जैसे पंचायती राज का मैं एग्जांपल लेता हूं, तो पंचायती राज किसका, कौन सी सूची का विषय है? हरियाणा पंचायती एक्ट कब आया था? 1922 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में हमने पंचायती राज को अपनाया था ना, तो उसमें कितने संशोधन हो चुके हैं? तीन। एक संशोधन तो यही है जो हमने सितंबर 2015 में अपनाया था कि पढ़े लिखे सरपंच होंगे, तो तीन बार संशोधन हो चुका है अब तक हमारे यहाँ हरियाणा पंचायती राज एक्ट में, ठीक है ना। तो ये राज्य सूची का विषय है। हम कैसी भी पंचायत बना सकते हैं, किसी को भी पंचायत बना सकते हैं। हमारे यहाँ पंचायत बनाने का क्राइटेरिया क्या है कि 500 मतदाता होने चाहिए। किसी भी गांव में पंच होते हैं तो मैक्सिमम जो पंच होंगे किसी भी ज्यादा से ज्यादा 20 करेंगे हम और मिनिमम 6 करेंगे, और सरपंचनी भी बनेगी, युवा दिलों की धड़कन, ठीक है। तो पंचायतों में हमने जो शैक्षणिक योग्यता लागू की थी, गुजरात के बाद हम दूसरे थे शैक्षणिक योग्यता, तो 5 सितंबर 2015 से हमने इसको शुरू किया था, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रपति शासन सबको पता है, तो राष्ट्रपति शासन आशा पति के पैसे दे दे, क्योंकि नोटबंदी हुई थी ना, तो नोटबंदी में नहीं दिए थे, तो उन्नीस सौ इक्यानवे पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ, फिर उन्नीस सौ सतहत्तर, फिर उन्नीस सौ इक्यानवे, तीन बार लगा हमारे यहाँ राष्ट्रपति शासन, ठीक है। तो आ से आ लगा हमारा राष्ट्रीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल कौन से उसमें है? तीन सौ बावन में। अब तक तीन बार लगा है भाई। आशा, रा से राष्ट्रपति शासन, सा से शासन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन में। और पैसे दे दे वित्तीय आपातकाल, एक बार लगने के चांस थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, जब हमने ग्लोबलाइजेशन, निजीकरण, वैश्वीकरण सब बना लिया, तो ये तीन सौ साठ में आता है, ठीक है। और बताओ, आठ नवंबर दो हजार आठ बजते ही जाडा चढ़ा दिया था दो हजार सोलह के बाद हमारे उसने।
तो शायद नोट भी बदले जाएं, क्योंकि सब नोटों पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है और भारत सरकार कह रही है हम इंडिया का नाम बदलेंगे, भारत रखेंगे। तो आरबीआई के हर नोट पर आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। दाहिने पे देखोगे ना जब नोट करके, तो दाहिने हाथ पे सबसे ऊपर आरबीआई लिखा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो अब वहां पर लिखना पड़ेगा रिजर्व बैंक ऑफ भारत। तो इसका मतलब सभी नोट वापस आएंगे। सर मेरी एनर्जी का राज, मेरी एनर्जी का राज है भाई गरीबी, जहां से उठ के आया हूं, चांदी की चम्मच लेके पैदा नहीं हुए थे, ठीक है ना। तो ये था कि कुछ करना है तो कुछ करना है, कर जाओ बस। हरियाणा में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति, ये स्टेट में आया था, लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज कर दी। बासठ होती ना, हाई कोर्ट की बासठ, सुप्रीम कोर्ट की पैंसठ। सुप्रीम कोर्ट कब बना? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो हमारे प्रथम सीजीआई कौन थे? Chief justice of India Hiralal J Kania. आया ना? एट प्रेजेंट कौन है सीजीआई सुप्रीम कोर्ट के? पचासवें नंबर के, ये मैं जोर दे रहा हूं, दिल्ली पुलिस में छप जाएगा। पचासवें नंबर के कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। ये तो कुछ भी नहीं मेरे भाई, दस घंटे लगातार ऑफलाइन में, ऑनलाइन में तो चाय आ जा रही है। मुझे याद भी याद है, क्रिस्टोफर सर के साथ जीएस स्पेशल के बैच चलाए थे हमने, तो बीच में आधा घंटे का ब्रेक मिला था। एक दिन लगातार ग्यारह घंटे की क्लास हुई थी, सुबह सात बजे खड़ा हुआ था, मुझे याद है सात पंद्रह पे मैं हॉल से बाहर निकला था। एक दिन की स्पेशल डे था वो, जैसे तो नौ दस सात आठ घंटे की डेली होती थी, उस दिन एक बैच फालतू लेना पड़ गया था। कर लोगे? वो एक बात है, ये जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है ना, इनकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता। टीजीटी के स्टेट में आया था ना, ना, इनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, अनुच्छेद दो सौ सत्रह के अकॉर्डिंग। समझ में आया? ये क्वेश्चन आया था ना कि राज्यपाल किसकी नियुक्ति नहीं करता करता, यानी एक स्टेटमेंट बतानी थी कौन सी गलत है। सुप्रीम कोर्ट एक सौ चौबीस में है बेटा, जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो एक सौ चौबीस आर्टिकल में है, और जो हाई कोर्ट है वो दो सौ चौदह में है। चलो बताओ फटाफट, सही चल रही क्लास? ओके, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहा करो, ऐसे मत किया करो, परमात्मा देखता है, परमात्मा। भाई टीजीटी के रिजल्ट के बारे में पूछ के बताऊंगा, मुझे नहीं पता अब कुछ भी इसके बारे में, बताओ इसका आंसर।
हाँ, आ जाओ। सबसे पहली राइट आंसर ये पहली जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, किसके समय? लॉर्ड मेयो के समय। पहली सुनियोजित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में, किसके समय? लॉर्ड रिपन के समय। और हमारी पहली जनगणना भारत की कब हुई? उन्नीस सौ इक्यावन में। और इसके हिसाब से पंद्रहवीं जनगणना है हमारी, और हरियाणा की पांचवी जनगणना बेटा, तो बीस का राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, एनी डाउट? नेट खत्म होने वाला है? नहीं नहीं, अभी नहीं जाना है, अभी नहीं जाना है। चार घंटे तो नहीं होंगे ना अभी तक, चार घंटे तो कम से कम क्लास लेंगे। छह सौ हो, छह सौ के छह सौ कमेंट करोगे कि सर सेशन कैसा रहा। उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे रिव्यू दोगे और ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और फिर मैं अगली कोई क्लास लेके आऊं। ऐसा नहीं कि सेल्फिश बन जाओ, ना दो कोई बात नहीं हैप्पी भाई, कोई बात नहीं यार, हम मैंने कब कहा ना दो, ना दो, मैं तो तब भी खुश हूं। और बता, आपके रिव्यू ना देने से मुझे ये नहीं कि नींद नहीं आएगी, टेंशन मत ले मेरे शेर। तो हल्की बुल प्रूफ दुनिया की सबसे, हमारे यहाँ रोहतक में बनेगी सबसे बुल प्रूफ जैकेट्स हमारी हैं। स्पीड बहुत है, ऐप पे मैं बहुत स्लो पढ़ाता हूँ, यहाँ जानबूझ के पढ़ाना पड़ता है।
रोहतक, ठीक है ना, हल्की प्रूफ जैकेट। नीचे लिखना अभी कमेंट। किस जिले में प्रदेश का पहला, इससे पहले ये जो अग्निशमक था, मतलब आग बुझाने वाला, ये सिर्फ नागपुर में था, महाराष्ट्र में, ठीक है ना, कहां था? महाराष्ट्र में। अब ये ऐसे डिस्ट्रिक्ट में खुलेगा जो दिल है हरियाणा का, heart of Haryana Jind, heart of Haryana Jind में है, ये ध्यान रखना इस बात का। सात जिलों से सीमा लगती है जींद की, ऐसे मत करियो, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, पेहवा मेला दो कब से कब तक लगा? पेहवा मेला 2000, पेहवा मेला लगता है धार्मिक संस्कृति का, तो बताइए जींद में जो पहले था, जींद के उचाने में भी बनेगा अब तो, बताओ फटाफट। C is the right answer. Hockey खिलाड़ी रानी रामपाल, बहुत अपनी शान है भारत की रानी रामपाल। इनका संबंध कुरुक्षेत्र जिले से है, इनका जन्म स्थान शाहबाद है, ठीक है। तो इनके नाम पर उत्तर प्रदेश में बनेगा, यूपी में एक स्टेडियम रानी रामपाल के नाम पर, ठीक है। और रानी रामपाल कौन है? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्डी, ध्यान रखना इस बात का। राजीव गांधी खेल रत्न प्राप्त कर चुकी तेरह खिलाड़ी है ना हरियाणा के। विनेश फोगाट के साथ मिला था इनको 2019-20 में, विनेश फोगाट के साथ रानी रामपाल को। इनको पंजाब विश्वविद्यालय के द्वारा एक अवार्ड भी दिया गया है, पीयू खेल रत्न अवार्ड। कई साल ये इंडियन टीम कैप्टन भी रही है रानी रामपाल। 2019 की बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड भी मिला इनको, best sports person of the years female का अवार्ड भी मिला है, ठीक है ना। यूपी में मिलेगा बेटा, यूपी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलो अगले, छठे हरियाणा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया बताइए। वैसे हमारी फिल्म सिटी कहाँ खुलेगी? पंचकूला में फिल्म सिटी, मतलब हरियाणा में भी फिल्म सिटी खुलेगी, कमाल की बात है। सपना को डायरेक्टर बनाएंगे। बताओ राइट आंसर क्या आ जाएगा इसका? करनाल। करनाल एक ऐसा शहर है जो 1806 में ब्रिटिश एम्पायर के द्वारा बसाया गया था। हरियाणा का पेरिस तो बोलते हैं उन्नीस सौ चौवन में लिबर्टी सहज बासमती चावल खाड़ी देशों को निर्यात किए जाते हैं। करनाल के मधुबन 1970 यहाँ पर एक ट्रेनिंग सेंटर खोला गया था। हरियाणा में चार पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है, महिला पुलिस ट्रेनिंग सेंटर हिसार में है। वैसे तो गलत बात है यार, गुड़गांव में भी तो भुंसी में दुर्गा शक्ति का, ये पता नहीं क्या।
सपना तो हॉलीवुड में जाए, पता नहीं, मतलब ठीक है चलो जो भी गई कहाँ पर, लेकिन लड़कियों को बोलूंगा कि अच्छी चीजों से इंस्पायर होना। आ जाओ, पीएचडी होल्डर हो। हॉकी इंडिया ने 2022 महिला प्लेयर ऑफ द 2019 की रानी रामपाल थी, ये कौन है 2022? बताओ फटाफट। चार घंटे हो गए ना पूरे, हाँ तो चार घंटे ही करने थे मैंने क्लास। तो इसका answer Savita Punia is the right answer. Savita Punia कहाँ की है? सिरसा की है और सिजका के जोधका गांव की है। डेट ऑफ बर्थ बताओ। इसको दीवाल के नाम से फेमस है, दीवाल के नाम से प्रसिद्ध है। 2022 के बाद मैंने पहली लंबी क्लास ली है ताकि आदत हो जाए, फिर मैं डेली लंबी क्लास लिया करूं। कल नहीं है बेटा, कल टेक्निकल वालों के लिए कुछ मतलब कुछ ठीक है ना। हाँ तो जो, जो पहली बार आए हैं थोड़ा सा मैं आपको गाइड कर देता हूँ। सेशन कैसा रहा ये तो कमेंट करके जाना ही जाना आपको। थोड़ा सा जो पहली बार बच्चे आए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें और एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जाते जाते। कोई तुम्हें ये बोले कि मैं मेरे से नहीं हुआ, कोई दो तीन साल से तैयारी कर रहा हो और वो बोले कि यार मेरे से तो नहीं हुआ, उसको एक ही जवाब दिया करो, भाई तेरे से नहीं हुआ तो इसका मतलब ये थोड़ा है। अब लाल कृष्ण आडवाणी जी बोले कि मैं प्रधानमंत्री नहीं बना तो कोई नहीं बन सकता, बना ना नरेंद्र मोदी, तो मैंने इतने साल पार्टी को दिए मैं नहीं बना। तो जिंदगी में हर एक इंसान का लक भी अलग होता है, आईक्यू लेवल भी अलग होता है, सीटिंग अलग अलग होती है, एक कंसंट्रेशन होती है और क्वालिटी टाइम कितना होता है ये ध्यान रखना इस बात का। क्वांटिटी पे ध्यान मत दिया करो कि मैं दस घंटे पढ़ता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। क्वालिटी का मतलब होता है कि क्वालिटी टाइम कि सर मैं चार पांच घंटे दिल से लाइब्रेरी में जाता हूं, चाहे मुखर्जी नगर हो चाहे आप किसी भी शहर में हो, चार पांच घंटे में सर मैं सब कुछ अपना जो मुझे मेरा एक टाइम शेड्यूल है मैं उसको अच्छे तरीके से कर लेता हूं। लक फैक्टर उन्हीं के साथ होता है जो मेहनत करते हैं, समझ में आया ना। अब कोई बोले कि मैं तो भाग्य के भरोसे बैठा हूं, तो भाग्य तो चल के आएगा नहीं, ये कोई सीमा हैदर तो है नहीं कि सीमा पार करके आ जाए। तो भाग्य भी उन्हीं का साथ देता है तूफानों से लड़ने का हौसला रखते हैं।
जो जिंदगी में चैलेंज को स्वीकार करते हैं, आजा तू भी सही। आएंगे दिन में दस चैलेंज आएंगे, भैंस पिलानी पिला दो, खेतों का काम करना कर दो, पैसे नहीं है कोई उधार ले लो, कोई उधार नहीं दे रहा तो थोड़े कम पैसों में काम चला लो। तो जिंदगी ऐसा बस ऐसे ही चलती रही, ठीक है। लवी सभी को सेशन का ऐसा रहा ऑफलाइन कमेंट जरूर करना। चार सौ निन्यानवे में ग्रुप डी में सिलेक्शन देंगे बेटा, हम खूब देंगे, सैकड़ों सिलेक्शन देंगे, क्यों टेंशन ले रहा है, एक नहीं सैकड़ों सिलेक्शन देंगे। और सिलेक्शन की पीडीएफ आती है हमारी तो, ठीक है ना, हमारी तो सिलेक्शन की पीडीएफ आती है टेलीग्राम पर। ले भाई इतने बच्चे स्टडी मंत्रा के, पूछ लो इनसे, हरियाणा पुलिस में आई थी। तो लव यू सभी को, बेस्ट ऑफ लक। सेशन कैसा रहा ऑफलाइन कमेंट जरूर करना, ठीक है। आई विल वेट, आपके कमेंट पढ़ के ही सोऊंगा मैं।